प्रेल की फौज को लहू लुहान कर सकते हैं एरान के ड्रोन बहुत ख़दरनाक है यह पूरी दुनिया मान चुकी है योक्रेन में एरान के शाहिद 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है योक्रेन के विजली घरों पर रूस ने एरान के ड्रोन से ही हमले किये और उनको एतना नुक्सान पहुचाया कि 50 प्रतिशत योक्रेन अंधेरे में ढूप गया योक्रेन में इरान के ड्रोन ने ऐसा कहर मचाया है कि जैलन्सकी के सिस्टम का पुर्जा पुर्जा हिल गया है कीव और खार्किव जैसे शहरों में योक्रेन ने ऐसे हमले नहीं देखे थे और फिर हर तरफ ब्लैक आउट हो गया क्योंकि पुतिन ने जैलन्सकी की पावर ग्रिट को टार्गेट किया है खेर सौन हारने के बाद से ही पुतिन के इरान वाले ड्रोन ने जो तबाही मचाई है उसके आगे जैलन्सकी बेबस हो गए शाहिद 136 वाकई बहुत खतरनाक ड्रोन है जो अकेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई ड्रोन लॉंच किये जाते हैं छे आत्मधादी ड्रोन है इन्हें इरान का कामी काजे ड्रोन कहा जाता है जो योकरेन की पोजिशन को अटेक कर रहे हैं देखा जाये तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमेरिका को सबक सिखाना चाहता है और इसी लिए उसने अपनी ड्रोन वाली ताकत रोस को दी है अब ड्रोन से अटैक होता है तो आस्मान से तबाही बरस्ती है यही वज़े है कि योक्रेन के 50% पावर स्टेशन पूरी तरह से खत्म हो गए है और कड़कडाती ठंड के बीच एक करोड से जादा लोगों के सामने बिजली संकट खड़ा हो गया है ऐसे में सवाल है कि अगर पश्ची मेशिया में युद्ध हुआ तो इरान के टार्गेट पर कौन होगा इरान कहां योक्रेन वाले हमलों को दोरा सकता है और अगर ऐसा हमला हुआ तो पश्ची मेशिया में कैसी बवंड़ा शुरू हो जाएगा क्योंकि इरान के दुश्ची मेशिया के अंदर ही दो बड़े नाम है अमेरिका के अलाबा इरान के दो बड़े दुश्च्मन है पहला है सौधी अरग और दूसरा है एज्राइब ऐसा क्यूं कहा जा रहा है इसे घौर से समझेगा अक्टूबर 2022 में जब इरान के शेराज शेहर पर आतंकी हमला हुआ था तब इरान के एक जनरल ने चार देशों को चेतावनी दी थी तब इरान के इस खास मज्यद पर लाल जंडा लगाया गया था सवाल उठने लगे कि अब आगे क्या होगा क्योंकि 2020 में ऐसे ही लाल जंडा इरान में तब लगाया गया था जब अमेरिका के हमले में जनरल सुलिमानी की मौत होई थी ऐसे में बड़े सवाल है कि इस पार इरान क्या बैगाम देना चाहता है एरान क्या अपने दुश मनों को जद की चेताओनी दे रहा है एरान के दुश मन कौन कौन है इन तीन सवालों के जवाब जानने के लिए एरान के रिवालूlशनी गार्ड के कमांडर चंडल घुससंड सलामी की बات को बाहत बार से सुनी, गार एरान के जनरल की चेताउनी चार देशों के लिए है अमेरिका, इस्राइल, प्रिटन और साओी अरब इन सभी को ये धमकी खुलम खुला दी गई है सवाल है कि क्या इरान सौधी अरब या फिर एज्राइल पर हमला करेगा अगर ऐसा हुआ तो पश्री मेशिया में एक बहुत बड़े युद्ध की शुरुवात हो जाएगी सौधी अरब इरान के मुकाबले कैसी पावर है क्या सौधी अरब की फौज एसलायक है कि वो इरान का मुकाबला कर सके अगर इरान ने अपने ड्रोन से सौधी अरब पर हमला किया तो नतीज़ा क्या होगा क्या युद्ध में सौधी अरब इरान को ठकर दे पाएगा इरान की सवा पांच लाग की फौज के सामने सौधी अरब के पास चार लाग असी हजार की सेना है इरान के पास 500 फाइटर जेट है जबकि सौधी अरब के पास 880 फाइटर जेट है इरान के पास 398 जोटे बड़े पानी के जहाज और फास्ट पोर्ट है जबकि साओधी अरब के पास 55 जहाजों की ही नेवी है इरान के पास 3700 टैंक हैं साओधी अरब के पास 1000 ही टैंक हैं लेकिन दोनों के बीट समंदर भी है जिसे दोनिया पर्शियन गल्फ या स्ट्रेट ओफ आर्बूस के नाम से जानती है ये वो कल्यारा है जहां अकसर इरान अमेरिका के बड़े बड़े जंदी जहाजों को भी डराने की कोशिश करता रहा है साओधी अरब की फाज और खास करोस की अरपोस इरान के मुकाबले बहुत ज्यादा आधनिक है इरान इस वक्त भी 45 वर्ष पुराने फाइटर जेट इस्तिमाल कर रहा है जबकि साओधी अरब के पास लेटिस जनरेशन के फाइटर जेट है जो उसे लगातार अमेरिका से मिलते रहे है बाबजूद इसके साओधी अरब को लेकर अमेरिका का होसला भी डगमागाया हुआ है इरान अपने इलाके में एक बड़ी पावर बन चुका है लेकिन इस बार अमेरिका इरान के डारेक्ट टार्गेट पर होगा कहना मुश्किल है ना ही ब्रिटन के अग्डों पर इरान की नज़र टेड़ी होगी इरान इस वक्त इस्राइल को लेकर काफी अक्टिव है और अपने ड्रोन के जरिये वो इस्राइल तक को रेंज में रखता है इन में अबाबल ड्रोन के कई वर्जन है और ये सूडान से लेकर इराक और यमन से लेकर सीरिया और लबनन तक इस्तेमाल किये गए हैं अबाबल ड्रोन दुश्मन पर नज़र रखने के लिए भी इस्तेमाल होता है और इससे दुश्मन के ठेकानों पर बंबारी भी की जा सकती है इरान पिछले तीन दश्कू से ऐसे द्रोन तयार कर रहा है इन में अबाविल वन ड्रोन स्योसाइड हमला करता है इसमें 40 किलो तक 20 फोटक होता है और ये टार्गेट से खुद को ठकरा कर उसे तबाह कर देता है अबाविल 2 एक सर्विलांस ड्रोन है जो दुश्मन परनेकाह रखता है और ये 30 किलो का वार हेट लेकर उड़ सकता है अबाविल 3 की रफ्तार 200 किलोमेटर प्रती घंटा है ये 100 किलोमेटर के दाइरे में 5000 मीटर की उचाई तक अपरेट करता है ये रात में भी अपने टार्केट पर हमला कर सकता है इस वक्त चर्चा में इरान की ड्रोन की फैक्टरी भी है जो इरान से बाहत तैयार हो रही है इरान अपने ड्रोन वाले पैर पसार रहा है और उसने ताजेकस्तान में ड्रोन का बवंडर शुरू कर दिया है पोतिन को इरान के ड्रोन से घजब की थाकत में लिए है अब इरान इसी ड्रोन पावर के लिए सेंट्रल एशिया को अपना नया बेस बनाना चाहता है मई 2022 में ही इरान ने ताज़े किस्तान में ड्रोन टैक्टरी खोली जिसमें अब अबाविल ड्रोन बनाय जा रहे है अभी तक इरान की सुरंगों में ड्रोन का गोदाम देखाया क्या है लेकिन अब इरान इसका उत्पादन दूसरे देशों में कर रहा है इसके साफ माइने है कि इरान इस वक्त दूनिया की सबसे बड़ी ड्रोन पावर क्या कहें कि ड्रोन लीडर बन चुका है जिसके ड्रोन सस्ते हैं, असरदार हैं और युद में खुद को साबित भी कर चुके हैं सबसे बड़ी बात है कि इस वक्त इरान योकरें युद में रूज की बड़ी मधद कर रहा है और दूनिया की एक क्वेशन बताती है कि बश्ची मेशा में अगर युद हो आ तो यहाँ लगी आग में पूरी दूनिया चलने लगेगी पश्शी मेशा में इस वक्त जुर्द जैसे हालात बन चुके हैं और इसे देखते हुए इरान पहले ही अपने हथ्यारों को योकरेन में भी आजमा चुका है और अब वो इसके साथ सौधी अरब और इसरेल को भी चैलेंज कर रहा है इरान ने तीन नए ड्रोन देखाएं है इस रिपोर्ट में इरान के ड्रोन का नया धमाका है इरान की ड्रोन पहवर जिससे योकरेन पूरी तरह हिल चुका है और अमेरिका के साथ नैटो भी दैशत में है अब उससे भी खतरनाग ड्रोन वाली ताकत का एक और ट्रेलर इरान ने समंदर में दिखाया है पहला ड्रोन है अबा बेल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है दूसरा ड्रोन है आरिश 2 जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से डेक आफ करता है और दीसरा ड्रोन है अबावल चुप जो एक नेवल शिप से लॉंच किया जाता है तीनों ड्रोन लॉंच किया जाते हैं और फिर ये कहां हमला करते हैं वो आपको इस रिपोर्ट में आगे दिखाएंगे पहले इरान की फौच की जुद्धा भ्यास की नई तस्वीरे देखिए जो बश्शी मेश्या में एक नई सिहरन पैदा कर रही है ये है इरान का युद्धा भ्यास जौल्फिकार 1401 जिसमें इरान ने एक टापू पर हमला करके उस पर कबजा करने का ट्रिलर दिखाया है इरान की फौर्स नेवल शिप में से निकल कर एक टापू पर धाबा बोलती है इसमें टैंक भी है बक्तर बंद गाड़ियां भी है और इरान के कमांडों भी है योक्रेन युद्ध के बीच इस वक्त इरान बहुत ज्यादा आक्रामक है पुतिन का दोस्त इरान अब मैसूस कर रहा है कि योक्रेन को बचाने के लिए नया मोर्चा पश्य मेश्या में खुल सकता है क्योंकि यहां अमेरिका भी है इसराइल भी है साउधी अरब और इन सब का प्रतिद्वन्दी इरान भी है चोंकि पुतिन का ध्यान भटकाने के लिए अमेरिका एक नया वार फ्रंट तैयार कर रहा है ऐसी आशंका इरान की है इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज्यादा एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागरता जितना भी इलाका है यहां इरान का खासा दबदबा रहता है और यहां पर अक्सर आने वाले अमेरिका के समधरी वेड़े को भी इरान बहुत बड़ी चेतावनी दे रहा है अब देखिए इरान ने जो ड्रोन लॉंच किये थी उन्होंने कैसे हमला किया पहला ड्रोन है अब आभेल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है वो पूरे स्ट्रेट और फार्मूस पर नजर रखता है यह इरान की ड्रोन पाबर का बहुत भरोसे मन नेगाबान माना जाता है दूसरा ड्रोन है आरिश 2 जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है वो नजदी की पहाड पर दुश्मन के एक अड़े को टार्गेट करता है जब अचूप निशाना लगता है तो धमा का देखकर इरान के कमांडर एक दूसरे को बधाई देते अब देखिए तीसरा ड्रोन ये है अबाबिल 2 जो एक नैवल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टार्गेट बनता है एक टापू और उसके करीब खड़ा दुश्मन का जहार ये एक नैवल शिप की डमी है और इसी पर जाकर अबाबिल 2 बहुत ही सती खमला करता तो इस तरह इरान ने अपने तमाम हत्यार आजबाने शुरू कर दिया है इरान की रणनी ती शुरू से ही आकामत रही है और इस ट्रेलर को रिलीज करके इरान ने बता दिया है कि पश्ची मेश्या में उसको चैलेंज किया गया तो नतीज़ा बुरा होगा तो सवाल है कि जाखिर इरान ये चैलेंज किसे कर रहा है अब इस रिपोर्ट में इरान के दुश्मनों के बारे में समझें क्योंकि वश्ची मेश्या में इरान अकेली पावर नहीं है एक पर फिर देखिए इरान का ड्रोन अबाबल टू किस ठेकाने को धमाके से तबाह कर देता है रिपोर्ट के मताबिक जिस टार्गेट को धमाके से उड़ाया गया वो इसराइल के एक वार्शिप की ही ढमी है और इरान ने बताया है कि कैसे उसके ड्रोन इसराइल की फौज को लहुलुहान कर सकते हैं इरान के ड्रोन बहुत ख़दरनाक है यह पूरी दूनिया मानच चुके है योक्रेन में इरान के शाहित 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है योक्रेन के विचली घरों पर रूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले किया और उनको एतना नुक्सान पहुचाया कि 50 प्रतिशत योक्रेन अंधेरे में ढूप गया योक्रेन में इरान के डून ने ऐसा कहर मचाया है कि जैलन्सकी के सिस्टम का पुर्जा पुर्जा हिल गया है कीव और खारकिव जैसे शहरों में योक्रेन ने ऐसे हमले नहीं देखे थे और फिर हर तरफ ब्लैक आउट हो गया क्योंकि पुतिन ने जैलन्सकी की पावर ग्रिट को टार्गेट किया है खेर सौन हारने के बाद से ही पुतिन के इरान वाले ड्रोन ने जो तबाही मचाई है उसके आगे जैलन्सकी बेबस हो गए शाहिद 136 वाकई बहुत खतरनाग ड्रोन है जो अखेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई ड्रोन लॉंच किये जाते हैं छे आत्मधाती ड्रोन है इन्हें इरान का कामी काजे ड्रोन कहा जाता है जो योकरेन की पोजिशन को अटेक कर रहे हैं देखा जाये तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमेरिका को सबक सिखाना चाहता है और इसी लिए उसने अपनी ड्रोन वाली ताकत रोस को दी है अब ड्रोन से अटैक होता है तो आस्मान से तबाही बरसती है यही वज़ा है कि योकरेन के 50% पावर स्टेशन पूरी तरह से खत्म हो गए और कड़कड़ाती ठंड के बीच एक करोड से जादा लोगों के सामने बिजली संकट खड़ा हो गया है ऐसे में सवाल है कि अगर पश्ची मेशिया में युद्ध हुआ तो इरान के टार्गेट पर कौन होगा इरान कहां योकरेन वाले हमलों को दोरा सकता है और अगर ऐसा हमला हुआ तो पश्ची मेशिया में कैसे बवंड़ा शुरू हो जाएगा क्योंकि इरान के दुश्ची मेशिया के अंदर ही दो बड़े नाम है अमेरिका के अलाबा इरान के दो बड़े दुश्च्मन है पहला है सौधी अरग और दूसरा है एज्राइब ऐसा क्यूं कहा जा रहा है इसे घौर से समझेगा अक्टूबर 2022 में जब इरान के शिराज शहर पर आतंकी हमला हुआ था तब इरान के एक जनरल ने चार देशों को चेतावनी दी थी तब इरान के इस खास मज्यद पर लाल जंडा लगाया गया था सवाल उठने लगे कि अबागे क्या होगा क्योंकि 2020 में ऐसे ही लाल जंडा इरान में तब लगाया गया था जब अमेरिका के हमले में जनरल सुलिमानी की मौत होई थी ऐसे में बड़े सवाल है कि इस पार इरान क्या बेगाम देना चाहता है इरान क्या अपने दुशमनों को जुदकी चेतावनी दे रहे इरान के दुशमन कौन कौन है इन तीन सवालों के जबाब जानने के लिए एरान के रिवालोशनी गार्ड के कमांडर चंडल हुसैन सलामी की बात को बाहत बाद से सुनी हा इरान के जनरल की छेताउनी चार देशों के लिए हैं अमेरिका, इस्राइल, ब्रिटेन और सौधी अरब इन सभी को ये धमकी खुलम खुला दी गई है सवाल है कि क्या इरान सौधी अरब या फिर इस्राइल पर हमला करेगा अगर ऐसा हुआ तो पश्री मेशिया में एक बहुत बड़े युद्ध की शुर्वात हो जाएगी सौधी अरब इरान के मुकाबले कैसी पावर है क्या सौधी अरब की फौज एसलायक है कि वो इरान का मुकाबला कर सके अगर इरान ने अपने ड्रोन से सौधी अरब पर हमला किया तो नतीजा क्या होगा क्या युद्ध में सौधी अरब इरान को ठकर दे पाएगा इरान की सवा पांच लाग की फौज के सामने सौधी अरब के पास चार लाग 80,000 की सेना है इरान के पास 500 फाइटर जेट है, जबकि सौधी अरब के पास 880 फाइटर जेट है इरान के पास 398 छोटे बड़े पानी के जहाज और फास्ट पोर्ट है जबकि सौधी अरब के पास 55 जहाजों की ही नेवी है इरान के पास 3700 टैंक हैं, सौधी अरब के पास 1000 ही टैंक हैं, लेकिन दोनों के बीट समंदर भी है जिसे दुनिया पर्शियन गल्फ या स्ट्रेट ओफ आर्बूस के नाम से जानती है ये वो कलियारा है जहां अकसर इरान अमेरिका के बड़े बड़े जंदी जहाजों को भी डराने की कोशिश करता रहा है सौधी अरब की फाउज और खास करोस की अरफोस इरान के मुकाबले बहुत ज्यादा आधुनिक है इरान इस वक्त भी 45 वर्ष पुराने फाइटर जेट इस्निमाल कर रहा है जबकि सौधी अरब के पास लेटिस जनरेशन के फाइटर जेट है जो उसे लगातार अमेरिका से मिलते रहे है बाबजूद इसके सौधी अरब को लेकर अमेरिका का होसला भी डगमागाया हुआ है इरान अपने इलाके में एक बड़ी पावर बन चुका है लेकिन इस बार अमेरिका इरान के डारेक्ट टार्गेट पर होगा कहना मुश्किल है ना ही ब्रिटन के अद्धों पर इरान की नज़र टेड़ी होगी इरान इस वक्त इस्राइल को लेकर काफी अक्टिव है और अपने ड्रोन के जरिये वह इस्राइल तक को रेंज में रखता है इन में अबाबिल ट्रोन के कई वर्जन हैं और ये सूडान से लेकर इराक और यमन से लेकर सीरिया और लबनन तक इस्तेमाल किये गए अबाबिल ट्रोन दुश्मन पर नजर रखने के लिए भी इस्तेमाल होता है और इससे दुश्मन के ठेकानों पर बंबारी भी की जा सकती है इरान पिछले तीन दश्कों से ऐसे द्रोन तयार कर रहा है इन में अबाबिल वन ड्रोन स्योसाइड हमला करता है इसमें 40 किलो तक विस्फो टक होता है और ये टार्गेट से खुद को ठकरा कर उसे तबाह कर देता है अबाबिल टू एक सर्विलांस ड्रोन है जो दुश्मन पर निकाह रखता है और ये 30 किलो का वार हेट लेकर उड़ सकता है अबाबिल 3 किराफतार 200 किलो मेटर प्रती घंटा है ये 100 किलो मेटर के दाइरे में 5000 मीटर की उचाई तक आपरेट करता है ये रात में भी अपने टार्गेट पर हमला कर सकता है इस स्वक्त चर्चा में इरान की ड्रोन की फैक्टरी भी है जो इरान से बाहर तैयार हो रही है इरान अपने ड्रोन वाले पैर पसार रहा है और उसने ताजेकस्तान में ड्रोन का बवंडर शुरू कर दिया है पोतिन को इरान के ड्रोन से खजब की थाकत में ली है अब इरान इसी ड्रोन पावर के लिए सेंट्रल एशिया को अपना नया बेस बनाना चाहता है मई 2022 में ही इरान ने ताजे किस्तान में ड्रोन फैटरी खोली जिस में अब अबाविल ड्रोन बनाय जा रहे है अब ही तक इरान की सुरंगों में ड्रोन का गोदाम देखाया क्या है लेकिन अब इरान इसका उत्पादन दूसरे देशों में कर रहा है इसके साफ माइने है कि इरान इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी ड्रोन पावर क्या कहें कि ड्रोन लीडर बन चुका है जिसके डून्स सस्ते हैं, असरदार हैं और युद में खुद को साबित भी कर चुके हैं सबसे बड़ी बात है कि इस वक्त इरान योकरेन युद में रूस की बड़ी मदद कर रहा है और दुनिया की एक क्वेशन बताती है कि बश्ची मेशया में अगर युद हुआ तो यहां लगी आग में पूरी दुनिया चलने लगेगी बश्ची मेशया में इस वक्त युद जैसे हालात बन चुके हैं और इसे देखते हुए इरान पहले ही अपने हथ्यारों को योकरेन में भी आजमा चुका है और अब वो इसके साथ सौधी अरब और इसरेल को भी चैलेंज कर रहा है इरान ने तीन नए ड्रोन देखाए हैं इस रिपोर्ट में इरान के ड्रोन का नया धमाका है इरान की ड्रोन पावर जिससे योकरेन पूरी तरह हिल चुका है और अमेरिका के साथ नैटो भी दैशत में है अब उससे भी खतरनाग ड्रोन वाली थाकत का एक और ट्रेलर इरान ने समंदर में दिखाया है पहला ड्रोन है अबाबेल 3 जो रनवे से टेक ओफ करता है दूसरा ड्रोन है आरिश 2 जो एक स्टैंट पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक ओफ करता है और दीसरा ड्रोन है अबाबेल 2 जो एक नेवल शिप से लाँच किया जाता है तीनो ड्रोन लाँच किया जाते हैं और फिर ये कहा हमला करते हैं वो आपको इस रिपोर्ट में आगे दिखाएंगे पहले इरान की फौच की युद्धा भ्यास की नई तस्वीरे देखिए जो बश्यमेश्या में एक नई सेहरन पैदा कर रही है ये है इरान का युद्धा भ्यास जोल्फिकार 1401 जिसमें इरान ने एक टापू पर हमला करके उस पर कबजा करने का ट्रिलर दिखाया है इरान की फोर्स नेवल शिप में से निकल कर एक टापू पर धाबा बोलती है इसमें टैंक भी है, बक्तर बंद गाड़ियां भी है और इरान के कमांजों भी है योक्रेन युद्ध के बीच इस वक्त इरान बहुत ज्यादा आक्रामक है पोतिन का दोस्त इरान अब मैसूस कर रहा है कि योक्रेन को बचाने के लिए नया मोर्चा पश्य मेश्या में खुल सकता है क्योंकि यहां अमेरिका भी है, इसराइल भी है, साओधी अरब और इन सब का प्रतिधवन्दी इरान भी है जोकि पोतिन का ध्यान भटकाने के लिए अमेरिका एक नया वार फ्रंट तयार कर रहा है, ऐसी आशंका इरान की है इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज़्याद एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागरतर जितना भी इलाका है, यहाँ इरान का खासा दबदबा रहता है और यहाँ पर अक्सर आने वाले अमेरिका के समद्री वेड़े को भी इरान बहुत बड़ी चेतावनी दे रहा है अब देखिए, इरान ने जो ड्रोन लॉंच किये थी, उन्होंने कैसे हमला किया पहला ड्रोन है, अब आभिल 3, जो रनवे से टेक ओफ करता है वो पूरे स्ट्रेट ओफ हार्मूस पर नजर रखता है ये इरान की ड्रोन पावर का बहुत भरोसे मन देगाबान माना जाता है दूसरा ड्रोन है, आरेश टू, जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक ओफ करता है वो नजदी की पहाड़ पर दुश्मन के एक अड़े को टार्गेट करता है जब अचूक निशाना लगता है, तो धमा का देखकर इरान के कमांडर एक दूसरे को बधाई देते हैं अब देखिए तीसरा ड्रोन, ये है अबाविल 2, जो एक नैवल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टार्गेट बनता है एक टापू, और उसके करीब खड़ा दुश्मन का जहाज, ये एक नैवल शिप की डमी है और इसी पर जाकर अबाविल 2 बहुत ही सठी खमला करता है तो इस तरह इरान ने अपने तमाम हथियार आजबाने शुरू कर दिया है इरान की रननीती शुरू से ही आगकामक रही है और इस ट्रेलर को रिलीज करके इरान में बता दिया है कि पश्ची मेश्या में उसको चैलेंज किया गया तो नतीजा बुरा होगा तो सवाल है कि आखिर इरान ये चैलेंज किसे कर रहा है अब इस रिपोर्ट में इरान के दुश्मनों के बारे में समझे है क्योंकि पश्ची मेश्या में इरान अकेली पावर नहीं है एक बार फिर देखिए इरान का ड्रोन अबाबिल 2 किस ठिकाने को धमाके से दबाह कर देता है रिपोर्ट के मताविक जिस टार्गेट को धमाके से उड़ाया गया वो एजरायल के एक वार्शिप की ही ढमी है और इरान ने बताया है कि कैसे उसके ड्रोन एजरायल की फौज को लहुलुहान कर सकते हैं इरान के ड्रोन बहुत खदरनाक है ये पूरी दुनिया मान चुकी है योकरेन में इरान के शाहित 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है योकरेन के बिजली घरों पर भूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले किये और उनको एतना नुकसान पहुचाया कि 50 प्रतिशत योकरेन अंधेरे में ढूप किया योकरेन में इरान के ड्रोन ने ऐसा कहर मचाया है कि जैलन्सकी के सिस्टम का पुर्जा पुर्जा हिल गया है कीव और खारकियु जैसे शहरों में योकरेन ने ऐसे हमले नहीं देखे थे और फिर हर तरफ ब्लैक आउट हो गया क्योंकि पुतिन ने जेलन्सकी की पावर ग्रिट को टार्गेट किया है खेर सौन हारने के बाद से ही पुतिन के एरान वाले ड्रोन ने जो तबाही मचाई है उसके आगे जेलन्सकी वेवस हो गए शाहिद 136 वाकई बहुत खतरनाग ड्रोन है जो अकेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई ड्रोन लॉंच किये जाते हैं यह आत्मधाती ड्रोन हैं इन्हें इरान का कामी काजे ड्रोन कहा जाता है जो योकरेन की पोजिशन को अटेक कर रहे हैं देखा जाये तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमारिका को सबक सिखाना चाहता है और इसी लिए उसने अपनी ड्रोन वाली ताकत रोस को दी है अब ड्रोन से अटैक होता है तो आस्मान से तबाही परस्ती है यही वज़ा है कि योकरेन के 50% पावर स्टेशन पूरी तरह से खत्म हो गए और कड़कडाती ठंड के बीच एक करोड से जादा लोगों के सामने बिजली संकट खड़ा हो गया है ऐसे में सवाल है कि अगर पश्ची मेशिया में युद्ध हुआ तो इरान के टार्गेट पर कौन होगा इरान कहां योकरेन वाले हमलों को दोरा सकता है और अगर ऐसा हमला हुआ तो पश्ची मेशिया में कैसी बवंड़ा शुरू हो जाएगा क्योंकि इरान के दुश्ची मेशिया के अंदर ही दो बड़े नाम है अमेरिका के अलाबा इरान के दो बड़े दुश्च्मन है पहला है सौधी अरग और दूसरा है एज्रै ऐसा क्यों कहा जा रहा है इसे घौर से समझेगा अक्टूबर 2022 में जब इरान के शिराज शहर पर आतनकी हमला हुआ था तब इरान के एक जनरल ने चार देशों को चेतावनी दी थी तब इरान के इस खास मज्यद पर लाल जंडा लगाया गया था सवाल उठने लगे कि अबागे क्या होगा क्योंकि 2020 में ऐसे ही लाल जंडा इरान में तब लगाया गया था जब अमेरिका के हमले में जनरल सुलिमानी की मौत होई थी ऐसे में बड़े सवाल हैं कि इस बार इरान क्या बेगाम देना चाहता है इरान क्या अपने दुश्मनों को जद्धकी चेताउनी दे रहें इरान के दुश्मन कौन कौन है इन तीन सवालों के जब जब जनने के लिए एरान के रिवालुशनी गार्ड के कमांडर चनर्ल हुसें सलामी की बात को बहुत बार से सुनीएका इरान के जनरल की छेताउनी चार देशों के लिए हैं अमेरिका, इस्राइल, ब्रिटेन और सौधी अरब इन सभी को ये धमकी खुलम खुला दी गई है सवाल है कि क्या इरान सौधी अरब या फिर इस्राइल पर हमला करेगा अगर ऐसा हुआ तो पश्री मेशिया में एक बहुत बड़े युद्ध की शुर्वात हो जाएगी सौधी अरब इरान के मुकाबले कैसी पावर है क्या सौधी अरब की फौज एसलायक है कि वो इरान का मुकाबला कर सके अगर इरान ने अपने ड्रोन से सौधी अरब पर हमला किया तो नतीजा क्या होगा क्या युद्ध में सौधी अरब इरान को टकर दे पाएगा इरान की सवा 5 लाग की फौज के सामने सौधी अरब के पास 4 लाग 80,000 की सीना है इरान के पास 500 फाइटर जेट है, जबकि सौधी अरब के पास 880 फाइटर जेट है इरान के पास 398 जोटे बड़े पानी के जहाज और फास्ट बोर्ट है जबकि सौधी अरब के पास 55 जहाजों की ही नेवी है इरान के पास 3700 टैंक हैं, सौधी अरब के पास 1000 ही टैंक हैं, लेकिन दोनों के बीट समंदर भी है जिसे दोनिया पर्शियन गल्फ या स्ट्रेट ओफ हार्बूस के नाम से जानती है ये वो कलियारा है जहां अकसर इरान अमेरिका के बड़े बड़े जंदी जहाजों को भी डराने की कोशिश करता रहा है सौधी अरब की फाउज और खास करोस की अरफोस इरान के मुकाबले बहुत ज्यादा आधुनिक है इरान इस वक्त भी 45 वर्ष पुराने फाइटर जेट इस्निमाल कर रहा है जबकि सौधी अरब के पास लेटिस जनरेशन की फाइटर जेट है जो उसे लगातार अमेरिका से मिलते रहे है बाबजूद इसके सौधी अरब को लेकर अमेरिका का होसला भी डगमागाया हुआ है इरान अपने इलाके में एक बड़ी पावर बन चुका है लेकिन इस पार अमेरिका इरान के डारेक्ट टार्गेट पर होगा कहना मुश्किल है ना ही ब्रिटन के अध्रों पर इरान की नज़र ठेड़ी होगी इरान इस वक्त इस्राइल को लेकर काफी अक्टिव है और अपने ड्रोन के जर्येव वह इस्राइल तक को रेंज में रखता है इन में अबाविल ड्रोन के कई वर्जन है और ये सूडान से लेकर इराक और यमन से लेकर सीरिया और लेबनन तक इस्तेमाल किये गए अबाविल ड्रोन दुश्मन पर नज़र रखने के लिए भी इस्तेमाल होता है और इससे दुश्मन के ठेकानों पर बंबारी भी की जा सकती है इरान पिछले तीन दश्कों से ऐसे ड्रोन तयार कर रहा है इन में अबाविल वन ड्रोन स्योसाइड हमला करता है इसमें 40 किलो तक 20 फो टक होता है और ये टार्गेट से खुद को ठकरा कर उसे तबाह कर देता है अबाविल 2 एक सर्विलांस ड्रोन है जो दुश्मन पर निकाह रखता है और ये 30 किलो का वार हेट लेकर उड़ सकता है अबाविल 3 किल अफ़तार 200 किलो मेटर प्रती घंटा है ये 100 किलो मेटर के दाइरे में 5000 मीटर की उचाई तक आउपरेट करता है ये रात में भी अपने टार्गेट पर हमला कर सकता है इस स्वक्त चर्चा में इरान की ड्रोन की फैक्टरी भी है जो इरान से बाहर तैयार हो रही है इरान अपने ड्रोन वाले पैर पसार रहा है और उसने ताजेकस्तान में ड्रोन का बवंडर शुरू कर दिया है पोतिन को इरान के ड्रोन से खजब की थाकत में ली है अब इरान इसी ड्रोन पावर के लिए सेंट्रल एशिया को अपना नया पेस बनाना चाहता है मई 2022 में ही इरान ने ताजे किस्तान में ड्रोन पैटरी खोली जिसमें अब अबाविल ड्रोन बनाय जा रहे है अभी तक इरान की सुरंगों में ड्रोन का गोदाम देखाया क्या है लेकिन अब इरान इसका उत्पादन दूसरे देशों में कर रहा है इसके साफ माइने है कि इरान इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी ड्रोन पावर या कहें कि ड्रोन लीडर बन चुका है जिसके ड्रून सस्ते हैं, असरदार हैं और युद में खुद को साबित भी कर चुके हैं सबसे बड़ी बात है कि इस वक्त इरान योकरेन युद में रूस की बड़ी मदद कर रहा है और दुनिया की एक क्वेशन बताती है कि बश्ची मेशया में अगर युद हुआ तो यहां लगी आग में पूरी दुनिया चलने लगेगी बश्ची मेशया में इस वक्त जुद जैसे हालात बन चुके हैं और इसे देखते हुए इरान पहले ही अपने हथ्यारों को योकरेन में भी आजमा चुका है और अब वो इसके साथ सौधी अरब और इसरेल को भी चैलेंज कर रहा है इरान ने तीन नए ड्रोन दिखाए हैं इस रिपोर्ट में इरान के ड्रोन का नया धमाका है इरान की ड्रोन पावर जिससे योकरेन पूरी तरह हिल चुका है और अमेरिका के साथ नैटो भी दैशत में है अब उससे भी खतरनाग ड्रोन वाली थाकत का एक और ट्रेलर इरान ने समंदर में दिखाया है पहला ड्रोन है अबाबेल 3 जो रन्वे से टेक ओफ करता है दूसरा ड्रोन है आरिश 2 जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक ओफ करता है और दीसरा ड्रोन है अबाबेल 2 जो एक नेवल शिप से लॉंच किया जाता है तीनों ड्रोन व्लाउंच किया जाते हैं और फिर ये कहां हमला करते हैं वो आपको इस रिपोर्ट में आगे दिखाएंगे पहले इरान की फौच की युद्धा भ्यास की नई तस्वीरे देखिए जो बश्य मेश्या में एक नई सेहरन पैदा कर रही है ये है इरान का युद्धा भ्यास जौलफी कार 1401 जिसमें इरान ने एक टापू पर हमला करके उस पर कबजा करने का ट्रिलर दिखाया है इरान की फौर्स नेवल शिप में से निकल कर एक टापू पर धाबा बोलती है इसमें टैंक भी है बक्तर बंद गाड़ियां भी है और इरान के कमांडों भी है योक्रेन युद्ध के बीच इस वक्त इरान बहुत ज्यादा आक्रामक है पोतिन का दोस्त इरान अब मैसूस कर रहा है कि योक्रेन को बचाने के लिए नया मोर्चा पश्य मेश्या में खुल सकता है क्योंकि यहां अमेरिका भी है इसराइल भी है साउधी अरब और इन सब का प्रतिद्वन्दी इरान भी है चोंकि पोतिन का ध्यान भटकाने के लिए अमेरिका एक नया वार फ्रंट तयार कर रहा है ऐसी आशंका इरान की है इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज़्यादा एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागरता जितना भी इलाका है यहाँ इरान का खासा दबदबा रहता है और यहाँ पर अक्षर आने वाले अमेरिका के समद्री बेड़े को भी इरान बहुत बड़ी चेतावनी दे रहा है अब देखिए इरान ने जो ड्रोन लॉंच किये थी उन्होंने कैसे हमला किया पहला ड्रोन है अबाभिल 3 जो रन्वे से टेक आफ करता है वो पूरे स्ट्रेट ओफ हार्मूज पर नजर रखता है यह इरान की ड्रोन पावर का बहुत भरोसे मन नेगाबान माना जाता है दूसरा ड्रोन है आरिश्टू जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है वो नजदी की पहाड पर दुश्मन के एक अड़्डे को टार्गेट करता है जब अचूक निशाना लगता है तो धमा का देखकर इरान के कमांडर एक दूसरे को बधाई देते हैं अब देखिए तीसरा ड्रोन ये है अबाविल टू जो एक नैबल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टार्गेट बनता है एक टापू और उसके करीब खड़ा दुश्मन का जहार ये एक नैबल शिप की डमी है और इसी पर जाकर अबाविल टू बहुत ही सथी खमला करता है तो इस तरह इरान ने अपने तमाम हथियार आजबाने शुरू कर दिया है इरान की रणनीती शुरू से ही आकामक रही है और इस ट्रेलर को रिलीज करके इरान ने बता दिया है कि पश्ची मेश्या में उसको चैलेंज किया गया तो नतीजा बुरा होगा तो सवाल है कि आखिर इरान ये चैलेंज किसे कर रहा है अब इस रिपोर्ट में इरान के दुश्मनों के बारे में समझे हैं क्योंकि पश्ची मेश्या में इरान अकेली पावर नहीं है एक बार फिर देखिए इरान का ड्रोन अबाविल 2 किस ठेकाने को धमाके से तबाह कर देता है रिपोर्ट के मताविक जिस ठार्गेट को धमाके से उड़ाया गया वो एजरायल के एक वार्शिप की ही ढमी है और इरान ने बताया है कि कैसे उसके ड्रोन एजरायल की फौज को लहुलुहान कर सकते हैं इरान के ड्रोन बहुत खदरनाक है यह पूरी दुनिया मान चुकी है योकरेन में इरान के शाहित 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है योकरेन के बिजली घरों पर गूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले किया और उनको एतना नुकसान पहुचाया कि 50 प्रतिशत योकरेन अंधेरे में डूप किया योकरेन में इरान के ड्रोन ने ऐसा कहर मचाया है कि जैलन्सकी के सिस्टम का पुर्जा पुर्जा हिल गया है कीव और खारकिव जैसे शहरों में योकरेन ने ऐसे हमले नहीं देखे थे और फिर हर तरफ ब्लैक आउट हो गया क्योंकि पुतिन ने जैलन्सकी की पावर ग्रिट को टार्गेट किया है खेर सौन हारने के बाद से ही पुतिन के इरान वाले ड्रोन ने जो तबाही मचाई है उसके आगे जैलन्सकी बेबस हो गए शाहिद 136 वाकई बहुत खतरनाक ड्रोन है जो अकेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई ड्रोन लॉंच किये जाते हैं छे आत्मभाती ड्रोन है इन्हें इरान का कामी काजे ड्रोन कहा जाता है जो योकरेन की पोजिशन को अटेक कर रहे हैं देखा जाये तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमेरिका को सबक सिखाना चाहता है और इसी लिए उसने अपनी ड्रोन वाली ताकत रोज को दी है अब ड्रोन से अटैक होता है तो आस्मान से तबाही बरसती है यही वज़ा है कि योकरेन के 50% पावर स्टेशन पूरी तरह से खत्म हो गए है और कड़कडाती ठंड के बीच एक करोड से जादा लोगों के सामने बिजली संकट खड़ा हो गया है ऐसे में सवाल है कि अगर पश्ची मेशिया में युद्ध हुआ तो इरान के टार्गेट पर कौन होगा इरान कहां योकरेन वाले हमलों को दोरा सकता है और अगर ऐसा हमला हुआ तो पश्ची मेशिया में कैसी बवंड़ शुरू हो जाएगा क्योंकि इरान के दुश्ची मेशिया के अंदर ही दो बड़े नाम है अमेरिका के अलाबा इरान के दो बड़े दुश्च्मन है पहला है सौधी अरग और दूसरा है एज्राइब ऐसा क्यों कहा जा रहा है इसे गोर से समझेगा अक्टूबर 2022 में जब इरान के शिराज शहर पर आतंकी हमला हुआ था तब इरान के एक जनरल ने चार देशों को चेतावनी दी थी तब इरान के इस खास मज्यद पर लाल जंडा लगाया गया था सवाल उठने लगे कि अबागे क्या होगा क्योंकि 2020 में ऐसे ही लाल जंडा इरान में तब लगाया गया था जब अमेरिका के हमले में जनरल सुलिमानी की मौत होई थी ऐसे में बड़े सवाल है कि इस पार इरान क्या बैगाम देना चाहता है इरान क्या अपने दुशमनों को जुद्ध की चेतावनी दे रहे है इरान के दुशमन कौन कौन है इन तीन सवालों के जवाब जानने के लिए इरान के रिवालुशनी गार्ड के कमانडर चनर्डल हुसें सलामी की बात को बहुत बाद से सुनीए का इरान के जनर्ल की चेतावनी चार देशों के लिए है अमेरिका, इस्राइल, ब्रिटन और सौधी अरब इन सभी को ये धमकी खुलम खुला दी गई है सवाल है कि क्या इरान सौधी अरब या फिर इस्राइल पर हमला करेगा अगर ऐसा हुआ तो पश्री मेशिया में एक बहुत बड़े युद्ध की शुरुवात हो जाएगी सौधी अरब इरान के मुकाबले कैसी पावर है क्या सौधी अरब की फौज एसलायक है कि वो इरान का मुकाबला कर सके अगर इरान ने अपने ड्रोन से सौधी अरब पर हमला किया तो नतीज़ा क्या होगा या युद्ध में सौधी अरब इरान को टकर दे पाएगा इरान की सवा पांच लाग की फौज के सामने सौधी अरब के पास 4,80,000 की सेना है इरान के पास 500 फाइटर जेट है, जबकि सौधी अरब के पास 880 फाइटर जेट है इरान के पास 398 छोटे बड़े पानी के जहाज और फास्ट पोर्ट है जबकि सौधी अरब के पास 55 जहाजों की ही नेवी है इरान के पास 3700 टैंक हैं, सौधी अरब के पास 1000 ही टैंक हैं, लेकिन दोनों के बीट समंदर भी है जिसे दोनिया पर्शियन गल्फ या स्ट्रेट ओफ हार्बूस के नाम से जानती है ये वो कलियारा है जहां अकसर इरान अमेरिका के बड़े बड़े जंदी जहाजों को भी डराने की कोशिश करता रहा है सौधी अरब की फाज और खास करोस की अरबोस इरान के मुकाबले बहुत ज्यादा आधुनिक है इरान इस वक्त भी 45 वर्ष पुराने फाइटर जेट इस्तिमाल कर रहा है जबकि सौधी अरब के पास लेटिस जनरेशन की फाइटर जेट है जो उसे लगातार अमेरिका से मिलते रहे है बाबजूद इसके सौधी अरब को लेकर अमेरिका का होसला भी डगमागाया हुआ है इरान अपने इलाके में एक बड़ी पावर बन चुका है लेकिन इस पार अमेरिका इरान के डारेक्ट टार्गेट पर होगा कहना मुश्किल है ना ही ब्रिटन के अध्डों पर इरान की नज़र टेड़ी होगी इरान इस वक्त इसराइल को लेकर काफी अक्टिव है और अपने ड्रोन के जरिये वो इसराइल तक को रेंज में रखता है इन में अबाबल ड्रोन के कई वर्जन है और ये सूडान से लेकर इराक और यमन से लेकर सीरिया और लेबनन तक इस्तेमाल किये गए हैं अब आबल ड्रोन दुश्मन पर नज़र रखने के लिए भी इस्तेमाल होता है और इससे दुश्मन के ठेकानों पर बंबारी भी की जा सकती है इरान पिछले तीन दश्मों से ऐसे ड्रोन तयार कर रहा है इन में अबाबल वन ड्रोन स्योसाइड हमला करता है इसमें 40 किलो तक 20 फो टक होता है और ये टार्गेट से खुद को ठकरा कर उसे तबाह कर देता है अबाबल जो एक सर्विलांस ड्रोन है जो दुश्मन पर नेकाह रखता है और ये 30 किलो का वार हेट लेकर उड़ सकता है अबाबल 3 किराफतार 200 किलोमेटर प्रती घंटा है ये 100 किलोमेटर के दाइरे में 5000 मीटर की उचाई तक अपरेट करता है ये रात में भी अपने टार्गेट पर हमला कर सकता है इस स्वक्त चर्चा में इरान की ड्रून की फैक्टरी भी है जो इरान से बाहर तैयार हो रही है इरान अपने ड्रून वाले पैर पसार रहा है और उसने ताजेकस्तान में ड्रून का बवंडर शुरू कर दिया है पोतिन को इरान के ड्रोन से खजब की थाकत में ली है अब इरान इसी ड्रोन पावर के लिए सेंट्रल एशिया को अपना नया बेस बनाना चाहता है मई 2022 में ही इरान ने ताज़े किस्तान में ड्रोन पैटरी खोली जिसमें अब अबाबिल ड्रोन बनाय जा रहे है अब ही तक इरान की सुरंगों में ड्रोन का गोदाम देखाया क्या है लेकिन अब इरान इसका उत्पादन दूसरे देशों में कर रहा है इसके साफ माइने है कि इरान इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी ड्रोन पावर या कहें कि ड्रोन लीडर बन चुका है जिसके ड्रून सस्ते हैं, असरदार हैं और युद में खुद को साबित भी कर चुके हैं सबसे बड़ी बात है कि इस वक्त इरान योकरेन युद में रूस की बड़ी मदद कर रहा है और दुनिया की एक क्वेशन बताती है कि बश्ची मेशया में अगर युद हुआ तो यहां लगी आग में पूरी दुनिया चलने लगेगी बश्ची मेशया में इस वक्त युद जैसे हालात बन चुके हैं और इसे देखते हुए इरान पहले ही अपने हथ्यारों को योकरेन में भी आजमा चुका है और अब वो इसके साथ सौधी अरब और इसरेल को भी चैलेंज कर रहा है इरान ने तीन नए ड्रोन देखाए हैं इस रिपोर्ट में इरान के ड्रोन का नया धमाका है इरान की ड्रोन पावर जिससे योकरेन पूरी तरह हिल चुका है और अमेरिका के साथ नैटो भी दैशत में है अब उससे भी खतरनाग ड्रोन वाली थाकत का एक और ट्रेलर इरान ने समंदर में दिखाया है पहला ड्रोन है अबाबेल 3 जो रनवे से टेक ओफ करता है दूसरा ड्रोन है आरिश 2 जो एक स्टैंट पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक ओफ करता है और दीसरा ड्रोन है अबाबेल 2 जो एक नेवल शिप से लॉँच किया जाता है तीनो ड्रोन व्लाउंच किया जाते हैं और फिर ये कहा हमला करते हैं वो आपको इस रिपोर्ट में आगे देखाएंगे पहले इरान की फॉच के युद्धा भ्यास की नई तस्वीरे देखिए जो बश्य मेश्या में एक नई सेहरन पैदा कर रही है ये है इरान का युद्धा भ्यास जॉल्फिकार 1401 जिसमें इरान ने एक टापू पर हमला करके उस पर कबजा करने का ट्रिलर दिखाया है इरान की फोर्स नेवल शिप में से निकल कर एक टापू पर धाबा बोलती है इसमें टैंक भी है बक्तर बंद गाड़ियां भी है और इरान के कमान्जों की है योक्रेन युद्ध के बीच इस वक्त इरान बहुत ज्यादा आक्रामक है पोतिन का दोस्त इरान अब मैसूस कर रहा है कि योक्रेन को बचाने के लिए नया मोर्चा पश्य मेश्या में खुल सकता है क्योंकि यहां अमेरिका भी है इसराइल भी है साओधी अरब और इन सब का प्रतिद्वन्दी इरान भी है जोकि पोतिन का ध्यान भटकाने के लिए अमेरिका एक नया वार फ्रंट तयार कर रहा है ऐसी आशंका इरान की है इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज़्याद एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागरत जितना भी इलाका है यहाँ इरान का खासा दबदबा रहता है और यहाँ पर अक्सर आने बाले अमेरिका के समद्री वेड़े को भी इरान बहुत बड़ी चेतावनी दे रहा है अब देखिए इरान ने जो ड्रोन लॉंच किये थी उन्होंने कैसे हमला किया पहला ड्रोन है अब आभेल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है वो पूरे स्ट्रेट ओफ हार्मूज पर नजर रखता है ये इरान की ड्रोन पावर का बहुत भरोसे मन देगाबान माना जाता है दूसरा ड्रोन है आरेश्टू जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है वो नजदी की पहाड पर दुश्मन के एक अड़्डे को टार्केट करता है जब अचूक निशाना लगता है तो धमा का देखकर इरान के कमांडर एक दूसरे को बधाई देते हैं अब देखिए तीसरा ड्रोन ये है अबाविल टू जो एक नैबल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टार्केट बनता है एक टापू और उसके करीब खड़ा दुश्मन का जहार ये एक नैबल शिप की डमी है और इसी पर जाकर अबाविल टू बहुत ही सती खमला करता है तो इस तरह इरान ने अपने तमाम हथियार आजबाने शुरू कर दिया है इरान की रणनीती शुरू से ही आग कामक रही है और इस ट्रेलर को रिलीज करके इरान में बता दिया है कि पश्ची मेशिया में उसको चैलेंज किया गया तो नतीज़ा बुरा होगा तो सवाल है कि आखिर इरान ये चैलेंज किसे कर रहा है अब इस रिपोर्ट में इरान के दुश्पनों के बारे में समझे है क्योंकि पश्ची मेशिया में इरान अकेली पावर नहीं है एक पर फिर देखिए इरान का ड्रोन अबाविल 2 किस ठिकाने को धमाके से तबाह कर देता है रिपोर्ट के मताविक जिस टार्गेट को धमाके से उड़ाया गया वो इस्राइल के एक वार्शिप की ही ढमी है और इरान ने बताया है कि कैसे उसके ड्रोन इस्राइल की फौज को लहुलुहान कर सकते हैं इरान के ड्रोन बहुत खदरनाक है यह पूरी दुनिया मान चुकी है योकरेन में इरान के शाहित 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है योकरेन के बिचली घरों पर बूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले किया और उनको एतना नुकसान पहुचाया कि 50 प्रतिशत योकरेन अंधेरे में ढूप गया योकरेन में इरान के ड्रोन ने ऐसा कहर मचाया है कि जैलन्सकी के सिस्टम का पुर्जा पुर्जा हिल गया है कीव और खारकिव जैसे शहरों में योकरेन ने ऐसे हमले नहीं देखे थे और फिर हर तरफ ब्लैक आउट हो गया क्योंकि पुतिन ने जैलन्सकी की पावर ग्रिट को टार्गेट किया है खेर सौन हारने के बाद से ही पुतिन के इरान वाले ड्रोन ने जो तबाही मचाई है उसके आगे जैलन्सकी बेबस हो गए शाहिद 136 वाकई बहुत ख़तरनाग द्रोन है जो अखेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई द्रोन लॉंच किये जाते हैं यह आत्मधाती द्रोन है इन्हें इरान का कामी काजे द्रोन कहा जाता है जो योक्रेन की पोजिशन को अटैक कर रहे है देखा जाये तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमारिका को सबक सिखाना चाहता है और इसी लिए उसने अपनी द्रोन वाली ताकत रोस को दी है अब द्रोन से अटैक होता है तो आस्मान से दवाही बरसती है यही वज़ा है कि योक्रेन के 50% पावर स्टेशन पूरी तरह से खत्म हो गए और कड़कडाती ठंड के बीच एक करोड से जादा लोगों के सामने बिजली संकट खड़ा हो गया है ऐसे में सवाल है कि अगर पश्ची मेशिया में युद्ध हुआ तो इरान के टार्गेट पर कौन होगा इरान कहां योक्रेन वाले हमलों को दोरा सकता है और अगर ऐसा हमला हुआ तो पश्ची मेशिया में कैसे बवंड़ा शुरू हो जाएगा क्योंकि इरान के दुश्ची मेशिया के अंदर ही दो बड़े नाम है अमेरिका के अलाबा इरान के दो बड़े दुश्च्मन है पहला है सौधी अरग और दूसरा है एज्राइब ऐसा क्यों कहा जा रहा है इसे घौर से समझेगा अक्टूबर 2022 में जब इरान के शिराज शहर पर आतंकी हमला हुआ था तब इरान के एक जनरल ने चार देशों को चेतावनी दी थी तब इरान के इस खास मज्यद पर लाल जंडा लगाया गया था सवाल उठने लगे कि अबागे क्या होगा क्योंकि 2020 में ऐसे ही लाल जंडा इरान में तब लगाया गया था जब अमेरिका के हमले में जनरल सुलिमानी की मौत होई थी ऐसे में बड़े सवाल है कि इस पार इरान क्या बेगाम देना चाहता है इरान क्या अपने दश्मनों को जद्दकी चेतावनी दे रहे है इरान के दश्मन कौन कौन है इन तीन सवालों के जबाब जानने के लिए एरान के रिवालुशनी गार्ड के कमानडर चंडल हुसें सलामी की बात को बहुत बाष़ से सुनीये का एरान के जनरल की चेतावनी चार देशों के लिए है अमरिका, इस्राइल, प्रिटन और सौधी अरब इन सभी को ये धमकी खुलम खुला दी गई है सवाल है कि क्या इरान सौधी अरब या फिर एज्राइल पर हमला करेगा अगर ऐसा हुआ तो पश्री मेशिया में एक बहुत बड़े युद्ध की शुर्वात हो जाएगी सवाल है कि वो इरान का मुकाबला कर सके अगर इरान ने अपने ड्रोन से सवाधी अरब पर हमला किया तो नतीज़ा क्या होगा क्या युद्ध में सवाधी अरब इरान को ठकर दे पाएगा इरान की सवा पांच लाग की फोच के सामने सवाधी अरब के पास चार लाग असी हजार की सेना है इरान के पास पांच सो फाइटर जेट है जबकि सवाधी अरब के पास आट सो असी फाइटर जेट है इरान के पास 398 चोटे बड़े पानी के जहाज और फास्ट पोर्ट है जबकि साओधी अरब के पास 55 जहाजों की ही नेवी है इरान के पास 3700 टैंक हैं साओधी अरब के पास 1000 ही टैंक हैं लेकिन दोनों के भीट समंदर भी है जिसे दोनिया पर्शियन गल्फ या स्ट्रेट ओफ हार्बूस के नाम से जानती है ये वो कलियारा है जहां अकसर इरान अमेरिका के बड़े बड़े जंदी जहाजों को भी डराने की कोशिश करता रहा है सौधी अरब की फाज और खास करोस की अरबोस इरान के मुकाबले बहुत ज्यादा आधुनिक है इरान इस वक भी 45 वर्श पुराने फाइटर जेट इस्तिमाल कर रहा है जबकि सौधी अरब के पास लेटिस जनरेशन के फाइटर जेट हैं जो उसे लगातार अमेरिका से मिलते रहे हैं बाबजूद इसके सौधी अरब को लेकर अमेरिका का होसला भी डगमागाया हुआ है इरान अपने इलाके में एक बड़ी पावर बन चुका है लेकिन इस बार अमेरिका इरान के डारेक्ट टार्गेट पर होगा कहना मुश्किल है ना ही ब्रिटन के अग्डों पर इरान की नज़र टेड़ी होगी इरान इस वक्त इसरैल को लेकर काफी अक्टिव है और अपने ड्रोन के जरीए वो इस्राइल तक को रेंज में रखता है। इन में अबाबिल ड्रोन के कई वर्जन हैं। और ये सूडान से लेकर इराक और यमन से लेकर सीरिया और लेबनन तक इस्तेमाल किये गए हैं। अबाबिल ड्रोन दुश्मन पर नजर रखने के लिए भी इस्तेमाल होता है। और इससे दुश्मन के ठेकानों पर बंबारी भी की जा सकती है। इरान पिछले तीन दश्कों से ऐसे ड्रोन तयार कर रहा है। इन में अबाविल वन ड्रोन स्योसाइड हमला करता है इसमें 40 किलो तक विस्फोटक होता है और ये टार्गेट से खुद को ठकरा कर उसे तबाह कर देता है अबाविल टू एक सर्विलंस ड्रोन है जो दुश्मन पर निगाह रखता है और ये 30 किलो का वार हेट लेकर उड़ सकता है अबाविल 3 किराफ़तार 200 किलोमेटर प्रती घंटा है ये 100 किलोमेटर के दाइरे में 5000 मीटर की उचाई तक आपरेट करता है ये रात में भी अपने टार्गेट पर हमला कर सकता है इस स्वक्त चर्चा में इरान की ड्रोन की फैक्टरी भी है जो इरान से बाहर तैयार हो रही है इरान अपने ड्रोन वाले पैर पसार रहा है और उसने ताजेकस्तान में ड्रोन का बवंडर शुरू कर दिया है पोतिन को इरान के ड्रोन से घजब की थाकत में ली है अब इरान इसी ड्रोन पावर के लिए सेंट्रल एशिया को अपना नया बेस बनाना चाहता है मई 2022 में ही इरान ने ताजे किस्तान में ड्रोन पैटरी खोली जिस में अब अबाबिल ड्रोन बनाय जा रहे है अब ही ताकि इरान की सुरंगों में ड्रोन का गोदाम देखाया क्या है लेकिन अब इरान इसका उत्पादन दूसरे देशों में कर रहा है इसके साफ माइने है कि इरान इस वक्ट दोनिया की सबसे बड़ी ड्रोन पावर क्या कहें कि ड्रोन लीडर बन चुका है जिसके डून्स सस्ते हैं, असरदार हैं और युद में खुद को साबित भी कर चुके हैं सबसे बड़ी बात है कि इस वक्त इरान योकरेन युद में रूस की बड़ी मदद कर रहा है और दुनिया की एक क्वेशन बताती है कि बश्ची मेशया में अगर युद हुआ तो यहां लगी आग में पूरी दुनिया चलने लगेगी बश्ची मेशया में इस वक्त युद जैसे हालात बन चुके हैं और इसे देखते हुए इरान पहले ही अपने हथ्यारों को योकरेन में भी आजमा चुका है और अब वो इसके साथ सौधी अरब और इसरेल को भी चैलेंज कर रहा है इरान ने तीन नए ड्रोन देखाएं हैं इस रिपोर्ट में इरान के ड्रोन का नया धमाका है इरान की ड्रोन पावर जिससे योकरेन पूरी तरह हिल चुका है और अमेरिका के साथ नैटो भी दैशत में है अब उससे भी खतरनाग ड्रोन वाली थाकत का एक और ट्रेलर इरान ने समंदर में दिखाया है पहला ड्रोन है अबाबेल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है दूसरा ड्रोन है आरेश 2 जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है और दीसरा ड्रोन है अबाबेल 2 जो एक नेवल शिप से लॉंच किया जाता है तीनों ड्रोन व्लाउंच किया जाते हैं और फिर ये कहां हमला करते हैं वो आपको इस रिपोर्ट में आगे देखाएंगे पहले इरान की फॉच की युद्धा भ्यास की नई तस्वीरें देखिए जो बश्शी मेश्या में एक नई सेहरन पैदा कर रही है ये है इरान का युद्धा भ्यास जॉल्फिकार 1401 जिसमें इरान ने एक टापू पर हमला करके उस पर कबजा करने का ट्रिलर दिखाया है इरान की फॉर्स नेवल शिप में से निकल कर एक टापू पर धाबा बोलती है इसमें टैंक भी है बक्तर बंद गाड़ियां भी है और इरान के कमांडों भी है योक्रेन युद्ध के बीच इस वक्त इरान बहुत ज्यादा आक्रामक है पुतिन का दोस्त इरान अब मैसूस कर रहा है कि योक्रेन को बचाने के लिए नया मोर्चा पश्य मेश्या में खुल सकता है क्योंकि यहां अमेरिका भी है इसराइल भी है साउधी अरब और इन सब का प्रतिद्वन्दी इरान भी है चोंकि पुतिन का ध्यान भटकाने के लिए अमेरिका एक नया वार फ्रंट तैयार कर रहा है ऐसी आशंका इरान की है इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज्यादा एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागरता जितना भी इलाका है यहां इरान का खासा दबदबा रहता है और यहां पर अक्सर आने वाले अमेरिका के समधरी वेड़े को भी इरान बहुत बड़ी चेतावनी दे रहा है अब देखिए इरान ने जो ड्रोन रॉंच किये थी उन्होंने कैसे हमला किया पहला ड्रोन है अब आभेल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है वो पूरे स्ट्रेट ओफ हार्मूज पर नज़र रखता है यह इरान की ड्रोन पाबर का बहुत भरोसे मन नेगाबान माना जाता है दूसरा ड्रोन है आरिश 2 जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है वो नज़दी की पहाड पर दुश्मन के एक अड़े को टार्गेट करता है जब अचूक निशाना लगता है तो धमा का देखकर इरान के कमांडर एक दूसरे को बधाई देत यह तीसरा ड्रोन यह है अबाबिल टू जो एक नैवल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टार्गेट बनता है एक टापू और उसके करीब खड़ा दुश्मन का जहार यह एक नैवल शिप की डमी है और इसी पर जाकर अबाबिल टू बहुत ही सथी खमला करता है यह तो इस तरह इरान ने अपने तमाम हत्यार आजबाने शुरू कर दियां इरान कि रणनीती शुरू से ही आक्रामत रही है। देखिए इरान का ड्रोन अबाविल टू किस ठेकाने को धमाके से तबाह कर देता है। रिपोर्ट के मताबिक जिस टार्गेट को धमाके से उड़ाया गया, वो एज्राइल के एक वार्शिप की ही ढमी है। और इरान ने बताया है कि कैसे उसके ड्रोन एज्राइल की फौज को लहु लुहान कर सकते हैं। इरान के ड्रोन बहुत ख़दरनाक है, ये पूरी दुनिया मान चुकी है। योक्रेन में इरान के शाहित 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है। योक्रेन के बिचली घरों पर भूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले किया है। और उनको एतना नुकसान पहुचाया कि 50% योक्रेन अंधेरे में ढूप ग्या। योकरेन में इरान के ड्रोन ने ऐसा कहर मचाया है कि जेलंस्की के सिस्टम का पुर्जा पुर्जा हिल गया है कीव और खारकियो जैसे शेहरों में योकरेन ने ऐसे हमले नहीं देखे थे और फिर हर तरफ ब्लैक आउट हो गया क्योंकि पुतिन ने जैलन्सकी की पावर ग्रिट को टार्गेट किया है खेर सौन हारने के बाद से ही पुतिन के इरान वाले ड्रोन ने जो दबाही मचाई है उसके आगे जैलन्सकी वेबस हो गए शाहिद 136 वाकई बहुत खतरनाग ड्रोन है जो अकेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई ड्रोन लॉंच किये जाते हैं यह आत्मधादी ड्रोन है इन्हें इरान का कामिकाजे ड्रोन कहा जाता है जो योक्रेन की पोजिशन को अटैक कर रहे है देखा जाये तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमेरिका को सबक सिखाना चाहता है और इसलिए उसने अपनी ड्रोन वाली स्टेशन पूरी तरह से खत्म हो गए और कड़कडाती ठंट के बीच एक करोड से जादा लोगों के सामने बिजली संकट खड़ा हो गया है ऐसे में सवाल है कि अगर पश्ची मेशिया में युद्ध हुआ तो इरान के टार्गेट पर कौन होगा इरान कहां योक्रेन वाले हमलों को दोरा सकता है और अगर ऐसा हमला हुआ तो पश्ची मेशिया में कैसी बवंड़ा शुरू हो जाएगा क्योंकि इरान के दुश्मनों की फ्यारिस्ट बहुत लंबी है लेकिन पश्ची मेशिया के अंदर ही दो बड़े नाम है अमेरिका के अलाबा इरान के दो बड़े दुश्मन है पहला है सौधी अरब और दूसरा है एज्रैब ऐसा क्यों कहा जा रहा है इसे घौर से समझेगा अक्टूबर 2022 में जब इरान के शेराज शेहर पर आतनकी हमला हुआ था तब इरान के एक जनरल ने चार देशों को चेतावनी दी थी तब इरान के इस खास मज्यद पर लाल जंडा लगाया गया था सवाल उठने लगे कि अब आगे क्या होगा क्योंकि 2020 में ऐसे ही लाल जंडा इरान में तब लगाया गया था जब अमेरिका के हमले में जनरल सुलिमानी की मौत होई थी ऐसे में बड़े सवाल हैं कि इस पार इरान क्या बेगाम देना चाहता है इरान क्या अपने दुश्मनों को जुद्ध की चेतावनी दे रहा है इरान के दुश्मन कौन कौन है इन तीन सवालों के जवाब जानने के लिए इरान के रिवालोशनी गार्ड के कमांडर चंडल हुसैन सलामी की बात को बहुत वार से सुनिये का एरान के जनरल की चेताउनी चार देशों के लिए है अमेरिका, इस्राइल, ब्रिटन और सौधी अरब इन सभी को ये धमकी खुलम खुला दी गई है सवाल है कि क्या इरान सौधी अरब या फिर इस्राइल पर हमला करेगा अगर ऐसा हुआ तो पश्री मेशिया में एक बहुत बड़े युद्ध की शुरुवात हो जाएगी सौधी अरब इरान के मुकाबले कैसी पावर है क्या सौधी अरब की फौज एसलायक है कि वो इरान का मुकाबला कर सके अगर इरान ने अपने ड्रोन से सौधी अरब पर हमला किया तो नतीजा क्या होगा क्या युद्ध में सौधी अरब इरान को ठकर दे पाएगा इरान की सवा पांच लाग की फौज के सामने सौधी अरब के पास 4,80,000 की सेना है इरान के पास 500 फाइटर जेट है जबकि सौधी अरब के पास 880 फाइटर जेट है इरान के पास 398 छोटे बड़े पानी के जहाज और फास्ट पोर्ट है जबकि सौधी अरब के पास 55 जहाजों की ही नेवी है इरान के पास 3,700 टैंक हैं सौधी अरब के पास एक हजार ही टैंक है, लेकिन दोनों के बीट समंदर भी है. जिसे दोनिया पर्शियन गल्फ या स्क्रेट ओफ आर्बूस के नाम से जानती है. ये वो कल्यारा है जहां अक्सर इरान अमेरिका के बड़े बड़े जंगी जहाजों को भी डराने की कोशिश करता रहा है. सौधी अरब की फाज और खास करोस की अरफोस इरान के मुकाबले बहुत ज्यादा आधुनिक है. इरान इस वक्त भी 45 वर्ष पुराने फाइटर जेट इस्तिमाल कर रहा है. जबकि सौधी अरब के पास लेटिस जनरेशन के फाइटर जेट हैं जो उसे लगातार अमेरिका से मिलते रहे हैं. बाबजूद इसके सौधी अरब को लेकर अमेरिका का होसला भी डग मंगाया हुआ है. इरान अपने इलाके में एक बड़ी पावर बन चुका है. लेकिन इस बार अमेरिका इरान के डारेक्ट टार्गेट पर होगा. कहना मुश्किल है. ना ही ब्रिटन के अग्डों पर इरान की नज़र टेड़ी होगी. इरान इस वक्त इसराइल को लेकर काफी अक्टिव है. और अपने ड्रोन के जरिये वो इसराइल तक को रेंज में रखता है. इन में अबाबल ड्रोन के कई वर्जन है. और ये सूडान से लेकर इराक और यमन से लेकर सीरिया और लेबनन तक इस्तेमाल किये गए हैं. अबाबल ड्रोन दुश्मन पर नज़र रखने के लिए भी इस्तेमाल होता है. और इससे दुश्मन के ठेकानों पर बंबारी भी की जा सकती है. इरान पिछले तीन दश्मों से ऐसे ड्रोन तयार कर रहा हैं. इन में अबाबल वन ड्रोन स्योसाइड हमला करता है. इसमें 40 किलो तक 20 फोटक होता है और ये टार्गेट से खुद को ठकरा कर उसे तबाह कर देता है. अबाबल टू एक सर्विलांस ड्रोन है जो दुश्मन पर नेकाह रखता है और ये 30 किलो का वार हेट लेकर उड़ सकता है. अबाबल ट्री की रफ्तार 200 किलोमेटर प्रती घंटा है. ये 100 किलोमेटर के दायरे में 5000 मीटर की उचाई तक अपरेट करता है. ये रात में भी अपने टार्गेट पर हमला कर सकता है. इस वक्त चर्चा में इरान की ड्रोन की फैक्टरी भी है जो इरान से बाहर तयार हो रही है. इरान अपने ड्रोन वाले पैर पसार रहा है और उसने ताजेकस्तान में ड्रोन का बवंडर शुरू कर दिया है. पोतिन को इरान के ड्रोन से खजब की थाकत में ली है. अब इरान इसी ड्रोन पावर के लिए सेंट्रल एशिया को अपना नया बेस बनाना चाहता है. मई 2022 में ही इरान ने ताजेकस्तान में ड्रोन पैर्टरी खोली. जिसमें अब अबाविल ड्रोन बनाय जा रहे हैं. जिसके ड्रोन सस्ते हैं, असरदार हैं और युद में खुद को साबित भी कर चुके हैं. जिसमेशा में इस वक्त जुद जैसे हालात बन चुके हैं. और इसे देखते हुए इरान पहले ही अपने हत्यारों को योकरेन में भी आजमा चुका है. और अब वो इसके साथ सौधी अरब और इसरेल को भी चैलेंज कर रहा है. इरान ने तीन नए ड्रोन दिखाए हैं. इस रिपोर्ट में इरान के ड्रोन का नया धमाका है. इरान की ड्रोन पावर जिससे योकरेन पूरी तरह हिल चुका है और अमेरिका के साथ नैटो भी दैशत में हैं. अब उससे भी खतरनाग ड्रोन वाली थाकत का एक और ट्रेलर इरान ने समंदर में दिखाया है. पहला ड्रोन है अबाबेल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है. दूसरा ड्रोन है आरेश 2 जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है. और दीसरा ड्रोन है अबाबेल 2 जो एक नेवल शिप से लॉंच किया जाता है. तीनों ड्रोन लॉंच किया जाते हैं और फिर ये कहां हमला करते हैं वो आग को इस रिपोर्ट में आगे दिखाएंगे. पहले इरान की फॉच की युद्धा भ्यास की नई तस्वीरें देखिए जो बश्शी मेश्या में एक नई सिहरन पैदा कर रही हैं. ये है इरान का युद्धा भ्यास जॉल्फिकार 1401 जिसमें इरान ने एक टापू पर हमला करके उस पर कबजा करने का ट्रिलर दिखाया है. इरान की फॉर्स नेवल शिप में से निकल कर एक टापू पर धाबा बोलती है, इसमें टैंक भी है, बक्तर बंद गाड़ियां भी हैं और इरान के कमांडों भी हैं. योक्रेन युद्ध के बीच इस वक्त इरान बहुत ज्यादा आक्रामक है, पोतिन का दोस्त इरान अब महसूस कर रहा है कि योक्रेन को बचाने के लिए नया मोर्चा पश्य मेश्या में खुल सकता है, क्योंकि यहां अमेरिका भी है, इसराइल भी है, साओधी अरब और इ इरान की है, इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज्यादा एक्टिव है, फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागरता जितना भी इलाका है, यहां इरान का खासा दबदबा रहता है, और यहां पर अक्सर आने वाले अमेरिका के समधरी बेड़े को भी इरान बहुत बड़ी चेतावनी दे रहा है, अब देखिए, इरान ने जो ड्रोन लॉच्च किये थे, उन्होंने कैसे हमला किया, पहला ड्रोन है, अबाभिल 3, जो रन्वे से टेक आफ करता है, वो पूरे स्ट्रेट ओफ हार्मूज पर नजर रखता है, यह इरान की ड्रोन पावर का बहुत भरोसे मन नेगाबान माना जाता है, दूसरा ड्रोन है, आरेश टू, जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है, वो नजदी की पहाड पर दुश्मन के एक अड्डे को टार्गेट करता है, जब अचूक निशाना लगता है, तो धमा का देखकर इरान के कमांडर एक दूसरे को बध यह एक नैबल शिप की डमी है, और इसी पर जाकर अबाविल टू बहुत ही सती खंबला करता है, तो इस तरह इरान ने अपने तमाम हथियार आजबाने शुरू कर दिया है, इरान की रणनीती शुरू से ही आकामक रही है, और इस ट्रेलर को रिलीज करके इरान ने बता दि क्योंकि पश्ची मेशिया में इरान अकेली पावर नहीं है, एक बद फिर देखिए, इरान का ड्रोन अबाविल टू किस ठेकाने को धमाके से तबाह कर देता है, रिपोर्ट के मताविक जिस टार्गेट को धमाके से उड़ाया गया, वो इस्राइल के एक वार्शिप की ही और इरान ने बताया है कि कैसे उसके ड्रोन एजरेल की फौज को लहुलुहान कर सकते हैं, इरान के ड्रोन बहुत खदरनाक है, ये पूरी दुनिया मान चुकी है, योक्रेन में इरान के शाहित 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है, योक्रेन के विजली घरों पर रूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले किये, और उनको एतना नुक्सान पहुचाया कि 50 प्रतिशत योक्रेन अंधेरे में ढूप गया, योक्रेन में इरान के ड्रोन ने ऐसा कहर मचाया है कि जैलन्सकी के सिस्टम का पुर्जा पुर्जा हिल गया है, कीव और खार्किव जैसे शहरों मे योक्रेन ने ऐसे हमले नहीं देखे थे, और फिर हर तरफ ब्लैक आउट हो गया, क्योंकि पुतिन ने जैलन्सकी की पावर ग्रिट को टार्गेट किया है, खेर सौन हारने के बाद से ही पुतिन के इरान वाले ड्रोन ने जो तबाही मचाई है, उसके आगे जैलन्सकी बस हो गए, शाहिद 136 वाकई बहुत खतरनाक ध्रोन है, जो अकेले हमला नहीं करता, बलकि एक साथ कई ध्रोन लॉंच किये जाते हैं, यह आत्मिभाती ध्रोन है, इन्हें इरान का कामिकाजे ध्रोन कहा जाता है, जो योक्रेन की पोजिशन को अट्रैक कर रहे हैं, देख जाये तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं, तो एक अलग मोर्चे पर अमारिका को सबक सिखाना चाहता है, और इसी लिए उसने अपनी ड्रोन वाली ताकत रोस को दी है, अब ड्रोन से अटाक होता है, तो आस्मान से तबाही बरस्ती है, यही वज़ा है कि योक्रेन के 50% पा तो इरान के टार्गेट पर कौन होगा, इरान कहां योक्रेन वाले हमलों को दोरा सकता है, और अगर ऐसा हमला हुआ, तो पश्ची मेशिया में कैसी बवंडर शुरू हो जाएगा, क्योंकि इरान के दुश्मनों की फ्यारिस्त बहुत लंबी है, लेकिन पश्ची मेशिया क जब इरान के शिराज शहर पर आतनकी हमला हुआ था, तब इरान के एक जनरल ने चार देशों को चेतावनी दी थी, तब इरान के इस खास मज्यद पर लाल जंडा लगाया गया था, सवाल उठने लगे कि अबागे क्या होगा, क्योंकि 2020 में ऐसे ही लाल जंडा इरान में त इन तीन सवालों के जवाब जानने के लिए एरान के रिवालोशनी गार्ड के कमांडर चंडल हुसैन सलामी की बात को बहुत बार से सुनिये का इरान के जनरल की छेतावनी चार देशों के लिए है, अमेरिका, इस्राइल, ब्रिटन और सवाल है कि क्या इरान सवालोशनी अरब या फिर इस्राइल पर हमला करेगा, अगर ऐसा हुआ तो पश्री मेशिया में एक बहुत बड़े युद्ध की शुरवात हो जाएगी, सव सवालोशनी अरब की फौज एसलायक है कि वो इरान का मुकाबला कर सके, अगर इरान ने अपने ड्रोन से सवालोशनी अरब पर हमला किया तो नतीज़ा क्या होगा, क्या युद्ध में सवालोशनी अरब इरान को ठकर दे पाएगा? इरान की सवा 5 लाग की फौज के सामने सवाधी अरब के पास 4 लाग 80,000 की सेना है, इरान के पास 500 फाइटर जेट है, जबकि सवाधी अरब के पास 880 फाइटर जेट है, इरान के पास 398 छोटे बड़े पानी के जहाज और फास्ट पोर्ट है, जबकि सवाधी अरब के पास पच्पन जहाजों की ही नेवी है इरान के पास 3700 टैंक है साओधी अरब के पास 1000 ही टैंक है लेकिन दोनों के बीट समंदर भी है जैसे दोनिया पर्शियन गल्फ या स्ट्रेट ओफ आर्बूस के नाम से जानती है ये वो कलियारा है जहां अक्सर इरान अमेरिका के बड़े बड़े जंगी जहाजों को भी डराने की कोशिश करता रहा है सौधी अरब की फार्ज और खास करोस की अरबोस इरान के मुकाबले बहुत ज्यादा आधुनिक है इरान इस वक भी 45 वर्ष पुराने फाइटर जेट इस्तिमाल कर रहा है जबकि सौधी अरब के पास लेटिस जनरेशन की फाइटर जेट है जो उसे लगातार अमेरिका से मिलते रहे है बाबजूद इसके सौधी अरब को लेकर अमेरिका का होसला भी डग मंगाया हुआ है इरान अपने इलाके में एक बड़ी पावर बन चुका है लेकिन इस बार अमेरिका इरान के डारेक्ट टार्गेट पर होगा कहना मुश्किल है ना ही ब्रिटन के अग्ड़ों पर इरान की नज़र टेड़ी होगी इरान इस वक्त इसराइल को लेकर काफी अक्टिव है और अपने ड्रोन के जरीए वो इजराल तक को रेंज में रखता है इन में अबाविल ड्रोन के कई वर्जन है और ये सूडान से लेकर इराक और यमन से लेकर सीरिया और लेबनन तक इस्तेमाल किये गए हैं अबाविल ड्रोन दुश्मन पर नजर रखने के लिए भी इस्तेमाल होता है और इससे दुश्मन के ठेकानों पर बंबारी भी की जा सकती है इरान पिछले तीन दश्कों से ऐसे ड्रोन तयार कर रहा है इन में अबाविल वन ड्रोन स्योसाइड हमला करता है इसमें 40 किलो तक 20 फोटक होता है और ये टार्गेट से खुद को टकरा कर उसे तबाह कर देता है अबाविल ड्रोन एक सर्विलन्स ड्रोन है जो दुश्मन पर निगाह रखता है और ये 30 किलो का वार हेट लेकर उड़ सकता है अबाविल 3 की रफतार 200 किलो मेटर प्रती घंटा है ये 100 किलो मेटर के दायरे में 5000 मीटर की उचाई तक अपरेट करता है ये रात में भी अपने टार्गेट पर हमला कर सकता है इस वक्त चर्चा में इरान की ड्रोन की फैक्टरी भी है जो इरान से बाहर तैयार हो रही है इरान अपने ड्रोन वाले पैर पसार रहा है और उसने ताजेकस्तान में ड्रोन का बवंडर शुरू कर दिया है पोतिन को इरान के ड्रोन से खजब की थाकत में ली है अब इरान इसी ड्रोन पावर के लिए सेंट्रल एशिया को अपना नया बेस बनाना चाहता है मई 2022 में ही इरान ने ताज़े किस्तान में ड्रोन पैटरी खोली जिसमें अब अबाविल ड्रोन बनाय जा रहे है अभी तक इरान की सोरंगों में ड्रोन का गोदाम देखाया क्या है लेकिन अब इरान इसका उत्पादन दूसरे देशों में कर रहा है इसके साफ औन मायने है कि इरान इस व Wellington डुनिया की सबसे बड़ी ड्रून पावर या कहें कि ड्रून- लीडर बन चुका है जिसके डून्स सस्ते हैं, असरदार हैं और युद्ध में खुद को साबित भी कर चुके हैं सबसे बड़ी बात है कि इस वक्त इरान योक्रेन युद्ध में रूस की बड़ी मदद कर रहा है और दुनिया की एक क्वेशन बताती है कि पश्ची मेश्या में अगर युद्ध हुआ तो यहां लगी आग में पूरी दुनिया चलने लगेगी बश्ची मेश्या में इस वक्त जुद्ध जैसे हालात बन चुके हैं और इसे देखते हुए इरान पहले ही अपने हत्यारों को योक्रेन में भी आजमा चुका है और अब वो इसके साथ सौदी अरब और इस्रेल को भी चैलेंज कर रहा है इरान ने तीन नए ड्रोन दिखाए है इस रिपोर्ट में इरान के ड्रोन का नया धमाका है इरान की ड्रोन पावर जिससे योक्रेन पूरी तरह हिल चुका है और अमेरिका के साथ नैटो भी दैशत में है अब उससे भी खतरनाग ड्रोन वाली थाकत का एक और ट्रेलर इरान ने समंदर में दिखाया है पहला ड्रोन है अबा बेल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है दूसरा ड्रोन है आरिश 2 जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है और दीसरा ड्रोन है अबा बेल 2 जो एक नेवल शिप से लॉंच किया जाता है तीनों ड्रोन लॉंच किया जाते हैं और फिर ये कहां हमला करते हैं वो आपको इस रिपोर्ट में आगे दिखाएंगे पहले इरान की फॉच की युद्धा भ्यास की नई तस्वीरे देखिए जो बश्शी मेश्या में एक नई सिहरन पैदा कर रही है ये है इरान का युद्धा भ्यास जॉल्फिकार 1401 जिसमें इरान ने एक टापू पर हमला करके उस पर कबजा करने का ट्रिलर दिखाया है इरान की फॉर्स नेवल शिप में से निकल कर एक टापू पर धाबा बोलती है इसमें टैंक भी है बक्तर बंद गाड़ियां भी है और इरान के कमांडों भी है योक्रेन युद्ध के बीच इस वक्त इरान बहुत ज्यादा आक्रामक है पोतिन का दोस्त इरान अब मैसूस कर रहा है कि योक्रेन को बचाने के लिए नया मोर्चा पश्य मेश्या में खुल सकता है क्योंकि यहां अमेरिका भी है इसराइल भी है साओधी अरब और इन सब का प्रतिद्वन्दी इरान भी है चोंकि पोतिन का ध्यान भटकाने के लिए अमेरिका एक नया वार फ्रंट तयार कर रहा है ऐसी आशंका इरान की है इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज़्यादा एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागरता जितना भी इलाका है यहां इरान का खासा दबदबा रहता है और यहां पर अक्सर आने वाले अमेरिका के समद्री बेडे को भी इरान बहुत बड़ी चेतावनी दे रहा ह अब देखिए इरान ने जो ड्रोन लॉंच किये थी उन्होंने कैसे हमला किया पहला ड्रोन है अब आभिल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है वो पूरे स्ट्रेट औफ हार मूज पर नज़र रखता है यह इरान की ड्रोन पावर का बहुत भरोसे मन नेगाबान माना जाता है जब अचूक निशाना लगता है तो धमा का देखकर इरान के कमांडर एक दूसरे को बधाई देते हैं अब देखिए तीसरा ड्रोन ये है अबाविल 2 जो एक नैबल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टार्गिट बनता है एक टापू और उसके करीब खड़ा द शुरू से ही आकामक्त रही है और इस ट्रेलर को रिलीज करके एरान ने बता दिया है कि पश्यमेशिया में उसको चैलेंज किया गया तो नतीजह बुरा होगा तो सवाल है कि आखिर इरान ये चैलेंज किसे कर रहा है अब इस रिपोर्ट में इरान के दुश्मनों के बारे में समझें क्योंकि पश्ची मेश्या में इरान अकेली पावर नहीं है एक पर फिर देखिए इरान का ड्रोन अबाविल टू किस ठेकाने को धमाके से तबाह कर देता है रिपोर्ट के मताबिक जिस टार्गेट को धमाके से उड़ाया गया वो एजरायल के एक वार्शिप की ही ढमी है और इरान ने बताया है कि कैसे उसके ड्रोन एजरेल की फौज को लहुलुहान कर सकते हैं इरान के ड्रोन बहुत ख़दरनाक है ये पूरी दुनिया मान चुकी है योक्रेन में इरान के शाहित 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है योक्रेन के बिचली घरों पर गूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले किया और उनको इतना नुक्सान पहुँचाया कि 50 प्रतिशत योक्रेन अंधेरे में दूप किया योक्रेन में ईरान के ड्रोन ने ऐसा कहर मचाया है कि जैलंस्की के सिस्टम का पुर्जा पुर्जा हिल गया है कीव और खारकिव जैसे शहरों में योक्रेन ने ऐसे हमले नहीं देखे थे और फिर हर तरफ ड्लैक आउट हो गया क्योंकि पुतिन ने जेलन्सकी की पावर ग्रिट को टार्गेट किया है खेर सौन हारने के बाद से ही पुतिन के एरान वाले ड्रोन ने जो तबाही मचाई है उसके आगे जेलन्सकी वेवस हो गए शाहिद 136 वाकई बहुत खतरना ध्रोन है जो अकेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई ध्रोन लॉंच किये जाते हैं यह आत्मधाती ध्रोन है इन्हें इरान का कामी काजे ध्रोन कहा जाता है जो योक्रेन की पोजिशन को अटैक कर रहे हैं देखा जाये तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमारिका को सबक सिखाना चाहता है और इसी लिए उसने अपनी ड्रोन वाली ताकत रोस को दी है अब ड्रोन से अटैक होता है तो आस्मान से तबाही बरसती है यही वज़ा है कि योक्रेन के 50% पावर स्टेशन पूरी तरह से खत्म हो गए और कड़कडाती ठंड के बीच एक करोड से जादा लोगों के सामने बिजली संकट खड़ा हो गया है ऐसे में सवाल है कि अगर पश्ची मेशिया में युद्ध हुआ तो इरान के टार्गेट पर कौन होगा इरान कहां योक्रेन वाले हमलों को दोरा सकता है और अगर ऐसा हमला हुआ तो पश्ची मेशिया में कैसी बवंड़ा शुरू हो जाएगा क्योंकि इरान के दुश्ची मेशिया के अंदर ही दो बड़े नाम है अमेरिका के अलाबा इरान के दो बड़े दुश्च्मन है पहला है सौधी अरभ और दूसरा है एसरा है ऐसा क्यों कहा जा रहा है इसे घौर से समझेगा अक्टूबर 2022 में जब इरान के शिराज शहर पर आतंकी हमला हुआ था तब इरान के एक जनरल ने चार देशों को चेतावनी दी थी तब इरान के इस खास मज्यद पर लाल जंडा लगाया गया था सवाल उठने लगे कि अबागे क्या होगा क्योंकि 2020 में ऐसे ही लाल जंडा इरान में तब लगाया गया था जब अमेरिका के हमले में जनरल सुलिमानी की मौत होई थी ऐसे में बड़े सवाल है कि इस पार इरान क्या बैगाम देना चाहता है इरान क्या अपने दुशमनों को जद्दकी चेतानी दे रहे है इरान के दुशमन कोन कोन है इन तीन सवालों के जवाब जनने के लिए एरान के रिवालोशनी गार्ड के कमانडर चंडल हुसैंड सलामी की बात को बहुत बाद से सुनीए گा इरान के जनरल की चेताउनी चार देशों के लिए है अगर ऐसा हुआ तो पश्री मेशिया में एक बहुत बड़े युद्ध की शुर्वात हो जाएगी सौधी अरब इरान के मुकाबले कैसी पावर है क्या सौधी अरब की फौज एसलायक है कि वो इरान का मुकाबला कर सके अगर इरान ने अपने ड्रोन से सौधी अरब पर हमला किया तो नतीजा क्या होगा क्या युद्ध में सौधी अरब इरान को ठकर दे पाएगा इरान की सवा 5 लाग की फौज के सामने सौधी अरब के पास 4 लाग 80,000 की सेना है इरान के पास 500 फाइटर जेट है जबकि सौधी अरब के पास 880 फाइटर जेट है इरान के पास 398 छोटे बड़े पानी के जहाज और फास्ट पोर्ट है जबकि साओधी अरब के पास 55 जहाजों की ही नेवी है इरान के पास 3700 टैंक हैं साओधी अरब के पास 1000 ही टैंक हैं लेकिन दोनों के भीट समंदर भी है जिसे दुनिया पर्शियन गल्फ या स्ट्रेट ओफ आर्बूस के नाम से जानती है ये वो कलियारा है जहां अकसर इरान अमेरिका के बड़े बड़े जंदी जहाजों को भी डराने की कोशिश करता रहा है साओधी अरब की फाउज और खास करोस की अरपोस इरान के मुकाबले बहुत ज्यादा आधुनिक है इरान इस वक्त भी 45 वर्ष पुराने फाइटर जेट इस्तिमाल कर रहा है जबकि साओधी अरब के पास लेटिस जनरेशन के फाइटर जेट है जो उसे लगातार अमेरिका से मिलते रहे है बाबजूद इसके साओधी अरब को लेकर अमेरिका का होसला भी डगमागाया हुआ है इरान अपने इलाके में एक बड़ी पावर बन चुका है लेकिन इस बार अमेरिका इरान के डारेक्ट टार्गेट पर होगा कहना मुश्किल है ना ही ब्रिटन के अग्डों पर इरान की नज़र टेड़ी होगी इरान इस वक्त इस्राइल को लेकर काफी अक्टिव है और अपने ड्रोन के जरिये वो इस्राइल तक को रेंज में रखता है इन में अबाबिल ड्रोन के कई वर्जन है और ये सूडान से लेकर इराक और यमन से लेकर सीरिया और लेबनन तक इस्तेमाल किये गए हैं अबाबिल ड्रोन दुश्मन पर नज़र रखने के लिए भी इस्तेमाल होता है और इससे दुश्मन के ठेकानों पर बंबारी भी की जा सकती है इरान पिछले तीन दश्कों से ऐसे द्रोन तयार कर रहा है इन में अबाविल वन ड्रोन स्योसाइड हमला करता है इसमें 40 किलो तक विस्फोटक होता है और ये टार्गेट से खुद को ठकरा कर उसे तबाह कर देता है अबाविल 2 एक सर्विलांस ड्रोन है जो दुश्मन पर निगाह रखता है और ये 30 किलो का वार हेट लेकर उड़ सकता है अबाविल 3 की रफ्तार 200 किलोमेटर प्रती घंटा है ये 100 किलोमेटर के दायरे में 5000 मीटर की उचाई तक अपरेट करता है ये रात में भी अपने टार्केट पर हमला कर सकता है इस स्वक्त चर्चा में इरान की ड्रोन की फैक्टरी भी है जो इरान से बाहर तैयार हो रही है इरान अपने ड्रोन वाले पैर पसार रहा है और उसने ताजेकस्तान में ड्रोन का बवंडर शुरू कर दिया है पोतिन को एरान के ड्रोन से घजब की थाकत में लिए अब इरान इसी ड्रोन पावर के लिए Central Asia को अपना नया बेस बनाना चाहता है मई 2022 में ही इरान में ताजेकस्तान में ड्रोन पैट्रेश खोले इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी drone power क्या कहें कि drone leader बन चुका है जिसके drone सस्ते हैं, असरदार हैं और युद में खुद को साबित भी कर चुके हैं सबसे बड़ी बात है कि इस वक्त इरान योक्रेन युद में रूस की बड़ी मदद कर रहा है और दुनिया की एक क्वेशन बताती है कि पश्ची मेश्या में अगर युद्ध हुआ तो यहां लगी आग में पूरी दुनिया जलने लगेगी पश्ची मेश्या में इस वक्त युद्ध जैसे हालात बन चुके हैं और इसे देखते हुए इरान पहले ही अपने हथ्यारों को यूकरेन में भी आजमा चुका है और अब वो इसके साथ सौधी अरब और इस्रेल को भी चैलेंज कर रहा है इरान ने तीन नए ड्रोन देखाए हैं इस रिपोर्ट में इरान के ड्रोन का नया धमाका है इरान की ड्रोन पावर जिससे यूकरेन पूरी तरह हिल चुका है और अमेरिका के साथ नैटो भी दैशत में है अब उससे भी खतरनाग ड्रोन वाली थाकत का एक और ट्रेलर इरान ने समंदर में दिखाया है पहला ड्रोन है अबाबेल 3 जो रनवे से टेक ओफ करता है दूसरा ड्रोन है आरिश 2 जो एक स्टैंट पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक ओफ करता है और दीसरा ड्रोन है अबाबेल 2 जो एक नेवल शिप से लॉँच किया जाता है तीनो ड्रोन व्लाउंच किया जाते हैं और फिर ये कहा हमला करते हैं वो आपको इस रिपोर्ट में आगे देखाएंगे पहले इरान की फॉच की जुद्धा भ्यास की नई तस्वीरे देखिए जो बश्य मेश्या में एक नई सेहरन पैदा कर रही है ये है इरान का युद्धा भ्यास जुल्फिकार 1401 जिसमें इरान ने एक टापू पर हमला करके उस पर कबजा करने का ट्रिलर देखाया है इरान की फोर्स नेवल शिप में से निकल कर एक टापू पर धाबा बोलती है इसमें टैंक भी है बक्तर बंद गाड़ियां भी है और इरान के कमान्जों भी है योक्रेन युद्ध के बीच इस वक्त इरान बहुत ज्यादा आक्रामक है पोतिन का दोस्त इरान अब मैसूस कर रहा है कि योक्रेन को बचाने के लिए नया मोर्चा पश्य मेश्या में खुल सकता है क्योंकि यहां अमेरिका भी है इसराइल भी है साओधी अरब और इन सब का प्रतिद्वन्दी इरान भी है चोंकि पोतिन का ध्यान भटकाने के लिए अमेरिका एक नया वार फ्रंट तयार कर रहा है ऐसी आशंका इरान की है इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज़्यादा एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागरता जितना भी इलाका है यहाँ इरान का खासा दबदबा रहता है और यहाँ पर अक्षर आने वाले अमेरिका के समद्री वेड़े को भी इरान बहुत बड़ी चेतावनी दे रहा है अब देखिए इरान ने जो ड्रोन लॉंच किये थी उन्होंने कैसे हमला किया पहला ड्रोन है अबाभिल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है वो पूरे स्ट्रेट ओफ हार्मूज पर नजर रखता है यह इरान की ड्रोन पावर का बहुत भरोसे मन नेगाबान माना जाता है दूसरा ड्रोन है आरेश टू जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है वो नजदी की पहाड पर दुश्मन के एक अड़्डे को टार्केट करता है जब अचूक निशाना लगता है तो धमा का देखकर इरान के कमांडर एक दूसरे को बधाई देते है अब देखिए तीसरा ड्रोन ये है अबाविल टू जो एक नेवल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टार्केट बनता है एक टापू और उसके करीब खड़ा दुश्मन का जहाज ये एक नेवल शिप की डमी है और इसी पर जाकर अबाविल टू बहुत ही सती खमला करता है तो इस तरह एरान ने अपने तमाम हथियार आजबाने शुरू कर दिया है इरान की रणनीती शुरू से ही आग कामक रही है और इस ट्रेलर को रिलीज करके इरान में बता दिया है कि पश्ची मेशिया में उसको चैलेंज किया गया तो नतीज़ा बुरा होगा तो सवाल है कि आखिर इरान ये चैलेंज किसे कर रहा है अब इस रिपोर्ट में इरान के दुश्पनों के बारे में समझे है क्योंकि पश्ची मेशिया में इरान अकेली पावर नहीं है एक बाद फिर देखिए इरान का ड्रोन अबाविल टू किस ठिकाने को धमाके से तबाह कर देता है रिपोर्ट के मताविक जिस टार्गेट को धमाके से उड़ाया गया वो इस्राइल के एक वार्शिप की ही डमी है और इरान ने बताया है कि कैसे उसके ड्रोन इस्राइल की फौज को लहुलुहान कर सकते हैं इरान के ड्रोन बहुत खदरनाक है ये पूरी दुनिया मान चुकी है योकरेन में इरान के शाहित 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है योकरेन के बिचली घरों पर बूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले किया और उनको एतना नुकसान पहुँचाया कि 50 प्रतिशत योकरेन अंधेरे में ढूप गया योकरेन में इरान के ड्रोन ने ऐसा कहर मचाया है कि जैलन्सकी के सिस्टम का पुर्जा पुर्जा हिल गया है कीव और खारकिव जैसे शहरों में योकरेन ने ऐसे हमले नहीं देखे थे और फिर हर तरफ ब्लैक आउट हो गया क्योंकि पुतिन ने जैलन्सकी की पावर ग्रिट को टार्गेट किया है खेर सौन हारने के बाद से ही पुतिन के इरान वाले ड्रोन ने जो तबाही मचाई है उसके आगे जैलन्सकी बेबस हो गए शाहिद 136 वाकई बहुत खतरना ध्रोन है जो अकेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई ध्रोन लॉंच किये जाते हैं यह आत्मधाती ध्रोन है इन्हें इरान का कामी काजे ध्रोन कहा जाता है जो योक्रेन की पोजिशन को अटैक कर रहे है देखा जाये तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमारिका को सबक सिखाना चाहता है और इसी लिए उसने अपनी ध्रोन वाली ताकत रोस को दी है अब ध्रोन से अटैक होता है तो आस्मान से तबाही बरसती है यही वज़ा है कि योक्रेन के 50% पावर स्टेशन पूरी तरह से खत्म हो गए और कड़कडाती ठंड के बीच एक करोड से जादा लोगों के सामने बिजली संकट खड़ा हो गया है ऐसे में सवाल है कि अगर पश्ची मेशिया में युद्ध हुआ तो इरान के टार्गेट पर कौन होगा इरान कहां योक्रेन वाले हमलों को दोरा सकता है और अगर ऐसा हमला हुआ तो पश्ची मेशिया में कैसे बवंड़ा शुरू हो जाएगा क्योंकि इरान के दुश्ची मेशिया के अंदर ही दो बड़े नाम है अमेरिका के अलाबा इरान के दो बड़े दुश्च्मन है पहला है सौधी अरग और दूसरा है एज्राग ऐसा क्यूं कहा जा रहा है इसे घौर से समझेगा अक्टूबर 2022 में जब इरान के शिराज शहर पर आतंकी हमला हुआ था तब इरान के एक जनरल ने चार देशों को चेतावनी दी थी तब इरान के इस खास मज्यद पर लाल जंडा लगाया गया था सवाल उठने लगे कि अबागे क्या होगा क्योंकि 2020 में ऐसे ही लाल जंडा इरान में तब लगाया गया था जब अमेरिका के हमले में जनरल सुलिमानी की मौत होई थी ऐसे में बड़े सवाल है कि इस पार इरान क्या बेगाम देना चाहता है इरान क्या अपने दुशमनों को जद्ध की चतावनी दे रहे इरान के दुशमन कौन-कौन है इन तीन सवालों के जब जब जनने के लिए इरान के रिज़ुने के लिएके कमांडर चंडल होसें सलामी की बात को बहुत बाद से सुनीगा इरान के जनरल की छेताउनी चार देशों के लिए हैं अमेरिका, इस्राइल, ब्रिटेन और सौधी अरब इन सभी को ये धमकी खुलम खुला दी गई है सवाल है कि क्या इरान सौधी अरब या फिर इस्राइल पर हमला करेगा अगर ऐसा हुआ तो पश्री मेशिया में एक बहुत बड़े युद्ध की शुर्वात हो जाएगी सौधी अरब इरान के मुकाबले कैसी पावर है क्या सौधी अरब की फौज एसलायक है कि वो इरान का मुकाबला कर सके अगर इरान ने अपने ड्रोन से सौधी अरब पर हमला किया तो नतीजा क्या होगा क्या युद्ध में सौधी अरब इरान को ठकर दे पाएगा इरान की सवा पांच लाग की फौज के सामने सौधी अरब के पास 4,80,000 की सेना है इरान के पास 500 फाइटर जेट है जबकि सौधी अरब के पास 880 फाइटर जेट है इरान के पास 398 छोटे बड़े पानी के जहाज और फास्ट पोर्ट है जबकि सौधी अरब के पास 55 जहाजों की ही नेवी है इरान के पास 3,700 टैंक हैं सौधी अरब के पास एक हजार ही टैंग है, लेकिन दोनों के भीट समंदर भी है. जिसे दुनिया पर्शियन गल्फ या स्ट्रेट ओफ हार्बूस के नाम से जानती है. ये वो कलियारा है जहां अकसर एरान अमेरिका के बड़े बड़े जंदी जहाजों को भी डराने की कोशिश करता रहा है. सौधी अरब की फाज और खास करोस की अरपोस एरान के मुकाबले बहुत ज्यादा आधुनिक है. इरान इस वक्त भी 45 वर्ष पुराने फाइटर जेट इस्दिमाल कर रहा है. जबकि सौधी अरब के पास लेटिस जनरेशन के फाइटर जेट हैं जो उसे लगातार अमेरिका से मिलते रहे हैं. बाबजूद इसके सौधी अरब को लेकर अमेरिका का होसला भी डगमागाया हुआ है. इरान अपने इलाके में एक बड़ी पावर बन चुका है. लेकिन इस बार अमेरिका इरान के डारेक्ट टार्गेट पर होगा. कहना मुश्किल है. ना ही ब्रिटन के अग्ड़ों पर इरान की नज़र टेड़ी होगी. इरान इस वक्त इसराइल को लेकर काफी अक्टिव है. और अपने ड्रोन के जरिये वो इसराइल तक को रेंज में रखता है. इन में अबाबिल ड्रोन के कई वर्जन है. और ये सूडान से लेकर इराक और यमन से लेकर सीरिया और लेबनन तक इस्तेमाल किये गए हैं. अबाबिल ड्रोन दुश्मन पर नज़र रखने के लिए भी इस्तेमाल होता है. और इससे दुश्मन के ठेकानों पर बंबारी भी की जा सकती है. इरान पिछले तीन दश्मों से ऐसे द्रोन तयार कर रहा है. इन में अबाबिल वन ड्रोन स्योसाइड हमला करता है. इसमें 40 किलो तक विस्फोटक होता है और ये टार्गेट से खुद को ठकरा कर उसे तबाह कर देता है. अबाबिल 2 एक सर्विलांस ड्रोन है जो दुश्मन पर निगाह रखता है और ये 30 किलो का वार हेट लेकर उड़ सकता है. अबाबिल 3 की रफ्तार 200 किलोमेटर प्रती घंटा है. ये 100 किलोमेटर के दायरे में 5000 मीटर की उचाई तक आपरेट करता है. ये रात में भी अपने टार्केट पर हमला कर सकता है. इस स्वक्त चर्चा में इरान की ड्रोन की फैक्टरी भी है जो इरान से बाहर तैयार हो रही है. इरान अपने ड्रोन वाले पैर पसार रहा है और उसने ताजेकस्तान में ड्रोन का बवंडर शुरू कर दिया है. मई 2022 में ही इरान ने ताजेकस्तान में ड्रोन फैटरी खोले जिसमें अब अबाविल ड्रोन बनाय जा रहे हैं। अभी तक इरान की सुरंगों में ड्रोन का गोदाम देखाया क्या है। लेकिन अब इरान इसका उत्पादन दूसरे देशों में कर रहा है। इसके साफ माइने है कि इरान इस वक्त दूनिया की सबसे बड़ी ड्रोन पावर क्या कहें कि ड्रोन लीडर बन चुका है। जिसके ड्रोन सस्ते हैं, असरदार हैं और युद में खुद को साबित भी कर चुके हैं। सबसे बड़ी बात है कि इस वक्त इरान इुक्रेन युद में रूस की बड़ी मदद कर रहा है। और दुनिया की एक क्वेशन बताती है कि पश्ची मेशा में अगर युद होआ, तो यहां लगी आग में पूरी दुनिया चलने लगेगी। बश्ची मेशा में इस वक्त जुद जैसे हालात बन चुके हैं। और इसे देखते हुए इरान पहले ही अपने हथियारों को युक्रेन में भी आजमा चुका है। और अब वो इसके साथ सौधी अरब और इसरेल को भी चैलेंज कर रहा है। इरान ने तीन नए ड्रोन देखाए हैं। इस रिपोर्ट में इरान के ड्रोन का नया धमाका है। इरान की ड्रोन फावर जिससे युक्रेन पूरी तरह हिल चुका है। और अमेरिका के साथ नैटो भी दैशत में है। अब उससे भी खतरनाग ड्रोन वाली थाकत का एक और ट्रेलर इरान ने समंदर में दिखाया है पहला ड्रोन है अबाबेल 3 जो रन्वे से टेक आफ करता है दूसरा ड्रोन है आरिश 2 जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है और दीसरा ड्रोन है अबाबेल 2 जो एक नेवल शिप से लाउंच किया जाता है तीनो ड्रोन लाउंच किया जाते हैं और फिर ये कहां हमला करते हैं वो आपको इस रिपोर्ट में आगे दिखाएंगे पहले इरान की फौज की युद्धा भ्यास की नई तस्वीरें देखिए जो बश्शी मेश्या में एक नई सहरन पैदा कर रही है ये है इरान का युद्धा भ्यास Zolfikar 1401 जिसमें इरान ने एक टापू पर हमला करके उस पर कबजा करने का ट्रिलर देखाया है इरान की फौर्स नेवल शिप में से निकल कर एक टापू पर धाबा बोलती है इसमें टैंक भी है बक्तर बंद गाड़ियां भी है और इरान के कमांजों भी है योक्रेन युद्ध के बीच इस वक्त इरान बहुत ज्यादा आक्रामक है पोतिन का दोस्त इरान अब मैसूस कर रहा है कि योक्रेन को बचाने के लिए नया मोर्चा पश्य मेश्या में खुल सकता है क्योंकि यहां अमेरिका भी है इसराइल भी है साओधी अरब और इन सब का प्रतिद्वन्दी इरान भी है च्योंकि पोतिन का ध्यान भटकाने के लिए अमेरिका एक नया वार फ्रंट तयार कर रहा है ऐसी आशंका इरान की है इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज़्यादा एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागरता जितना भी इलाका है यहाँ इरान का खासा दबदबा रहता है और यहाँ पर अक्सर आने वाले अमेरिका के समधरी वेड़े को भी इरान बहुत बड़ी चेतावनी दे रहा है अब देखिए इरान ने जो ड्रोन लॉंच किये थी उन्होंने कैसे हमला किया पहला ड्रोन है अब आभिल 3 जो रन्वे से टेक आफ करता है वो पूरे स्ट्रेट ओफ हार्मूज पर नजर रखता है यह इरान की ड्रोन पावर का बहुत भरोसे मन नेगाबान माना जाता है दूसरा ड्रोन है आरेश्टू जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है वो नजदी की पहाड पर दुश्मन के एक अड़े को टार्गेट करता है जब अचूप निशाना लगता है तो धमा का देखकर इरान के कमांदर एक दूसरे को बधाई देते हैं अब देखिए तीसरा ड्रोन ये है अबाविल टू जो एक नैवल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टार्गेट बनता है एक टापू और उसके करीब खड़ा दुश्मन का जहार ये एक नैवल शिप की डमी है और इसी पर जाकर अबाविल टू बहुत ही सठी खंबला करता है तो इस तरह इरान ने अपने तमाम हथियार आजबाने शुरू कर दिया है इरान की रणनीती शुरू से ही आक्रामक रही है और इस ट्रेलर को रिलीज करके इरान में बता दिया है कि पश्ची मेशिया में उसको चैलेंज किया गया तो नतीजा बुरा होगा तो सवाल है कि आखिर इरान ये चैलेंज किसे कर रहा है अब इस रिपोर्ट में इरान के दुश्मनों के बारे में समझे हैं क्योंकि पश्ची मेश्या में इरान अकेली पावर नहीं है एक बार फिर देखिए इरान का ड्रोन अबाविल 2 किस ठिकाने को धमाके से तबाह कर देता है रिपोर्ट के मताविक जिस ठार्गेट को धमाके से उड़ाया गया वो एजरायल के एक वार्शिप की ही डमी है और इरान ने बताया है कि कैसे उसके ड्रोन एजरायल की फौज को लहुलुहान कर सकते हैं इरान के ड्रोन बहुत खदरनाक है ये पूरी दुनिया माच चुकी है योकरेन में इरान के शाहित 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है योकरेन के बिजली घरों पर गूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले किया और उनको एतना नुकसान पहुचाया कि 50 प्रतिशत योकरेन अंधेरे में डूप गया योकरेन में इरान के ड्रोन ने ऐसा कहर मचाया है कि जैलन्सकी के सिस्टम का पुर्जा पुर्जा हिल गया है कीव और खारकिव जैसे शहरों में योकरेन ने ऐसे हमले नहीं देखे थे और फिर हर तरफ ब्लैक आउट हो गया क्योंकि पुतिन ने जैलन्सकी की पावर ग्रिट को टार्गेट किया है खेर सौन हारने के बाद से ही पुतिन के इरान वाले ड्रोन ने जो तबाही मचाई है उसके आगे जैलन्सकी बेबस हो गए शाहिद 136 वाक़ी बहुत खतरनाग ड्रोन है जो अकेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई ड्रोन लॉंच किये जाते हैं छे आत्मधाती ड्रोन है इन्हें इरान का कामी काजे ड्रोन कहा जाता है जो योकरेन की पोजिशन को अटेक कर रहे हैं देखा जाये तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमेरिका को सबक सिखाना चाहता है और इसी लिए उसने अपनी ड्रोन वाली ताकत रोस को दी है अब ड्रोन से अटैक होता है तो आस्मान से तबाही बरस्ती है यही वज़ा है कि योकरेन के 50% पावर स्टेशन पूरी तरह से खत्म हो गएं और कड़कडाती ठंड के बीच एक करोड से जादा लोगों के सामने बिजली संकट खड़ा हो गया है ऐसे में सवाल है कि अगर पश्ची मेशिया में युद्ध हुआ तो इरान के टार्गेट पर कौन होगा इरान कहां योकरेन वाले हमलों को दोरा सकता है और अगर ऐसा हमला हुआ तो पश्ची मेशिया में कैसी बवंड़ शुरू हो जाएगा क्योंकि इरान के दुश्मनों की फ्यारिस्ट बहुत लंबी है लेकिन पश्ची मेशिया के अंदर ही दो बड़े नाम है अमेरिका के अलाबा इरान के दो बड़े दुश्मन है पहला है सुधी अरब और दूसरा है एज्राइब ऐसा क्यों कहा जा रहा है इसे घौर से समझेगा अक्टूबर 2022 में जब इरान के शिराज शहर पर आतंकी हमला हुआ था तब इरान के एक जनरल ने चार देशों को चेतावनी दी थी तब इरान के इस खास मज्यद पर लाल जंडा लगाया गया था सवाल उठने लगे कि अब आगे क्या होगा क्योंकि 2020 में ऐसे ही लाल जंडा इरान में तब लगाया गया था जब अमेरिका के हमले में जनरल सुलिमानी की मौत होई थी, ऐसे में बड़े सवाल है कि इस बार एरान क्या पेगाम देना चाहता है? एरान क्या अपने दुश्मनों को युद्ध की चेताउनी दे रहा है? एरान के दुश्मन कौन कौन है? इन तीन सवालों के जवाब जानने के लिए एरान के रिवालोशनी गार्ड के कमांडर चंडल हुसंड सलामी की बात को बाहत बार से सुनी गर्ड़ूर। चार देशों के लिए हैं अमेरिका, इस्रायल, ब्रिटन और सौधी अरब इन सभी को ये धमकी खुलम खुला दी गई है। इरान की सवा पांच लाग की फौच के सामने सौधी अरब के पास चार लाग असी हजार की सीना है। इरान के पास पांच सो फाइटर जेट हैं जबकि सौधी अरब के पास आट सो असी फाइटर जेट हैं। इरान के पास 398 छोटे बड़े पानी के जहाज और फास्ट पोर्ट हैं जबकि सौधी अरब के पास 55 जहाजों की ही नेवी है। इरान के पास 3700 टैंक हैं, सौधी अरब के पास 1000 ही टैंक हैं लेकिन दोनों के भीट समंदर भी है। जिसे दुनिया पर्शियन गल्फ या स्ट्रेट ओफ हार्बूस के नाम से जानती है। अक्सर इरान अमेरिका के बड़े बड़े जंगी जहाजों को भी डराने की कोशिश करता रहा है। डारेक्ट टार्गेट पर होगा। कहना मुश्किल है। ना ही ब्रिटन के अध्रों पर इरान की नज़र ठेड़ी होगी। इरान इस वक्त इस्राइल को लेकर काफी अक्टिव है। और अपने ड्रोन के जरिये वह इस्राइल तक को रेंज में रखता है। इन में अबाबिल ठोन के कई वर्जन हैं। और ये सूडान से लेकर इराक और यमन से लेकर सीरिया और लेबनन तक इस्तेमाल किये गये। अबाबिल ठोन दुश्मन पर नजर रखने के लिए भी इस्तेमाल होता है। और इससे दुश्मन के ठेकानों पर बंबारी भी की जा सकती है। इरान पिछले तीन दश्कों से ऐसे ठोन तयार कर रहा है। टार्गेट से खुद को टकरा कर उसे तबाह कर देता है। अबाबिल ठो एक सर्विलंस ड्रून है जो दुश्मन पर निगाह रखता है और ये 30 किलो का वार हेट लेकर उड़ सकता है। अबाबिल 3 की रफतार 200 किलो मेटर प्रती घंटा है। ये 100 किलो मेटर के दाइरे में 5000 मीटर की उचाई तक अपरेट करता है। ये रात में भी अपने टार्गेट पर हमला कर सकता है। 2022 में ही इरान ने ताज़े किस्तान में ड्रोन फैटरी खोली। जिसमें अब अबाबिल ड्रोन बनाये जा रहे हैं। अब ही तक इरान की सुरंगों में ड्रोन का गोदाम देखाया क्या है। लेकिन अब इरान इसका उत्पादन दूसरे देशों में कर रहा है। इसके साफ्त मायने है कि इरान इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी ड्रून पावर या कहें कि ड्रून लीडर बन चुका है, जिसके ड्रून सस्ते हैं, असरदार हैं और युद में खुद को साबित भी कर चुके हैं सबसे बड़ी बात है कि इस वक्त इरान इंक जुद में रूस की बड़ी मदद कर रहा है, और दुनिया की इक वक्त पावर युद हो तो यहां लगी आग में पूरी दुनिया चलने लगेगी। बश्शी मेशा में इस वक्त युद्ध जैसे हालात बन चुके हैं और इसे देखते हुए इरान पहले ही अपने हत्यारों को योकरेन में भी आजमा चुका है और अब वो इसके साथ सौधी अरब और इसरेल को भी चैलेंज कर रहा है इरान ने तीन नए ड्रोन देखाए हैं इस रिपोर्ट में इरान के ड्रोन का नया धमाका है इरान की ड्रोन पावर जिससे योकरेन पूरी तरह हिल चुका है और अमेरिका के साथ नैटो भी दैशत में है अब उससे भी खतरनाग ड्रोन वाली थाकत का एक और ट्रेलर इरान ने समंदर में दिखाया है पहला ड्रोन है अबाबेल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है दूसरा ड्रोन है आरिश 2 जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है और दीसरा ड्रोन है अबाबेल 2 जो एक नेवल शिप से लॉंच किया जाता है तीनों ड्रोन व्लाउंच किया जाते हैं और फिर ये कहां हमला करते हैं वो आपको इस रिपोर्ट में आगे दिखाएंगे पहले इरान की फॉँच की युद्धा भ्यास की नई तस्वीरे देखिए जो बश्य मेश्या में एक नई सिहरन पैदा कर रही है ये है इरान का युद्धा भ्यास जॉल्फिकार 1401 जिसमें इरान ने एक टापू पर हमला करके उस पर कबजा करने का ट्रिलर दिखाया है इरान की फोर्स नेवल शिप में से निकल कर एक टापू पर धाबा बोलती है इसमें टैंक भी है बकतर बंद गाड़ियां भी है और इरान के कमांडों भी है योक्रेन युद्ध के बीच इस वक्त इरान बहुत ज्यादा आक्रामक है पोतिन का दोस्त इरान अब महसूस कर रहा है कि योक्रेन को बचाने के लिए नया मोर्चा पश्य मेश्या में खुल सकता है क्योंकि यहां अमेरिका भी है इसराइल भी है साओधी अरब और इन सब का प्रतिद्वन्दी इरान भी है चोंकि पोतिन का ध्यान भटकाने के लिए अमेरिका एक नया वार फ्रंट तयार कर रहा है ऐसी आशंका इरान की है इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज्याद एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागरतर जितना भी इलाका है यहां इरान का खासा दबदबा रहता है और यहां पर अक्सर आने बाले अमेरिका के समद्री बेडे को भी इरान बहुत बड़ी चेतावनी दे रहा है अब देखिए इरान ने जो ड्रोन लाँज किये थी उन्होंने कैसे हमला किया पहला ड्रोन है अबाभिल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है वो पूरे स्ट्रेट औफ हार्मूस पर नजर रखता है ये इरान की ड्रोन पावर का बहुत भरोसे मन नेगाबान माना जाता है दूसरा ड्रोन है आरेश टू जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है वो नजदी की पहाड़ पर दुश्मन के एक अड़्डे को टार्गेट करता है जब अचूप निशाना लगता है तो धमा का देखकर इरान के कमांडर एक दूसरे को बधाई देते है अब देखिए तीसरा ड्रोन ये है अबाविल टू जो एक नेवल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टार्गेट बनता है एक टापू और उसके करीब खड़ा दुश्मन का जहाज ये एक नेवल शिप की डमी है और इसी पर जाकर अबाविल टू बहुत ही सथी खमला करता है तो इस तरह इरान ने अपने तमाम हथियार आजबाने शुरू कर दिया है इरान की रननीती शुरू से ही आग कामक रही है और इस ट्रेलर को रिलीज करके इरान ने बता दिया है कि पश्ची मेश्या में उसको चैलेंज किया गया तो नतीजा बुरा होगा तो सवाल है कि आखिर इरान ये चैलेंज किसे कर रहा है अब इस रिपोर्ट में इरान के दुश्मनों के बारे में समझे है क्योंकि पश्ची मेश्या में इरान अकेली पावर नहीं है एक बाद फिर देखिए इरान का ड्रोन अबाविल टू किस ठेकाने को धमाके से तबाह कर देता है रिपोर्ट के मताविक जिस टार्गेट को धमाके से उड़ाया गया वो इस्राइल के एक वार्शिप की ही ढमी है और इरान ने बताया है कि कैसे उसके ड्रोन इस्राइल की फौज को लहुलुहान कर सकते हैं इरान के ड्रोन बहुत खदरनाक है यह पूरी दुनिया मान चुकी है योक्रेन में इरान के शाहित 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है योक्रेन के विजली घरों पर भूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले किया और उनको एतना नुकसान पहुचाया कि 50% योक्रेन अंधेरे में ढूप गया योक्रेन में इरान के ड्रोन ने ऐसा कहर मचाया है कि जैलन्सकी के सिस्टम का पुर्जा पुर्जा हिल गया है कीव और खार्किव जैसे शहरों में योक्रेन ने ऐसे हमले नहीं देखे थे और फिर हर तरफ ब्लैक आउट हो गया क्योंकि पुतिन ने जेलन्सकी की पावर ग्रिट को टार्गेट किया है खेर सौन हारने के बाद से ही पुतिन के एरान वाले ड्रोन ने जो तबाही मचाई है उसके आगे जेलन्सकी वेवस हो गए शाहिद 136 वाकई बहुत खतरनाक ड्रोन है जो अकेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई ड्रोन लॉंच किये जाते हैं यह आत्मधाती ड्रोन है इन्हें इरान का कामी काजे ड्रोन कहा जाता है जो योक्रेन की पोजिशन को अटैक कर रहे हैं देखा जाये तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमारिका को सबक सिखाना चाहता है और इसी लिए उसने अपनी ड्रोन वाली ताकत रोस को दी है अब ड्रोन से अटैक होता है तो आस्मान से तबाही बरस्ती है यही वज़ा है कि योक्रेन के 50% पावर स्टेशन पूरी तरह से खत्म हो गए और कड़कडाती ठंड के बीच एक करोड से जादा लोगों के सामने बिजली संकट खड़ा हो गया है ऐसे में सवाल है कि अगर पश्ची मेशिया में युद्ध हुआ तो इरान के टार्गेट पर कौन होगा इरान कहां योक्रेन वाले हमलों को दोरा सकता है और अगर ऐसा हमला हुआ तो पश्ची मेशिया में कैसी बवंड़ा शुरू हो जाएगा क्योंकि इरान के दुश्ची मेशिया के अंदर ही दो बड़े नाम है अमेरिका के अलाबा इरान के दो बड़े दुश्च्मन है पहला है सौधी अरभ और दूसरा है एज्राइब ऐसा क्यों कहा जा रहा है इसे घौर से समझेगा अक्टूबर 2022 में जब इरान के शिराज शहर पर आतनकी हमला हुआ था तब इरान के एक जनरल ने चार देशों को चेतावनी दी थी तब इरान के इस खास मज्यद पर लाल जंडा लगाया गया था सवाल उठने लगे कि अबागे क्या होगा क्योंकि 2020 में ऐसे ही लाल जंडा इरान में तब लगाया गया था जब अमेरिका के हमले में जनरल सुलिमानी की मौत होई थी ऐसे में बड़े सवाल हैं कि इस पार इरान क्या बैगाम देना चाहता है इरान क्या अपने दुशमनों को जद्दकी चेताओनी दे रहे है इरान के दुशमन कौन कौन है इन तीन सवालों के जब जानने के लिए एरान के रिवालोशनी गार्ड के कमांडर चंडल हुसेन सलामी की बात को बहुत बाद से सुनीगा इरान के जनरल की छेताउनी चार देशों के लिए हैं अमेरिका, इस्राइल, ब्रिटन और सौधी अरब इन सभी को ये धमकी खुलम खुला दी गई है सवाल है कि क्या इरान सौधी अरब या फिर इस्राइल पर हमला करेगा अगर ऐसा हुआ तो पश्री मेशिया में एक बहुत बड़े युद्ध की शुरुवात हो जाएगी सौधी अरब इरान के मुकाबले कैसी पावर है क्या सौधी अरब की फौज एसलायक है कि वो इरान का मुकाबला कर सके अगर इरान ने अपने ड्रोन से सौधी अरब पर हमला किया तो नतीजा क्या होगा क्या युद्ध में सौधी अरब इरान को ठकर दे पाएगा इरान की सवा पांच लाग की फौज के सामने सौधी अरब के पास 4,80,000 की सेना है इरान के पास 500 फाइटर जेट है जबकि सौधी अरब के पास 880 फाइटर जेट है इरान के पास 398 छोटे बड़े पानी के जहाज और फास्ट पोर्ट है जबकि सौधी अरब के पास 55 जहाजों की ही नेवी है इरान के पास 3,700 टैंक हैं सौधी अरब के पास 1000 ही टैंग है लेकिन दोनों के भीट समंदर भी है जिसे दोनिया पर्शियन गल्फ या स्ट्रेट ओफ आर्बूस के नाम से जानती है ये वो कलियारा है जहां अक्सर इरान अमेरिका के बड़े बड़े जंगी जहाजों को भी डराने की कोशिश करता रहा है सौधी अरब की फार्ज और खास कर उसकी अरपोस इरान के मुकाबले बहुत ज्यादा आधुनिक है इरान इस वक्त भी 45 वर्ष पुराने फाइटर जेट इस्तिमाल कर रहा है जबकि सौधी अरब के पास लेटिस जनरेशन के फाइटर जेट है जो उसे लगातार अमेरिका से मिलते रहे है बाबजूद इसके सौधी अरब को लेकर अमेरिका का होसला भी डगमागाया हुआ है इरान अपने इलाके में एक बड़ी पावर बन चुका है लेकिन इस बार अमेरिका इरान के डारेक्ट टार्गेट पर होगा कहना मुश्किल है ना ही ब्रिटन के अग्डों पर इरान की नज़र टेड़ी होगी इरान इस वक्त इसराइल को लेकर काफी अक्टिव है और अपने ड्रोन के जरिये वो इसराइल तक को रेंज में रखता है इन में अबाबल ड्रोन के कई वर्जन है और ये सूडान से लेकर एराक और यमन से लेकर सीरिया और लेबनन तक इस्तेमाल किये गए हैं अबाबल ड्रोन दुश्मन पर नज़र रखने के लिए भी इस्तेमाल होता है और इससे दुश्मन के ठेकानों पर बंबारी भी की जा सकती है इरान पिछले तीन दश्कूं से ऐसे द्रोन तयार कर रहा है। इन में अबाविल वन ड्रोन स्योसाइड हमला करता है। इसमें 40 किलो तक विसफोटक होता है और ये टारगेट से खुद को ठकरा कर उसे तबाह कर देता है। अबाविल 2 एक सर्विलांस ड्रोन है जो दुश्मन पर निगाह रखता है और ये 30 किलो का वार हेट लेकर उड़ सकता है। अबाविल 3 की रफ्तार 200 किलोमेटर प्रती घंटा है। ये 100 किलोमेटर के दायरे में 5000 मीटर की उचाई तक अपरेट करता है। ये रात में भी अपने टार्गेट पर हमला कर सकता है। इस वक्त चर्चा में इरान की ड्रोन की फैक्टरी भी है जो इरान से बाहर तैयार हो रही है। इरान अपने ड्रोन वाले पैर पसार रहा है और उसने ताजेकस्तान में ड्रोन का बवंडर शुरू कर दिया है। पोतिन को इरान के ड्रोन से खजब की थाकत में ली है। अब इरान इसी ड्रून पावर के लिए सेंट्रल एशिया को अपना नया बेस बनाना चाहता है। मई 2022 में ही इरान ने ताजे किस्तान में ड्रून पैटरी खोली, जिसमें अब अबाविल ड्रून बनाय जा रहे हैं। अब ही ताकually इरान की सुरंगों में ड्रून का गोदाम देखाया क्या है। लेकिन अब एरान इसका हुत्पादण दूसरे देशों में कर रहा है। इसके साफ़ माइन है कि इरान इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी ड्रून पावर क्या कहें कि ड्रून लीडर बन चुका है, जिसके ड्रून सस्ते हैं, असरदार हैं और युद में खुद को साबित भी कर चुके हैं सबसे बड़ी बात है कि इस वक्त इरान इक उक्रेन युद में रूस की बड़ी मदद कर रहा है और दुनिया की एक व्ट्रून बताती है कि पस्ची मेशया में अगर युद हुआ, तो यहां लगी आग में पूरी दुनिया जलने लगेगी बश्शी मेशा में इस वक्त जुर्द जैसे हालात बन चुके हैं और इसे देखते हुए इरान पहले ही अपने हत्यारों को योकरेन में भी आजमा चुका है और अब वो इसके साथ सौधी अरब और इसरेल को भी चैलेंज कर रहा है इरान ने तीन नए ड्रोन दिखाए है इस रिपोर्ट में इरान के ड्रोन का नया धमाका है इरान की ड्रोन पावर जिससे योकरेन पूरी तरह हिल चुका है और अमेरिका के साथ नैटोपी दैशत में है अब उससे भी खतरनाग ड्रोन वाली थाकत का एक और ट्रेलर इरान ने समंदर में दिखाया है पहला ड्रोन है अबा बेल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है दूसरा ड्रोन है आरिश 2 जो एक स्टैंट पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है और दीसरा ड्रोन है अबा बेल 2 जो एक नेवल शिप से लॉंच किया जाता है तीनो ड्रोन व्लाउंच किया जाते हैं और फिर ये कहां हमला करते हैं वो आपको इस रिपोर्ट में आगे दिखाएंगे पहले इरान की फौच के युद्धा भ्यास की नई तस्वीरें देखिए जो बश्य मेश्या में एक नई सेहरन पैदा कर रही है ये है इरान का युद्धा भ्यास जौफिकार 1401 जिसमें इरान ने एक टापू पर हमला करके उस पर कबजा करने का ट्रिलर दिखाया है इरान की फोर्स नेवल शिप में से निकल कर एक टापू पर धाबा बोलती है इसमें टैंक भी है बक्तर बंद गाड़ियां भी है और इरान के कमान्जों भी है योक्रेन युद्ध के बीच इस वक्त इरान बहुत ज्यादा आक्रामक है पोतिन का दोस्त इरान अब मैसूस कर रहा है कि योक्रेन को बचाने के लिए नया मोर्चा पश्य मेश्या में खुल सकता है क्योंकि यहां अमेरिका भी है, इस्राइल भी है, साउधी अरब और इन सब का प्रतिद्वन्दी इरान भी है चोंकि पोतिन का ध्यान भटकाने के लिए अमेरिका एक नया वार फ्रंट तयार कर रहा है ऐसी आशंका इरान की है इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज़्यादा एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागरता जितना भी इलाका है यहां इरान का खासा दबदबा रहता है और यहां पर अक्सर आने बाले अमेरिका के समधरी बेड़े को भी इरान बहुत बड़ी चेतावनी दे रहा है अब देखिए इरान ने जो ड्रोन लॉंच किये थे उन्होंने कैसे हमला किया पहला ड्रोन है अबाभिल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है वो पूरे स्ट्रेट ओफ हार्मूज पर नजर रखता है यह इरान की ड्रोन पावर का बहुत भरोसे मन देगाबान माना जाता है दूसरा ड्रोन है आरेश्टू जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है वो नजदी की पहाड़ पर दुश्मन के एक अड़े को टार्केट करता है जब अचूक निशाना लगता है तो धमा का देखकर इरान के कमांडर एक दूसरे को बधाई देते है अब देखिए तीसरा ड्रोन ये है अबाबिल टू जो एक नैबल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टार्केट बनता है एक टापू और उसके करीब खड़ा दुश्मन का जहार ये एक नैबल शिप के डमी है और इसी पर जाकर अबाबिल टू बहुत ही सती खमला करता है तो इस तरह इरान ने अपने तमाम हथियार आजबाने शुरू कर दिया है इरान की रणनीदी शुरू से ही आकामक रही है और इस ट्रेलर को रिलीज करके इरान ने बता दिया है कि पश्ची मेशिया में उसको चैलेंज किया गया तो नतीजा बुरा होगा तो सवाल है कि आखिर इरान ये चैलेंज किसे कर रहा है अब इस रिपोर्ट में इरान के दुश्मनों के बारे में समझे क्योंकि पश्ची मेशिया में एरान अकेली पावर नहीं है एक पर फिर देखिए एरान का ड्रोन अबाविल 2 किस ठेकाने को धमाके से तबाह कर देता है रिपोर्ट के मताबिक जिस टार्गेट को धमाके से उड़ाया गया वो एजरेल के एक वार्शिप की ही ढमी है और एरान ने बताया है कि कैसे उसके ड्रोन एजरेल की फौज को लहुलुहान कर सकते हैं एरान के ड्रोन बहुत खदरनाक है ये पूरी दुनिया मान चुकी है योक्रेन में एरान के शाहित 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है योक्रेन के विजली घरों पर वूस ने एरान के ड्रोन से ही हमले किये और उनको एतना नुक्सान पहुँचाया कि 50% योक्रेन अंधेरे में ढूप गया योक्रेन में एरान के ड्रोन ने ऐसा कहर मचाया है कि जैलनसकी के सिस्टम का पुर्झा पुर्झा हिल गया है कीव और खारकिव जैसे शहरों में योक्रेन ने ऐसे हमले नएी देखे थे और फिर हर तरफ ब्लैक आउट हो गया क्योंकि पुतिन ने जेलन्सकी की पावर ग्रिट को टार्गेट किया है खेर सौन हारने के बाद से ही पुतिन के इरान वाले ड्रोन ने जो तबाही मचाई है उसके आगे जेलन्सकी वेबस हो गए शाहिद 136 वाकई बहुत खतरनाग ध्रोन है जो अकेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई ध्रोन लॉंच किये जाते हैं यह आत्मधाती ध्रोन है इन्हें इरान का कामी काजे ध्रोन कहा जाता है जो योक्रेन की पोजिशन को अटैक कर रहे हैं देखा जाये तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमारिका को सबक सिखाना चाहता है और इसी लिए उसने अपनी ड्रोन वाली ताकत रोस को दी है अब ड्रोन से अटैक होता है तो आस्मान से तबाही बरसती है यही वज़ा है कि योक्रेन के 50% पावर स्टेशन पूरी तरह से खत्म हो गए और कड़कडाती ठंड के बीच एक करोड से जादा लोगों के सामने बिजली संकट खड़ा हो गया है ऐसे में सवाल है कि अगर पश्ची मेशिया में युद्ध हुआ तो इरान के टार्गेट पर कौन होगा इरान कहां योक्रेन वाले हमलों को दोरा सकता है और अगर ऐसा हमला हुआ तो पश्ची मेशिया में कैसे बवंड़ा शुरू हो जाएगा क्योंकि इरान के दुश्ची मेशिया के अंदर ही दो बड़े नाम है अमेरिका के अलाबा इरान के दो बड़े दुश्च्मन है पहला है सौधी अरग और दूसरा है एज्राइब ऐसा क्यूं कहा जा रहा है इसे घौर से समझेगा अक्टूबर 2022 में जब इरान के शिराज शहर पर आतंकी हमला हुआ था तब इरान के एक जनरल ने चार देशों को चेतावनी दी थी तब इरान के इस खास मज्यद पर लाल जंडा लगाया गया था सवाल उठने लगे कि अबागे क्या होगा क्योंकि 2020 में ऐसे ही लाल जंडा इरान में तब लगाया गया था जब अमेरिका के हमले में जनरल सुलिमानी की मौत होई थी ऐसे में बड़े सवाल है कि इस पार इरान क्या बैगाम देना चाहता है इरान क्या अपने दोश्मनों को जद्धकी चेतानी दे रहे इरान के दोश्मन कौन कौन है इन तीन सवालों के जवाब जानने के लिए औरी गार्ड के कमांडर चंडल حसैन सलमी की बात को बहुत बहुत से सुनीए गा एरान के जनरल की चेतावनी चार देशों के लिए है अमेरिका, इस्राइल, ब्रिटन और सौदी अरब इन सभी को ये धमकी खुलम खुला दी गई है सबाल है कि क्या इरान सौदी अरब या फिर एजराइल पर हमला करेगा अगर ऐसा हुआ तो पश्री मेशिया में एक बहुत बड़े युद्ध की शुरुवात हो जाएगी सौदी अरब इरान के मुकाबले कैसी पावर है क्या सौदी अरब की फौज एसलायक है कि वो इरान का मुकाबला कर सके अगर इरान ने अपने ड्रोन से सौदी अरब पर हमला किया तो नतीज़ा क्या होगा क्या युद्ध में सौदी अरब इरान को ठकर दे पाएगा इरान की सवा 5 लाग की फौज के सामने सौदी अरब के पास 4 लाग 80,000 की सेना है इरान के पास 500 फाइटर जेट है जबकि सौदी अरब के पास 880 फाइटर जेट है इरान के पास 398 छोटे बड़े पानी के जहाज और फास्ट पोर्ट है जबकि सौधी अरब के पास 55 जहाजों की ही नेवी है इरान के पास 3700 टैंक है सौधी अरब के पास 1000 ही टैंक है लेकिन दोनों के भीट समंदर भी है जिसे दुनिया पर्शियन गल्फ या स्ट्रेट ओफ आर्बूस के नाम से जानती है ये वो कलियारा है जहां अकसर इरान अमेरिका के बड़े बड़े जंदी जहाजों को भी डराने की कोशिश करता रहा है सौधी अरब की फाज और खास करोस की अरपोस इरान के मुकाबले बहुत ज्यादा आधुनिक है इरान इस वक्त भी 45 वर्ष पुराने फाइटर जेट इस्तिमाल कर रहा है जबकि सौधी अरब के पास लेटिस जनरेशन के फाइटर जेट है जो उसे लगातार अमेरिका से मिलते रहे है बाबजूद इसके सौधी अरब को लेकर अमेरिका का होसला भी डगमागाया हुआ है इरान अपने इलाके में एक बड़ी पावर बन चुका है लेकिन इस बार अमेरिका इरान के डारेक्ट टार्गेट पर होगा कहना मुश्किल है ना ही ब्रिटन के अग्ड़ों पर इरान की नज़र टेड़ी होगी इरान इस वक्त इसराइल को लेकर काफी अक्टिव है और अपने ड्रोन के जरिये वो इसराइल तक को रेंज में रखता है इन में अबाबिल ड्रोन के कई वर्जन है और ये सूडान से लेकर इराक और यमन से लेकर सीरिया और लबनन तक इस्तेमाल किये गए हैं अबाबिल ड्रोन दुश्मन पर नज़र रखने के लिए भी इस्तेमाल होता है और इससे दुश्मन के ठेकानों पर बंबारी भी की जा सकती है इरान पिछले तीन दश्कों से ऐसे द्रोन तयार कर रहा है इन में अबाविल वन ड्रोन स्योसाइड हमला करता है इसमें 40 किलो तक विस्फोटक होता है और ये टार्गेट से खुद को ठकरा कर उसे तबाह कर देता है अबाविल 2 एक सर्विलंस ड्रोन है जो दुश्मन पर निगाह रखता है और ये 30 किलो का वार हेट लेकर उड़ सकता है अबाविल 3 की रफ्तार 200 किलोमेटर प्रती घंटा है ये 100 किलोमेटर के दायरे में 5000 मीटर की उचाई तक आपरेट करता है ये रात में भी अपने टार्केट पर हमला कर सकता है इस स्वक्त चर्चा में इरान की ड्रोन की फैक्टरी भी है जो इरान से बाहर तैयार हो रही है इरान अपने ड्रोन वाले पैर पसार रहा है और उसने ताजेकस्तान में ड्रोन का बवंडर शुरू कर दिया है पोतिन को इरान के ड्रोन से घजब की थाकत में ली है अब इरान इसी ड्रोन पावर के लिए सेंट्रल एशिया को अपना नया बेस बनाना चाहता है मई 2,022 में ही इरान ने ताजेकस्तान में ड्रोन पैक्टरी खोली जिसमें अब अबाविल ड्रोन बनाए जा रहे हैं अभी तक इरान की सुरंगों में ड्रोन का गोदाम देखाया क्या है लेकिन अब इरान इसका उत्पादन दूसरे देशों में कर रहा है इसके साफ माइने है कि इरान इस वक्ड दोनिया की सबसे बड़ी ड्रोन पावर क्या कहें कि ड्रोन लीडर बन चुका है जिसके ड्रोन सस्ते हैं, असरदार हैं और युद में खुद को साबित भी कर चुके हैं सबसे बड़ी बात है कि इस वक्ड इरान इक उक्रेन युद में रूस की बड़ी मदद कर रहा है और दुनिया की एक क्वेशन बताती है कि पश्ची मेशया में अगर युद हुआ तो यहां लगी आग में पूरी दुनिया जलने लगेगी पश्ची मेशया में इस वक्ड युद जैसे हालात बन चुके हैं और इसे देखते हुए इरान पहले ही अपने हथ्यारों को युक्रेन में भी आजमा चुका है और अब वो इसके साथ सौदी अरब और इस्रेल को भी चैलेंज कर रहा है इरान ने तीन नए ड्रोन देखाए हैं इस रिपोर्ट में इरान के ड्रोन का नया धमाका है इरान की ड्रोन पावर जिससे युक्रेन पूरी तरह हिल चुका है और अमेरिका के साथ नैटो भी दैशत में है अब उससे भी खतरनाग ड्रोन वाली थाकत का एक और ट्रेलर इरान ने समंदर में दिखाया है पहला ड्रोन है अबाबेल 3 जो रन्वे से टेक ओफ करता है दूसरा ड्रोन है आरिश 2 जो एक स्टैंट पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक ओफ करता है और दीसरा ड्रोन है अबाबेल 2 जो एक नेवल शिप से लाउंच किया जाता है तीनो ड्रोन व्लाउंच किया जाते हैं और फिर ये कहा हमला करते हैं वो आपको इस रिपोर्ट में आगे देखाएंगे पहले इरान की फौच की जुद्धा भ्यास की नई तस्वीरे देखिए जो बश्य मेश्या में एक नई सेहरन पैदा कर रही है ये है इरान का युद्धा भ्यास जुल्फिकार 1401 जिसमें इरान ने एक टापू पर हमला करके उस पर कबजा करने का ट्रिलर देखाया है इरान की फोर्स नेवल शिप में से निकल कर एक टापू पर धाबा बोलती है इसमें टैंक भी है बक्तर बंद गाड़ियां भी है और इरान के कमांजों भी है योक्रेन युद्ध के बीच इस वक्त इरान बहुत ज्यादा आक्रामक है पोतिन का दोस्त इरान अब मैसूस कर रहा है कि योक्रेन को बचाने के लिए नया मोर्चा पश्य मेश्या में खुल सकता है क्योंकि यहां अमेरिका भी है इसराइल भी है साओधी अरब और इन सब का प्रतिद्वन्दी इरान भी है चोंकि पोतिन का ध्यान भटकाने के लिए अमेरिका एक नया वार फ्रंट तयार कर रहा है ऐसी आशंका इरान की है इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज़्याद एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागरत जितना भी इलाका है यहाँ इरान का खासा दबदबा रहता है और यहाँ पर अक्सर आने वाले अमेरिका के समद्री वेड़े को भी इरान बहुत बड़ी चेतावनी दे रहा है अब देखिए इरान ने जो ड्रोन लॉंच किये थी उन्होंने कैसे हमला किया पहला ड्रोन है अब आभिल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है वो पूरे स्ट्रेट ओफ हार्मूज पर नजर रखता है यह इरान की ड्रोन पावर का बहुत भरोसे मन देगाबान माना जाता है दूसरा ड्रोन है आरिश टू जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है वो नजदी की पहाड पर दुश्मन के एक अड़्डे को टार्केट करता है जब अचूक निशाना लगता है तो धमा का देखकर इरान के कमांडर एक दूसरे को बधाई देते है अब देखिए तीसरा ड्रोन ये है अबाविल टू जो एक नैवल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टार्केट बनता है एक टापू और उसके करीब खड़ा दुश्मन का जहाज ये एक नैवल शिप की डमी है और इसी पर जाकर अबाविल टू बहुत ही सती खमला करता है तो इस तरह एरान ने अपने तमाम हथियार आजबाने शुरू कर दिया है इरान की रननीती शुरू से ही आग कामक रही है और इस ट्रेलर को रिलीज करके इरान में बता दिया है कि पश्ची मेशिया में उसको चैलेंज किया गया तो नतीजा बुरा होगा तो सवाल है कि आखिर इरान ये चैलेंज किसे कर रहा है अब इस रिपोर्ट में इरान के दुश्पनों के बारे में समझे है क्योंकि पश्ची मेशिया में इरान अकेली पावर नहीं है एक बाद फिर देखिए इरान का ड्रोन अबाबिल टू किस ठिकाने को धमाके से तबाह कर देता है रिपोर्ट के मताबिक जिस टार्गेट को धमाके से उड़ाया गया वो इस्राइल के एक वार्शिप की ही डमी है और इरान ने बताया है कि कैसे उसके ड्रोन इस्राइल की फौज को लहुलुहान कर सकते हैं इरान के ड्रोन बहुत खदरनाक है यह पूरी दुनिया मान चुकी है योकरेन में इरान के शाहित 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है योकरेन के बिचली घरों पर भूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले किया और उनको एतना नुकसान पहुचाया कि 50 प्रतिशत योकरेन अंधेरे में ढूप गया योकरेन में इरान के ड्रोन ने ऐसा कहर मचाया है कि जैलन्सकी के सिस्टम का पुर्जा पुर्जा हिल गया है कीव और खारकिव जैसे शहरों में योकरेन ने ऐसे हमले नहीं देखे थे और फिर हर तरब ब्लैक आउट हो गया क्योंकि पुतिन ने जैलन्सकी की पावर ग्रिट को टार्गेट किया है खेर सौन हारने के बाद से ही पुतिन के इरान वाले ड्रोन ने जो तबाही मचाई है उसके आगे जैलन्सकी बेबस हो गए शाहिद 136 वाकई बहुत खतरनाग द्रोन है जो अकेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई द्रोन लॉंच किये जाते हैं यह आत्मधाती द्रोन है इन्हें इरान का कामी काजे द्रोन कहा जाता है जो योक्रेन की पोजिशन को अटैक कर रहे है देखा जाये तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमेरिका को सबक सिखाना चाहता है और इसी लिए उसने अपनी द्रोन वाली ताकत रोस को दी है अब द्रोन से अटैक होता है तो आस्मान से तबाही बरसती है यही वज़ा है कि योक्रेन के 50% पावर स्टेशन पूरी तरह से खत्म हो गए और कड़कडाती ठंड के बीच एक करोड से जादा लोगों के सामने बिजली संकट खड़ा हो गया है ऐसे में सवाल है कि अगर पश्ची मेशिया में युद्ध हुआ तो इरान के टार्गेट पर कौन होगा इरान कहां योक्रेन वाले हमलों को दोरा सकता है और अगर ऐसा हमला हुआ तो पश्ची मेशिया में कैसे बवंड़ा शुरू हो जाएगा क्योंकि इरान के दुश्ची मेशिया के अंदर ही दो बड़े नाम है अमेरिका के अलाबा इरान के दो बड़े दुश्च्मन है पहला है सौधी अरग और दूसरा है एज्राग ऐसा क्यूं कहा जा रहा है इसे घौर से समझेगा अक्टूबर 2022 में जब इरान के शिराज शहर पर आतंकी हमला हुआ था तब इरान के एक जनरल ने चार देशों को चेतावनी दी थी तब इरान के इस खास मज्यद पर लाल जंडा लगाया गया था सवाल उठने लगे कि अबागे क्या होगा क्योंकि 2020 में ऐसे ही लाल जंडा इरान में तब लगाया गया था जब अमेरिका के हमले में जनरल सुलिमानी की मौत होई थी ऐसे में बड़े सवाल है कि इस पार इरान क्या बेगाम देना चाहता है इरान क्या अपने दुश्मनों को जुद्ध की चेतावनी दे रहे है इरान के दुश्मन कौन कौन है इन तीन सवालों के जबाब जानने के लिए इरान के रिवालोशनी गार्ड के कमांडर चंडल हुसैं सलामी की बात को बहुत बाद से सुनीए गा इरान के जनरल की चेतावनी चार देशों के लिए है अमरिका, इस्राइल, ब्रिटन और सौदी अरब इन सभी को ये धमकी खलम खला दी गई है सवाल है कि क्या इरान सौदी अरब या फिर एजराइल पर हमला करेगा अगर ऐसा हुआ तो पश्री मेशिया में एक बहुत बड़े युद्ध की शुरुवात हो जाएगी सौदी अरब इरान के मुकाबले कैसी पावर है क्या सौदी अरब की फौज एसलायक है कि वो इरान का मुकाबला कर सके अगर इरान ने अपने ड्रोन से सौदी अरब पर हमला किया तो नतीज़ा क्या होगा क्या युद्ध में सौदी अरब इरान को ठकर दी पाएगा इरान की सवा पांच लाग की फौज के सामने सौदी अरब के पास चार लाग असी हजार की सेना है इरान के पास पांच सो फाइटर जेट है जबकि सौदी अरब के पास आट सो असी फाइटर जेट है इरान के पास 398 चोटे बड़े पानी के जहाज और फास्ट पोर्ट है जबकि साओधी अरब के पास 55 जहाजों की ही नेवी है इरान के पास 3700 टैंक हैं साओधी अरब के पास 1000 ही टैंक हैं लेकिन दोनों के भीट समंदर भी है जिसे दोनिया पर्शियन गल्फ या स्ट्रेट ओफ हार्बूस के नाम से जानती है ये वो कलियारा है जहां अकसर इरान अमेरिका के बड़े बड़े जंगी जहाजों को भी डराने की कोशिश करता रहा है सौधी अरब की फाउज और खास करोस की अरफोस इरान के मुकाबले बहुत ज्यादा आधुनिक है इरान इस वक भी 45 वर्श पुराने फाइटर जेट इस्निमाल कर रहा है जबकि सौधी अरब के पास लेटिस जनरेशन के फाइटर जेट हैं जो उसे लगातार अमेरिका से मिलते रहे हैं बाबजूद इसके सौधी अरब को लेकर अमेरिका का होसला भी डगमागाया हुआ है इरान अपने इलाके में एक बड़ी पावर बन चुका है लेकिन इस बार अमेरिका इरान के डारेक्ट टार्गेट पर होगा कहना मुश्किल है ना ही ब्रिटन के अग्डों पर इरान की नज़र टेड़ी होगी इरान इस वक्त इसरेल को लेकर काफी अक्टिव है और अपने ड्रोन के जरिये वो इसरेल तक को रेंज में रखता है इन में अबाबिल ड्रोन के कई वर्जन है और ये सूडान से लेकर इराक और यमन से लेकर सीरिया और लेबनन तक इस्तेमाल किये गये है अबाबिल ड्रोन दुश्मन पर नजर रखने के लिए भी इस्तेमाल होता है और इससे दुश्मन के ठेकानों पर बंबारी भी की जा सकती है इरान पिछले तीन दश्कों से ऐसे ड्रोन तयार कर रहा है इन में अबाबिल वन ड्रोन सियोसाइड हमला करता है इसमें 40 किलो तक 20 फोटक होता है और ये टार्गेट से खुद को टकरा कर उसे तबाह कर देता है अबाबिल ड्रोन एक सर्विलन्स ड्रोन है जो दुश्मन पर निगाह रखता है और ये 30 किलो का वार हेड लेकर उड़ सकता है अबाबिल 3 किराफतार 200 किलो मेटर प्रती घंटा है ये 100 किलो मेटर के दाइरे में 5000 मीटर की उचाई तक आपरेट करता है ये रात में भी अपने टार्गेट पर हमला कर सकता है इस स्वक्त चर्चा में इरान की ड्रोन की फैक्टरी भी है जो इरान से बाहर तैयार हो रही है इरान अपने ड्रोन वाले पैर पसार रहा है और उसने ताजेकस्तान में ड्रोन का बवंडर शुरू कर दिया है पोतिन को इरान के ड्रोन से खजब की थाकत में ली है अब इरान इसी ड्रोन पावर के लिए सेंट्रल एशिया को अपना नया बेस बनाना चाहता है मई 2022 में ही इरान ने ताजे किस्तान में ड्रोन फैटरी खोली जिस में अब अबाविल ड्रोन बनाय जा रहे है अब ही तक इरान की सुरंगों में ड्रोन का गोदाम देखाया क्या है लेकिन अब इरान इसका उत्पादन दूसरे देशों में कर रहा है इसके साफ माइने है कि इरान इस वक्ट दुनिया की सबसे बड़ी ड्रोन पावर क्या कहें कि ड्रोन लीडर बन चुका है जिसके डून्स सस्ते हैं, असरदार हैं और युद में खुद को साबित भी कर चुके हैं सबसे बड़ी बात है कि इस वक्त इरान योकरेन युद में रूस की बड़ी मदद कर रहा है और दुनिया की एक क्वेशन बताती है कि बश्ची मेशया में अगर युद हुआ तो यहां लगी आग में पूरी दुनिया चलने लगेगी बश्ची मेशया में इस वक्त युद जैसे हालात बन चुक हैं और इसे देखते हुए इरान पहले ही अपने हथ्यारों को योकरेन में भी आजमा चुक हुआ रोस योकरेन जंग को 11 महीने होने वाले हैं और अब पता चला है कि पुतन योकरेन पर कब्जा करने के लिए इतना भायानक खोन कराबा क्यों कर रहे हैं अब पता चला है कि पुतन जंग के 315 दिन बाद क्यों पूरे योकरेन की फौज का सफाया करने पर उतारू है अब इस दावे के बारे में भी पता चल रहा है कि पुतन कैसे अपने 10 जंगरों की मौत का बदला पूरे योकरेन से लेने जा रहे हैं दुनिया के कई एक्सपर्ट्स ये क्यों दावा कर रहे हैं कि पुतन रूसी तानाशा स्टालिन की तरह अब पूरे योकरेन में भायानक नरसंगहार करवा रहे हैं बक्तमत और बुचा में इस वक्त ऐसा क्या हो रहा है जिसे देखकर जेलेंस्की को लग रहा है कि बहुत जल राजधानी कीव में भायानक खून खराबा होने वाला है क्या रूस जन्वरी से लेकर मार्श तक योकरेन की पंदरा शहरों पर पूरी तरह से कबजा खट लेगा क्या अमेरिका ब्रिटन और जर्मनी से मिले घातक हथियारों का तोड रूस की फौज को योकरेन में ही मिल क्या है कई एक्सपर्ट्स ये दावाब क्यों करने लगे हैं कि पूतिन के खूनी इरादों को भापने में नैटो और अमेरिका से बहुत बड़ी गलती हो गई है जिसकी कीमत योकरेन की तबाही में देख रही है आखिर अगले 48 गंटे में पुतिन की फौज ऐसा क्या करने जा रही है जिसके बाद योकरेन में रूस को हराना मुश्किल नहीं नामुम्किन हो जाएगा लगता है, 70 साल की रूसी राश्रोपती पुतिन ने सोना छोड़ दिया है क्योंकि 48 गंटे से पुतिन लगातार अक्टिव है योकरेन पर होने वाला हर मिसाइल और रॉकेट हमले पर पुतिन की नजर बनी होई है इस वक्त योकरेन में जितने भी भायानक हमले हो रहे है उसकी डारेक्ट रिपोर्ट क्रेमलिन में पुतिन के दफ्तर तक पहुच रही है पुतिन, क्रेमलिन से ही योकरेन पर कहां और कितने हमले होने है इसका सीधा ओर्डर दे रहे है जानकारों के मताबिक पुतिन ने अच्छी तरह से गुणा भाग कर लिया है कि अगर जनवरी से लेकर मार्श तक उन्होंने योक्रेन को समलने का मौका नहीं दिया तो जैलन्सकी के योक्रेन को हर हाल में रूस के सामने घुटने टेकने होंगे इसलिए सीज़ फायर की बाद से रूस ने योक्रेन पर टैंक, तो, रॉकेट आर्मी, अटैक ड्रोन और घातक मिसाइलों से ताबर तोड हमले शुरू कर दिये हैं योक्रेन के दोनेस्क प्रांट के गवर्नर पावलो किरिलैंको की मताबिक रूस की फाज ने इलाके में नौ से ज्यादा मिसाइल हमले किये हैं क्रमा टोरस्क, जैपरेजिया शहर में भायानक धमाकों की आवाजें सुनाई दी हैं हम आपको बता दें कि दोनेस्क प्रांट के मकीयुका में ही योक्रेन ने अमेरिका के हाइमस से 6 रॉकेट दाग कर 89 रूसी सैनिकों कुमार डाला था हलाकि योक्रेन दाबा करता है कि इस खूनी हमले में 500 से जादा रूसी सैनिक मारे गए थे लेकिन इस समले में 72 घंटे के बाद जिस तरह से रूस ने योक्रेन में खून खराबा शुरू किया है उससे जैलेंस्की के होश उड़ गए हैं जैलेंस्की अब रूस पर आरोप लगा रहे हैं कि सीजफायर के दोरान भी रूस योक्रेन में नरसंगार कर रहा है खास तोर से योक्रेन के बाखमुत का हाल देखकर जैलेंस्की की रूख कांप रही है जैलेंस्की की रही है कुछ रिपोर्ट्स के मताबिक रूस की 3 लाख फॉच अगले 48 गंटे में योक्रेन पर धावा बोलने जा रही है ये राजधानी की और दक्षणी योक्रेन के उन हिस्सों पर हमला करने जा रहे हैं जहां रूस के खिलाब सबसे जादा नैटो और पश्यमी देशों के अथियार योक्रेन इस्तेमाल कर रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट्स के मताबिक योक्रेन ने रूस के सैनिकों को जिस बड़े पैमाने पर मारा है उससे पुतिन बुरी तरह से बौखला गए है ओपन सोर्स की रिपोर्ट के मताबिक 24 परवरी 2022 से जब से रूस और योक्रेन के बीच जंग शुरू होई है तब से योक्रेन ने रूस सेना के अधिकारियों की टार्गेट किलिंग की है योक्रेन की इस टार्गेट किलिंग के बाद से रूस को बहुत बड़ी संख्या में अपने अधिकारियों की जान से हाँ धोना पड़ा है योक्रेन के टॉप कमांडर्स की तरफ से यहां तक दावा किया जा रहा है कि योक्रेन पर हमला करने में शामिल रूसी सेना के आधे से जादा कमांडर योक्रेन में मारे जा जुके हैं हम आपको ओपन सोर्स के एक आंकड़े को दिखाते हैं जो दावा करता है कि दस महीने की जंग में रूस की फौज को भयानक नुकसान हुआ है 24 फरवरी 2022 से अब तक जंग में रूस के 10 जनरल मारे गए हैं जबकि युद में अब तक रूस के 840 कैप्टन और सीनियर लेफटिनेंट मारे जा चुके हैं कुल मिलाकर 10 महीने से जादा की जंग में रूस के 1600 अबसरों को योकरिनी सेना ने मार गिराया है जबकि अगर रूस के कुल सैनिकों की मौत की बात करें तो यह आंकड़ा 110,000 को पार कर गया है इन आकड़ों को देखकर साफ हो जाता है कि लगबक 11 महीने की जंग में रूस को भारी नुकसान हुआ है हथियारों के साथ साथ लाखों की संख्या में मारे गए रूसियों की वज़ा से पुतिन बहुत ज़्यादा खुंखार हो गए है और इसलिए पुतिन ने प्राइवेट आर्मी वैगनर काधिरफ की चेचन सेना को बक्तमुत बुचा जैसे शहरों में उतार दिया है जहां रूसी सेना की साथ मिलकर इस वक्त भायंकर नरसंगार हो रहा है एक-एक इमारत और बंकर को धमाकों से उड़ाया जा रहा है दो दिन के सीजफायर को भी पुतिन ने अपनी जंगी चाल में बदल दिया है रूस योक्रेन पर आरोप लगा रहा है कि उसने सीजफायर के दौरान रूस पर हमला किया जिसकी वज़ा से रूस ने योक्रेन पर जवावी कार्रवाई किये रूस का दावा है कि योक्रेन की फौच की दरब से सीजफायर के दौरान एक-एक तीस बार दो फखाने से भायंकर हमले किये गये है जापरोशका अबलस्टी वज़ोने सील उक्रेएन अट्करवाले अर्टिलिरिय्सके अगोंग त्रीस एदिन राज ना हिर्सों कम इक रिवारोश कम नप्रेवल प्रावलेंग प्रेवनिक प्रेज़ीश ब्रवैंग प्रेजीशकी वोस्क्राइन से पाजिक्सी वज़ोने अमेरिका के हत्यारों से रूस पर भयानक हमले कर रहा है तो फिर रूस अब योक्रेन में किस तरह से युद्ध कर रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट्स के मताबिक अब पुतिन ने रूसी तानाशार है स्टालिन की तरह योक्रेन के शहरों और गाउं का सफाया शुरू कर दिया ह पहला है योक्रेन सैनिकों को देखते ही जान से मार दो दूसरा है जो योक्रेनी सैनिक रूसी फोज के मखबिर लगे उने तुरंट गोला मार दो तीसरा है हर उस इमारत को पूरी तरह निस्तो नाबूद कर दो जिसका फायदा योक्रेन की फोज उठा सकती है इसलिया पोटेन स्टालीन की तरा टार्गेट के लिंग योक्रेन में शुरू करती है वैगनर ग्रॉप के लड़ाके बड़े पैमाने पर नरसंहार कर रहे हैं एक अनुमान के मताबिक वैगनर ग्रॉप के पचास हजार लड़ाके योक्रेन के खिलाफ जंग कर रहे हैं ये संख्या अपने आप में बहुत बड़ी है अमेरिका की खुफिया रिपोर्ट में खुलासा हुआ पुतिन के स्टालिन मिशन को वैगनर ग्रॉप अंजाम दे रहा है हिटलर को अपना हीरो मानने वाले वैगनर ग्रॉप को बेहत बेरहम हत्यारा माना जाता है जो पुतिन के इशारे पर इस वक्त योक्रेन के आठ शहरों को कबरिस्तान बनाने में जोटे हैं अमेरिका भी वैगनर ग्रॉप को लेकर योक्रेन को अलर्ट कर चुका है अमेरिका ने साफ कहा है कि पुतिन ने अपने सैनिकों को रूस में मरने के लिए छोड़ दिया है वाइट हाउस के प्रवक्ता जॉन किर्बे के मुताबिक इस वक्त योक्रेन में रूस की फाज मीट ग्राइंडर यानि मांस की चक्की में फस चुकी है जहां बेताहशा रूसी सैनिक मारे जा रहे हैं लेकिन सवाल उड़ता है कि फिर पोटेन अमेरिका, योक्रेन और नैटो को काबू क्यों नहीं कर पा रहे हैं बाखमूत और बुचा में एक एक मोर्चे के लिए खोनी जंग चल रही है रूस आसमान से मैसाइले बरसा रहा है रूसी तोब खाने और रॉकेट आर्मी योक्रेन पर यमराज बन कर तूट पड़ी है लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि योक्रेन प्रोपेगंडा कर रहा है कि रूस की फॉज मीट की चक्की में पिस रही है जबकि हकीकत में योक्रेन की फॉज बुरी तरह से मारी जा रही है आंकडों के मताबिक एक लाग से जादा योक्रेनी सैनिकों को रूसी फॉज ने मार डाला है इस वक्त रूसी फॉज का पूरा फोकस कार्ट कियो और दक्चर केर सौन पर है जहां योक्रेन की भीशन हमलों की वज़ा से गूस की फॉज ने अपनी रणनीती बदल दी है ये वही हिलागा है जहां योक्रेन की फॉज रूसी फॉज पर तावर तोड हमले कर रही है इस वक्त रूसी वही है अमेरिकी हाइमर्स मल्टिपल लॉंच रॉकेट सिस्टम से भले ही योक्रेन ने रूसी फौजियों को भारी संख्या में मार डाला हो लेकिन पुतिन ने अब फौज को साफ आदेश दे दिया है कि या तो मरो या फिर जीतो यही वजह है कि योक्रेन के सशस्त्र बलों के कमांडर जनरल वालेरी जालूजनी ने दावा किया है कि रूस के लिए मांस की चक्की बन चुका योक्रेन का बक्मुत इस वक्त खून का मैदान बन चुका है जनरल वालेरी जालूजनी दावा कर रहे हैं कि रूसी फौज जंग करते करते इतनी क्रूर हो चुकी है कि अपने साथी सैनिकों की लाशों को रौनते हुए आगे बढ़ रही है भायानक खून खराबा देखकर जैलन्सकी को अब ये लगने लगा है कि अगर पुतिन की तीन लाख नई फौज पूरी तरह से जंग में उतर गई तो फिर बखमुद जैसा हाल पूरे योकरेन का हो जाएगा पुतिन अपने 10 जनरलों की मौत और 840 से ज़्यादा कैप्टन और सीनियर लेफ्टिनेंट के मारे जाने से वौकला चुके है 16 रूसी अपसरों का जंग में मारा जाना पुतिन को साक्षात यमराज बना चुका है अब देखना होगा कि 48 गंटे में पुतिन का उपरेशन जनरल योकरेन का क्या हाल करता है अब देखना होगा रूस योकरेन जंग को 11 महीने होने वाले है और अब पता चला है कि पुतिन योकरेन पर कबजा करने के लिए इतना भायानक खोन कराबा क्यों कर रहे है अब पता चला है कि पुतिन जंग के 315 दिन बाद क्यों पूरे योकरेन की फौज का सफाया करने पर उतारू है अब इस दावे के बारे में भी पता चल रहा है कि पुतिन कैसे अपने 10 जंगरों की मौत का बदला पूरे योकरेन से लेने जा रहे है दुनिया के कई एक्सपर्ट्स ये क्यों दावा कर रहे हैं कि पुतिन रूसी तानाशा स्टालिन की तरह अब पूरे योकरेन में भायानक नरसंगहार करवा रहे हैं बक्तमुत और बुचा में इस वक्त ऐसा क्या हो रहा है जिसे देखकर जेलेंस्की को लग रहा है कि बहुत जल राजधानी कीव में भायानक खून खराबा होने वाला है क्या रूस जन्वरी से लेकर मार्श तक ही उक्रेन की पंदरा शहरों पर पूरी तरह से कबजा खट लेगा क्या अमेरिका ब्रिटन और जर्मनी से मिले घातक हत्यारों का तोड रूस की फौज को योक्रेन में ही मिल क्या है कई एक्सपर्ट्स ये दावाब क्यों करने लगे हैं कि पूतिन के खूनी इरादों को भापने में नैटो और अमेरिका से बहुत बड़ी गलती हो गई है जिसकी कीमत योक्रेन की तबाही में देख रही है आखिर अगले 48 गंटे में पुतिन की फौज ऐसा क्या करने जा रही है जिसके बाद योक्रेन में रूस को हराना मुश्किल नहीं नामुम्किन हो जाएगा लगता है 70 साल के रूसी राश्रोपति पुतिन ने सोना छोड़ दिया है क्योंकि 48 गंटे से पुतिन लगातार अक्टिव है योक्रेन पर होने वाला हर मिसाइल और रॉकेट हमले पर पुतिन की नजर बनी होई है इस वक्त योक्रेन में जितने भी भायानक हमले हो रहे है उसकी डारेक्ट रिपोर्ट क्रेमलिन में पुतिन के दफ्तर तक पहुँच रही है पुतिन क्रेमलिन से ही योक्रेन पर कहां और कितने हमले होने है इसका सीधा ओर्डर दे रहे है जानकारों के मताविक पुतिन ने अच्छी तरह से गुणा भाग कर लिया है कि अगर जनवरी से लेकर मार्श तक उन्होंने योक्रेन को समलने का मौका नहीं दिया तो जैलन्सकी के योक्रेन को हर हाल में रूस के सामने घुटने टेकने होंगे इसलिए सीज़ फायर की बाद से रूस ने योक्रेन पर टैंक, तोग, रॉकेट आर्मी, अटैक ड्रोन और घातक मिसाइलों से ताबर तोड हमले शुरू कर दिये हैं योक्रेन के दोनेस्क प्रांट के गवर्नर पावलो किरिलैंको की मताबिक रूस की फाज ने इलाके में नौ से ज्यादा मिसाइल हमले किये हैं क्रमाटोरस, जैपरेजिया शहर में भायानक धमाकों की आवाजें सुनाई दी हैं हम आपको बता दें कि दोनेस्क प्रांट के मकीयुका में ही योक्रेन ने अमेरिका के हाइमस से 6 रॉकेट दाग कर 89 रूसी सैनिकों कुमार डाला था हलाकि योक्रेन दाबा करता है कि इस खूनी हमले में 500 से जादा रूसी सैनिक मारे गए थे लेकिन इस समले में 72 घंटे के बाद जिस तरह से रूस ने योक्रेन में खून खराबा शुरू किया है उससे जैलन्सकी के होश उड़ गए हैं जैलन्सकी अब रूस पर आरोप लगा रहे हैं कि सीजफायर के दोरान भी रूस योक्रेन में नरसंगार कर रहा है खास तोर से योक्रेन के बाखमुत का हाल देखकर जैलन्सकी की रूख कांप रही है जैलन्सकी की रहा है जैलनी पідсумок в роботі щодо багатьох громадян Росії та пов'язаних з нею осіб, які виправдовують війну, допомагають її вести, чи оспівують державу терорист. स्योंगे ये पर्शी तकी संक्शीनी स्पिसक, बुदुए नस्तूपनी रिशना पो संक्शिया प्रोटी तकी तकी असी उसी, ची गोल जुचित वुनिसून, जूर को तमुच रिपोर्ट्स के मुताविक रूस की 3 लाग फोच, अगले 48 गंटे में योकरेन पर धावा बोलन करने जा रहे हैं, जहां रूस के खिलाब सबसे जादा नैटो और पश्यमी देशों के अथियार योकरेन इस्तेमाल कर रहा है, डिफेंस एक्सपोर्ट्स के मुताबिक योकरेन ने रूस के सैनिकों को जिस बड़े पैमाने पर मारा है, उससे पुतिन बुरी तरह से बौख योकरेन के टॉप कमांडर्स की तरफ से यहां तक दावा किया जा रहा है, कि योकरेन पर हमला करने में शामिल रूसी सेना के आधे से जादा कमांडर योकरेन में मारे जा जुके हैं। 24 फरवरी 2022 से अब तक जंग में रूस के 10 जनरल मारे गए हैं। जबकि युद में अब तक रूस के 840 कैप्टन और सीनियर लेफटिनेंट मारे जा चुके हैं। कुल मिलाकर 10 महीने से जादा की जंग में रूस के 1600 अबसरों को योकरेनी सेना ने मार गिराया है। जबकि अगर रूस के कुल सैनिकों की मौत की बात करें तो यह आंकड़ा 110,000 को पार कर गया है। इन आकड़ों को देखकर साफ हो जाता है कि लगबक 11 महीने की जंग में रूस को भारी नुकसान हुआ है। हथियारों के साथ 7 लाखों की संख्या में मारे गए रूसियों की वज़ा से पोतिन बहुत ज़्यादा खुंखार हो गए है। और इसलिए पोतिन ने प्राइवेट आर्मी वैगनर काधिरफ की चेचन सेना को बक्तमुत बुचा जैसे शहरों में उतार दिया है। जहां रूसी सेना की साथ मिलकर इस वक्त भायंकर नरसंगार हो रहा है। एक एक इमारत और बंकर को धमाकों से उड़ाया जा रहा है। दो दिन के सीजफायर को भी पोतिन ने अपनी जंगी चाल में बदल दिया है। रूस योक्रेन पर आरोप लगा रहा है कि उसने सीजफायर के दौरान रूस पर हमला किया। जिसकी वज़ा से रूस ने योक्रेन पर जवावी कार्रवाई किये। रूस का दावा है कि योक्रेन की फोज की दरब से सीजफायर के दौरान एक अत्तीस बार तोफाने से भायन कर हमले किये गये हैं। जपरोशका अब्लस्टे वरुजोने सील उक्राईने अत्क्रवाले अर्टिलियरियसके अगोंग त्रिसएट अदिन रास। अब सवाल उड़ता है कि जब योक्रेन नैटो और अमेरिका के हथियारों से रूस पर भायानक हमले कर रहा है तो फिर रूस अब योक्रेन में किस तरह से युद्ध कर रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट्स के मताबिक अब पुतिन ने रूसी तानाशार है स्टालिन की तरह योक्रेन के शहरों और गाउं का सफाया शुरू कर दिया है पहला है योक्रेन सेनिकों को देखते ही जान से मार दो दूसरा है जो योक्रेनी सेनिक रूसी फाज के मखबिर लगे उने तुरंट गोला मार दो तीसरा है हर उस इमारत को पूरी तरह निस्तो नाबूत कर दो जिसका फायदा योक्रेन की फाज उठा सकती है इसलिया पोटेन स्टालीन की तरा टार्गेट के लिंग उक्रेन में शुरू करती है वेगनर ग्रॉप के लडाके बड़े पैमाने पर नरसंहार कर रहे है एक अनुमान की मताबिक वेगनर ग्रॉप के पचास हजार लडाके योक्रेन के खिलाफ जंग कर रहे है ये संख्या अपने आप में बहुत बड़ी है अमेरिका की खुफिया रिपोर्ट में खुलासा हुआ पुतिन के स्टालिन मिशन को वेगनर ग्रॉप अंजाम दे रहा है हिटलर को अपना हीरो मानने वाले वेगनर ग्रॉप को बेहद बेरहम हत्यारा माना जाता है जो पुतिन के इशारे पर इस वक्त योक्रेन के आठ शहरों को कब्रिस्तान बनाने में जोटे हैं अमेरिका भी वेगनर ग्रुप को लेकर योकरेन को अलर्ट कर चुका है अमेरिका ने साफ कहा है कि पुतिन ने अपने सैनिकों को रूस में मरने के लिए छोड़ दिया है वाइट हाउस के प्रवक्ता जॉन किर्बे के मताबिक इस वक्त योकरेन में रूस की फाज मीट ग्राइंडर यानि मांस की चक्की में फस चुकी है जहां बेताहशा रूसी सैनिक मारे जा रहे हैं लेकिन सवाल उड़ता है कि फिर पोतेन अमेरिका, योकरेन और नैटो को काबू क्यों नहीं कर पा रहे हैं बाखमूत और बुचा में एक-एक मोर्चे के लिए खूनी जंग चल रही है रूस आस्मान से मैसाईले बरसा रहा है रूसी तोब खाने और रॉकेट आर्मी योकरेन पर यमराज बन कर तूट पड़ी है लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि योकरेन प्रोपेगंडा कर रहा है कि रूस की फौज मीट की चक्की में पैस रही है जबकि हकीकत में योकरेन की फौज बुरी तरह से मारी जा रही है आंकडों के मताबिक एक लाग से ज़ादा योकरेनी सैनिकों को रूसी फौज ने मार डाला है इस वक्त रूसी फौज का पूरा फोकस का अर्कियो और दक्चल खेर सोन पर है ज़हां योकरेन की भीशा हमलों की वज़ा से गूस की फौज ने अपनी रणनीती बदल दी है ये वही हिलागा है ज़हां योकरेन की फौज रूसी फौज पर तावर तोड हमले कर रही है अरासलिमांश क की रही है अमेरिकी हाइमर्स मल्टिपल लॉंच रॉकेट सिस्टम से भले ही योक्रेन ने रूसी फौजियों को भारी संख्या में मार डाला हो लेकिन पुतिन ने अब फौज को साफ आदेश दे दिया है कि या तो मरो या फिर जीतो यही वजह है कि योक्रेन के सशस्त्र बलों के कमांडर जनरल वालेरी जालूजनी ने दावा किया है कि रूस के लिए मांस की चक्की बन चुका योक्रेन का बखमुत इस वक्त खून का मैदान बन चुका है जनरल वालेरी जालूजनी दावा कर रहे हैं कि रूसी फौज जंग करते करते इतनी क्रूर हो चुकी है कि अपने साथी सैनिकों की लाशों को रौनते हुए आगे बढ़ रही है भायानक खून खराबा देखकर जैलन्सकी को अब ये लगने लगा है कि अगर पुतिन की तीन लाख नई फौज पूरी तरह से जंग में उतर गई तो फिर बखमुद जैसा हाल पूरे योक्रेन का हो जाएगा पुतिन अपने 10 जनरलों की मौत और 840 से ज़्यादा कैप्टन और सीनियर लेफ्टिनेंट के मारे जाने से वाखला चुके है 16 सो रूसी अपसरों का जंग में मारा जाना पुतिन को साक्षात यमराज बना चुका है अब देखना होगा कि अखले 48 घंटे में पुतिन का ऑपरेशन जनरल योक्रेन का क्या हाल करता है रूस योक्रेन जंग को 11 महीने होने वाले है और अब पता चला है कि पुतिन योक्रेन पर कबजा करने के लिए एतना भायानक खोन कराबा क्यों कर रहे है अब पता चला है कि पुतिन जंग के 315 दिन बाद क्यों पूरे योक्रेन की फौज का सफाया करने पर उतारू है अब इस दावे के बारे में भी पता चल रहा है कि पुतिन कैसे अपने 10 जंगरों की मौत का बदला पूरे योक्रेन से लेने जा रहे है दुनिया के कई एक्सपर्ट्स ये क्यों दावा कर रहे हैं कि पुतिन रूसी तानाशा स्टालिन की तरह अब पूरे योक्रेन में भायानक नरसंगार करवा रहे हैं बक्तमुत और बुचा में इस वक्त ऐसा क्या हो रहा है जिसे देखकर जेलेंस्की को लग रहा है कि बहुत जल राजधानी कीव में भायानक खून खराबा होने वाला है क्या रूस जन्वरी से लेकर मार्श तक योक्रेन की पंदरा शहरों पर पूरी तरह से कबजा ख़त लेगा क्या अमेरिका ब्रिटन और जर्मनी से मिले घातक हत्यारों का तोड रूस की फोज को योक्रेन में ही मिल क्या है कई एक्सपोर्ट्स ये दावा क्यों करने लगे हैं कि पूतिन के खूनी इरादों को भापने में नैटो और अमेरिका से बहुत बड़ी गलती हो गई है जिसकी कीमत योक्रेन की तबाही में देख रही है आखिर अगले 48 गंटे में पुतिन की फोज ऐसा क्या करने जा रही है जिसके बाद योक्रेन में रूस को हराना मुश्किल नहीं नामुम्किन हो जाएगा लगता है 70 साल के रूसी राश्रपति पुतिन ने सोना छोड़ दिया है क्योंकि 48 गंटे से पुतिन लगातार अक्टिव है योक्रेन पर होने वाला हर मिसाइल और रॉकेट हमले पर पुतिन की नजर बनी होई है इस वक्त योक्रेन में जितने भी भायानक हमले हो रहे है उसकी डारेक्ट रिपोर्ट क्रेमलिन में पुतिन के दफ्तर तक पहुँच रही है पुतिन क्रेमलिन से ही योक्रेन पर कहां और कितने हमले होने है इसका सीधा ओडर दे रहे है जानकारों के मताबिक पुतिन ने अच्छी तरह से गुणा भाग कर लिया है कि अगर जनवरी से लेकर मार्श तक उन्होंने योक्रेन को समलने का मौका नहीं दिया तो जैलन्सकी के योक्रेन को हर हाल में रूस के सामने घुटने टेकने होंगे इसलिए सीज़ फायर की बाद से रूस ने योक्रेन पर टैंक, तो, रॉकेट आर्मी, अटैक ड्रोन और घातक मिसाइलों से ताबर तोड हमले शुरू कर दिये हैं योक्रेन के दोनेस्क प्रांट के गवर्नर पावलो किरिलैंको की मताबिक रूस की फाज ने इलाके में नौ से ज्यादा मिसाइल हमले किये हैं क्रमा टोरस्क, जैपरेजिया शहर में भायानक धमाकों की आवाजें सुनाई दी हैं हम आपको बता दें कि दोनेस्क प्रांट के मकीयुका में ही योक्रेन ने अमेरिका के हाइमस से छे रॉकेट दाग कर नवासी रूसी सैनिक को कुमार डाला था हलाकि योक्रेन दाबा करता है कि इस खूनी हमले में 500 से जादा रूसी सैनिक मारे गए थे लेकिन इस समले में 72 घंटे के बाद जिस तरह से रूस ने योक्रेन में खून खराबा शुरू किया है उससे जैलन्सकी के होश उड़ गए हैं जैलन्सकी अब रूस पर आरोप लगा रहे हैं कि सीज़ फायर के दोरान भी रूस योक्रेन में नरसंगार कर रहा है खास तोर से योक्रेन के बख्मुत का हाल देखकर जैलन्सकी की रूह कांप रही है जैलन्सकी की रहा है जैलन्सकी की रहा है जैलनी підсумок в роботі щодо багатьох громадян Росії та пов'язаних з нею осіб, які виправдовують війну, допомагають її вести, чи оспівують державу терорист. सьогодні ये पर्शी तकी संक्शीनी स्पिसक, बुदे नास्तूपनी रीशना पो संक्शाह प्रोटी तकी तकी ओसी उसी, ची जोल जुचित वुनी सुन, जूर का तम कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक रूस की तीन लाख फॉच अगले 48 गंटे में योक्रेन पर धावा बोलने जा रही है ये राजधानी कीव और दक्शनी योक्रेन के उन हिस्सों पर हमला करने जा रहे हैं, जहां रूस के खिलाब सबसे जादा नैटो और पश्यमी देशों के हत्यार योक्रेन इस्तेमाल कर रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट्स के मताबिक योक्रेन ने रूस के सैनिकों को जिस बड़े पैमाने पर मारा है, उससे पुतिन बुरी तरह से बौखला गए है ओपन सोर्स की रिपोर्ट के मताबिक 24 परवरी 2022 से जब से रूस और योक्रेन के बीच जंग शुरू होई है तब से योक्रेन ने रूस सेना के अधिकारियों की टार्गेट किलिंग की है योक्रेन की इस टार्गेट किलिंग के बाद से रूस को बहुत बड़ी संख्या में अपने अधिकारियों की जान से हाथ धोना पड़ा है योक्रेन के टॉप कमांडर्स की तरफ से यहां तक दावा किया जा रहा है कि योक्रेन पर हमला करने में शामिल रूसी सेना के आधे से जादा कमांडर योक्रेन में मारे जा जुके हैं हम आपको ओपन सोर्स के एक आँखड़े को दिखाते हैं जो दावा करता है कि दस महीने की जंग में रूस की फौज को भयानक नुकसान हुआ है 24 फरवरी 2022 से अब तक जंग में रूस के 10 जनरल मारे गए हैं जबकि युद्ध में अब तक रूस के 840 कैप्टन और सीनियर लेफटिनेंट मारे जा चुके हैं कुल मिलाकर 10 महीने से जादा की जंग में रूस के 1600 अबसरों को योकरिनी सेना ने मार गिराया है जबकि अगर रूस के कुल सैनिकों की मौत की बात करें तो यह आंकडा 110,000 को पार कर गया है इन आकड़ों को देखकर साफ हो जाता है कि लगबक 11 महीने की जंग में रूस को भारी नुकसान हुआ है हथियारों के साथ साथ लाखों की संख्या में मारे गए रूसियों की वज़ा से पुतिन बहुत ज़्यादा खुंखार हो गए है और इसलिए पुतिन ने प्राइवेट आर्मी वैगनर काधिरफ की चेचन सेना को बक्मुत बुचा जैसे शहरों में उतार दिया है जहां रूसी सेना की साथ मिलकर इस वक्त भायंकर नरसंगार हो रहा है एक-एक इमारत और बंकर को धमाकों से उड़ाया जा रहा है रूस ने योगरेन पर जवावी कारवाई की है रूस का दावा है कि योगरेन की फॉच की तरब से सीजफायर के दोरान एक-एक-टीस बार दो फखाने से भायंकर हमले किये गये है जब योगरेन नैटो और अमेरा है परिका के हत्यारों से रूस पर भायानक हमले कर रहा है तो फिर रूस अब योकरेन में किस तरह से युद्ध कर रहा है अब पुतिन ने रूसी तानाशार है स्टालिन की तरह योक्रेन के शहरों और गाउं का सफाया शुरू कर दिया है पहला है योक्रेन सैनिकों को देखते ही जान से मार दो दूसरा है जो योक्रेनी सैनिक रूसी फौज के मकबिर लगें उन्हें तुरंत गोला मार दो तीसरा है हर उस इमारत को पूरी तरह निस्तो नाबूद कर दो जिसका फायदा योक्रेन की फोज उठा सकती है इसलिए पुतिन ने स्टालिन की तरह टार्गेट के लिंग योक्रेन में शुरू करती है वेगनर ग्रोप के लडाके बड़े पैमाने पर नरसंहार कर रहे है एक कनुमान की मताबिक वेगनर ग्रोप के पचास हजार लडाके योक्रेन के खिलाफ जंग कर रहे है ये संख्या अपने आप में बहुत बड़ी है अमेरिका की खुफिया रिपोर्ट में खुलासा हुआ पोतिन के स्टालिन मिशन को वेगनर ग्रोप अंजाम दे रहा है हिटलर को अपना हीरो मानने वाले वेगनर ग्रोप को बेहत बेरहम हत्यारा माना जाता है जो पोतिन के इशारे पर इस वक्त योक्रेन के आठ शहरों को कबिस्तान बनाने में जोटे है अमेरिका भी वेगनर ग्रूप को लेकर योक्रेन को अलर्ट कर चुका है अमेरिका ने साफ कहा है कि पुतिन ने अपने सैनिकों को रूस में मरने के लिए छोड़ दिया है वाइट हाउस के प्रवक्ता जॉन किर्बे के मताबिक इस वक्त योक्रेन में रूस की फाज मीट ग्राइंडर यानि मांस की चक्की में फस चुकी है जहां बेताहशा रूसी सैनिक मारे जा रहे हैं लेकिन सवाल उड़ता है कि फिर पोटेन अमेरिका, योक्रेन और नैटो को काबू क्यों नहीं कर पा रहे हैं बाखमूत और बुचा में एक एक मोर्चे के लिए खूनी जंग चल रही है रूस आसमान से मैसाईले बरसा रहा है रूसी तोप खाने और रॉकेट आर्मी योक्रेन पर यमराज बन कर तूट पड़ी है लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि योक्रेन प्रोपेगंडा कर रहा है कि रूस की फौज मीट की चत्की में पैस रही है जबकि हकीकत में योक्रेन की फौज बुरी तरह से मारी जा रही है आंकडों के मताबिक एक लाग से ज़ादा योक्रेनी सैनिकों को रूसी फौज ने मार डाला है इस वक्त रूसी फौज का पूरा फोकस कार्ट कियो और दक्चल केर सोन पर है ज़हां योक्रेन की भीशा हमलों की वज़ा से गूस की फौज ने अपनी रणनीती बदल दी है ये वही हिलागा है ज़हां योक्रेन की फौज रूसी फौज पर तावर तोड हमले कर रही है मा याद की का पूसी फौज बदलिय। अमेरिकी हाइमर्स मल्टिपल लॉंच रॉकेट सिस्टम से भले ही योक्रेन ने रूसी फौजियों को भारी संख्या में मार डाला हो लेकिन पुतिन ने अब फौज को साफ आदेश दे दिया है कि या तो मरो या फिर जीतो यही वजह है कि योक्रेन के सशस्त्र बलों के कमांडर जनरल वालेरी जालूजनी ने दावा किया है कि रूस के लिए मांस की चक्की बन चुका योक्रेन का बक्मुत इस वक्त खून का मैदान बन चुका है जनरल वालेरी जालूजनी दावा कर रहे हैं कि रूसी फौज जंग करते करते इतनी क्रूर हो चुकी है कि अपने साथी सैनिकों की लाशों को रौनते हुए आगे बढ़ रही है भायानक खून खराबा देखकर जैलन्सकी को अब ये लगने लगा है कि अगर पुतिन की तीन लाख नई फौज पूरी तरह से जंग में उतर गई तो फिर बख्मुद जैसा हाल पूरे योकरेन का हो जाएगा पुतिन अपने 10 जनरलों की मौत और 840 से ज़्यादा कैप्टन और सीनियर लेफ्टिनेंट के मारे जाने से वौकला चुके है 16 रूसी अपसरों का जंग में मारा जाना पुतिन को साक्षात यमराज बना चुका है अब देखना होगा कि अखले 48 घंटे में पुतिन का ऑपरेशन जनरल योकरेन का क्या हाल करता है लोका है रोस योक्रेन जंग को 11 महीने होने वाले हैं और अब पता चला है कि पुतेन योक्रेन पर कबजा करने के लिए इतना भायानक खोन कराबा क्यों कर रहे हैं अब पता चला है कि पुतेन जंग के 315 दिन बाद क्यों पूरे योक्रेन की फौज का सफाया करने पर उतारू है अब इस दावे के बारे में भी पता चल रहा है कि पुतेन कैसे अपने 10 जंगलों की मौत का बदला पूरे योक्रेन से लेने चा रहे हैं दुनिया के कई एक्सपर्ट्स ये क्यूं दावा कर रहे हैं कि पुतेन रूसी तानाशा स्टालिन की तरह अब पूरे योक्रेन में भायानक नरसंगहार करवा रहे हैं बक्तमुत और बुचा में इस वक्त ऐसा क्या हो रहा है जिसे देखकर जेलेंस्की को लग रहा है कि बहुत जल राजधानी कीव में भायानक खून खराबा होने वाला है क्या रूस जन्वरी से लेकर मार्श तक योक्रेन की पंदरा शहरों पर पूरी तरह से कबजा खट लेगा क्या अमेरिका ब्रिटन और जर्मनी से मिले घातक खथियारों का तोड रूस की फोज को योक्रेन में ही मिल क्या है कई एक्सपर्ट्स ये दावाब क्यों करने लगे हैं कि पूतिन के खूनी इरादों को भापने में नैटो और अमेरिका से बहुत बड़ी गलती हो गई है जिसकी कीमत योक्रेन की तबाही में देख रही है आखिर अगले 48 गंटे में पूतिन की फोज ऐसा क्या करने जा रही है जिसके बाद योक्रेन में रूस को हराना मुश्किल नहीं नामुम्किन हो जाएगा लगता है 70 साल की रूसी राश्रोपती पूतिन ने सोना छोड़ दिया है क्योंकि 48 गंटे से पूतिन लगातार अक्टिव है योक्रेन पर होने वाला हर मिसाइल और रॉकेट हमले पर पूतिन की नजर बनी होई है इस वक्त योक्रेन में जितने भी भायानक हमले हो रहे है उसकी डाइरेक्ट रिपोर्ट क्रेमलिन में पूतिन के दफ्तर तक पहुँच रही है पूतिन क्रेमलिन से ही योक्रेन पर कहां और कितने हमले होने हैं इसका सीधा ओर्डर दे रहे हैं जानकारों के मताबिक पुतिन ने अच्छी तरह से गुणा भाग कर लिया है कि अगर जनवरी से लेकर मार्श तक उन्होंने योक्रेन को समलने का मौका नहीं दिया तो जैलन्सकी के योक्रेन को हर हाल में रूस के सामने घुटने टेकने होंगे इसलिए सीज़ फायर की बाद से रूस ने योक्रेन पर टैंक, तो, रॉकेट आर्मी, अटैक ड्रोन और घातक मिसाइलों से ताबर तोड हमले शुरू कर दिये हैं योक्रेन के दोनेस्क प्रांट के गवर्नर पावलो किरिलैंको की मताबिक रूस की फाज ने इलाके में नौ से ज्यादा मिसाइल हमले किये हैं क्रमा टोरस्क, जैपरेजिया शहर में भायानक धमाकों की आवाजें सुनाई दी हैं हम आपको बता दें कि दोनेस्क प्रांट के मकीयुका में ही योक्रेन ने अमेरिका के हाइमस से शे रॉकेट दाग कर नवासी रूसी सैनिक को कुमार डाला था हलाकि योक्रेन दाबा करता है कि इस खूनी हमले में 500 से जादा रूसी सैनिक मारे गए थे लेकिन इस समले में 72 घंटे के बाद जिस तरह से रूस ने योक्रेन में खून खराबा शुरू किया है उससे जैलन्सकी के होश उड़ गए हैं जैलन्सकी अब रूस पर आरोप लगा रहे हैं कि सीज़ फायर के दोरान भी रूस योक्रेन में नरसंगार कर रहा है खास तोर से योक्रेन के बख्मुत का हाल देखकर जैलन्सकी की रूह कांप रही है जैलन्सकी की रहा है जैलनी підсумок в роботі щодо багатьох громадян Росії та пов'язаних з нею осіб, які виправдовують війну, допомагають її вести, чи оспівують державу-терорист. सьогодні ये पर्शी तकी संक्शीनी स्पिसक, बुदे नास्तूपनी रिशना पो संक्शिया प्रोटी तकी तकी ओसी उसी, ची जोल जूची दूची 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 तीन लाग फाच, अगले 48 गंटे में योक्रेन पर धावा बोलने जा रही है ये राजधानी कीव और दक्शनी योक्रेन के उन हिस्सों पर हमला करने जा रहे हैं, जहां रूस के खिलाब सबसे जादा नैटो और पश्यमी देशों के हत्यार योक्रेन इस्तेमाल कर रहा है डिफेन्स एक्सपोर्ट्स के मताबिक योक्रेन ने रूस के सैनिकों को जिस बड़े पैमाने पर मारा है, उससे पुतिन बुरी तरह से बौखला गए है उपन सोर्स की रिपोर्ट के मताबिक 24 परवरी 2022 से जब से रूस और योक्रेन के बीच जंग शुरू होई है तब से योक्रेन ने रूस सेना के अधिकारियों की टार्गेट किलिंग की है योक्रेन की इस टार्गेट किलिंग के बाद से रूस को बहुत बड़ी संख्या में अपने अधिकारियों की जान से हाथ धोना पड़ा है योक्रेन के टॉप कमांडर्स की तरफ से यहां तक दावा किया जा रहा है कि योक्रेन पर हमला करने में शामिल रूसी सेना के आधे से जादा कमांडर योक्रेन में मारे जा जुके हैं हम आपको ओपन सोर्स के एक आंकड़े को दिखाते हैं जो दावा करता है कि दस महीने की जंग में रूस की फौज को भयानक टुकसान हुआ है 24 फरवरी 2022 से अब तक जंग में रूस के 10 जनरल मारे गए हैं जबकि युद्ध में अब तक रूस के 840 कैप्टन और सीनियर लेफटिनेंट मारे जा चुके हैं कुल मिलाकर 10 महीने से जादा की जंग में रूस के 1600 अबसरों को योकरेनी सेना ने मार गिराया है जबकि अगर रूस के कुल सैनिकों की मौत की बात करें तो यह आंकड़ा 110,000 को पार कर गया है इन आकड़ों को देखकर साफ हो जाता है कि लगबक 11 महीने की जंग में रूस को भारी नुकसान हुआ है हथ्यारों के साथ 7 लाखों की संख्या में मारे गए रूसियों की वज़ा से पुतिन बहुत ज़्यादा खुंखार हो गए है और इसलिए पुतिन ने प्राइवेट आर्मी वैगनर काधिरफ की चेचन सेना को बक्तमुत बुचा जैसे शहरों में उतार दिया है जहां रूसी सेना की साथ मिलकर इस वक्त भायंकर नरसंगार हो रहा है एक एक इमारत और बंकर को धमाकों से उड़ाया जा रहा है उसने योगरेन पर जवावी कार्रवाई की है रूस का दावा है कि योगरेन की फाज की दरब से सीज़ फायर के दोरान एक अत्तीस बार दोफाने से भायंकर हमले किये गये है जापरवशका अबलस्ती वरुजोने सील उक्राइन अटकरवाली अर्टिलिरीश्की अगोण 31 रास अब सवाल उड़ता है कि जब योक्रेन नैटो और अमेरिका के हथियारों से रूस पर भायानक हमले कर रहा है तो फिर रूस अब योक्रेन में किस तरह से युद्ध कर रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट्स के मताबिक अब पुतिन ने रूसी तानाशार है स्टालिन की तरह योक्रेन के शहरों और गाउं का सफाया शुरू कर दिया है पहला है योक्रेन सैनिकों को देखते ही जान से मार दो दूसरा है जो योक्रेनी सैनिक रूसी फोज के मकबिर लगें उने तुरंट गोला मार दो तीसरा है हर उस इमारत को पूरी तरह निस्तो नाबूद कर दो जिसका फायदा योक्रेन की फोज उठा सकती है इसलिया पोटेन स्टालीन की तरह टार्गेट के लिंग योक्रेन में शुरू कर दी है वैगनर ग्रूप के लडाके बड़े पैमाने पर नरसंहार कर रहे है क्ग कर दो यह है इसलिए ये कि भी रहे हैं यह है झी कर दोला रहे है वीजला इसलिए य СОВЯT झी साफी में द्कार्णा वर बांभी дагों लिए जो यह को रहे हैं पहला वहां है आप उन्ट कर चाल के मताबिक वैगनर ग्रूप के 50,000 लडाके योकरेन के खिलाफ जंग कर रहे हैं। ये संख्या अपने आप में बहुत बड़ी है। अमेरिका की खुफिया रिपोर्ट में खुलासा हुआ। पोतिन के स्टालिन मिशन को वैगनर ग्रूप अंजाम दे रहा है। हिटलर को अप ने सैनिकों को रूस में मरने के लिए छोड़ दिया है। वाइट हाउस के प्रवक्ता जॉन किर्बे के मताबिक इस वक्त योकरेन में रूस की फाज मीट ग्राइंडर यानि मांस की चक्की में फस चुकी है। जहां बेताहशा रूसी सैनिक मारे जा रहे हैं। लेकिन सवा रुशन बादी इन ने मीट ग्राइंडर दो रूसी सैनिक में बाक्मुट और बुचा में एक एक मोर्चे के लिए खूनी जंग चल रही है। रूस आसमान से मैसाईले बरसा रहा है। रूसी तोप खाने और रॉकेट आर्मी योकरेन पर यम्राज बन कर तूट पड़ी है लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि योकरेन प्रोपेगंडा कर रहा है कि रूस की फाज मीट की चक्की में पैस रही है। जबकि हकीकत में योकरेन की फाज बुरी तरह से मारी जा रही है। आंकडों के मताबिक एक लाग से जादा योकरेनी सैनिकों को रूसी फाज ने मार जो भाजawk पोडस़्ान को शीनारी प्रोष आवाई प्राथनि हैं. But उन्हें हम धो प्राइब को का लवाए प्री बातीको FM. अमेरिकी हाइमर्स मल्टिबल लॉंच रॉकेट सिस्टम से भले ही योकरेन ने रूसी फौजियों को भारी संख्या में मार डाला हो लेकिन पुतिन ने अब फौज को साफ आदेश दे दिया है कि या तो मरो या फिर जीतो यही वजह है कि योकरेन के सशस्तर बलों के कमांडर जनरल वालेरी जालूजनी ने दावा किया है कि रूस के लिए मांस की चक्की बन चुका योकरेन का बखमुत इस वक्त खून का मैदान बन चुका है जनरल वालेरी जालूजनी दावा कर रहे हैं कि रूसी फौज जंग करते करते इतनी क्रूर हो चुकी है कि अपने साथी सैनिकों की लाशों को रौनते हुए आगे बढ़ रही है भायानक खून खराबा देखकर जैलन्सकी को अब ये लगने लगा है कि अगर पुतिन की तीन लाख नई फौज पूरी तरह से जंग में उतर गई तो फिर बख्मुद जैसा हाल पूरे योक्रेन का हो जाएगा पुतिन अपने 10 जनरलों की मौत और 840 से ज़्यादा कैप्टन और सीनिर लेफटिनेंट के मारे जाने से वौकला चुके है 16 रूसी अपसरों का जंग में मारा जाना पुतिन को साक्षात यमराज बना चुका है अब देखना होगा कि 48 घंटे में पुतिन का ऑपरेशन जनरल योक्रेन का क्या हाल करता है रूस योक्रेन जंग को 11 महीने होने वाले हैं और अब पता चला है कि पुतिन योक्रेन पर कबजा करने के लिए एतना भायानक खोन कराबा क्यों कर रहे हैं अब पता चला है कि पुतिन जंग के 315 दिन बाद क्यों पूरे योक्रेन की फौज का सफाया करने पर उतारू है अब इस दावे के बारे में भी पता चल रहा है कि पुतिन कैसे अपने 10 जंगरों की मौत का बदला पूरे योक्रेन से लेने जा रहे हैं दुनिया के कई एक्सपर्ट्स ये क्यों दावा कर रहे हैं कि पुतिन रूसी तानाशा स्टालिन की तरह अब पूरे योक्रेन में भायानक नरसंगार करवा रहे हैं बक्तमत और बुचा में इस वक्त ऐसा क्या हो रहा है जिसे देखकर जेलेंस्की को लग रहा है कि बहुत जल राजधानी कीव में भायानक खून खराबा होने वाला है क्या रूस जनवरी से लेकर मार्श तक ही उक्रेन के 15 शहरों पर पूरी तरह से कबजा खर लेगा क्या अमेरिका ब्रिटन और जर्मनी से मिले घातक हत्यारों का तोड़ रूस की फोज को यूपरेन में ही मिल क्या है कई एक्सपर्ट्स ये दावाब क्यों करने लगे हैं कि पूतिन के खूनी इरादों को भापने में नैटो और अमेरिका से बहुत बड़ी गलती हो गई है जिसकी कीमत यूपरेन की तबाही में देख रही है आखिर अगले 48 गंटे में पूतिन की फोज ऐसा क्या करने जा रही है जिसके बाद यूपरेन में रूस को हराना मुश्किल नहीं नामुम्किन हो जाएगा लगता है 70 साल की रूसी राश्रोपती पूतिन ने सोना छोड़ दिया है क्योंकि 48 गंटे से पूतिन लगातार अक्टिव है यूपरेन पर होने वाला हर मिसाइल और रॉकेट हमले पर पूतिन की नजर बनी होई है इस वक्त यूपरेन में जितने भी भायानक हमले हो रहे है उसकी डायरेक्ट रिपोर्ट क्रेमलिन में पूतिन के दफ्तर तक पहुँच रही है पूतिन क्रेमलिन से ही यूपरेन पर कहां और कितने हमले होने है इसका सीधा ओडर दे रहे है जानकारों के मताविक पूतिन ने अच्छी तरह से गुणा भाग कर लिया है कि अगर जनवरी से लेकर मार्श तक उन्होंने यूपरेन को समलने का मौका नहीं दिया तो जैलन्सकी के यूपरेन को हर हाल में रूस के सामने घुटने टेकने होंगे इसलिए सीज़ फायर की बाद से रूस ने यूपरेन पर टैंक, तो, रॉकेट आर्मी, अटैक ड्रोन और घातक मिसाइलों से ताबर तोड हमले शुरू कर दिये हैं यूपरेन के दोनेस्क प्रांट के गवर्नर पावलो किरिलैंको की मताबिक रूस की फाउज ने इलाके में नौ से ज्यादा मिसाइल हमले किये हैं क्रमा टोरस्क, जैपरेजिया शहर में भायानक धमाकों की आवाजें सुनाई दी हैं हम आपको बता दें कि दोनेस्क प्रांट के मकीयुका में ही यूपरेन ने अमेरिका के हाइमस से छे रॉकेट दाग कर नवासी रूसी सैनिको कुमार डाला था हलाकि यूपरेन दाबा करता है कि इस खूनी हमले में 500 से जादा रूसी सैनिक मारे गए थे लेकिन इस समले में 72 घंटे के बाद जिस तरह से रूस ने यूपरेन में खून खराबा शुरू किया है उससे जैलन्सकी के होश उड़ गए हैं जैलन्सकी अब रूस पर आरोप लगा रहे हैं कि सीजफायर के दोरान भी रूस यूपरेन में नरसंगार कर रहा है खास तोर से यूपरेन के बाखमुत का हाल देखकर जैलन्सकी की रूप कांप रही है दोरान पर शूपरेन के रहे है से जाझार के लिए पर जैलन्सकी कांप रहे हैं के उन हिस्सों पर हमला करने जा रहे हैं जहां रूस के खिलाब सबसे ज़्यादा नैटो और पश्यमी देशों के हת्यार योकरेन इस्तिमाल कर रहा है दिफेंस एक्सपोर्टS के मताबिक योकरेन ने रूसके सैनीकों को जिस बड़े पैमाने पर मारा है उससे पुतिन बुरी तरह से बौखला गए है ओपन सोर्स की रिपोर्ट के मताबिक 24 परवरी 2022 से जब से रूस और योक्रेन के बीच जंग शुरू होई है तब से योक्रेन योक्रेन की इस टार्गेट के लिंग के बाद से रूस को बहुत बड़ी संख्या में अपने अधिकारियों की जान से हाँ धोना पड़ा है योक्रेन के टॉप कमांडर्स की तरफ से यहां तक दावा किया जा रहा है कि योक्रेन पर हमला करने में शामिल रूसी सेना के आधे से जादा कमांडर योक्रेन में मारे जा जुके हैं हम आपको ओपन सोर्स के एक आखड़े को दिखाते हैं जो दावा करता है कि दस महीने की जंग में रूस की फौज को भयानक टुकसान हुआ है 24 फरवरी 2022 से अब तक जंग में रूस के 10 जनरल मारे गए हैं जबकि युद्ध में अब तक रूस के 840 कैप्टन और सीनियर लेफटिनेंट मारे जा चुके हैं कुल मिलाकर 10 महीने से जादा की जंग में रूस के 1600 अबसरों को योकरिनी सेना ने मार गिराया है जबकि अगर रूस के कुल सैनिकों की मौत की बात करें तो यह आंकड़ा 110,000 को पार कर गया है इन आकड़ों को देखकर साफ हो जाता है कि लगबक 11 महीने की जंग में रूस को भारी नुकसान हुआ है हथियारों के साथ साथ लाखों की संख्या में मारे गए रूसियों की वज़ा से पुतिन बहुत ज़्यादा खुंखार हो गए है और इसलिए पुतिन ने प्राइवेट आर्मी वैगनर काधिरफ की चेचन सेना को बक्तमुत बुचा जैसे शहरों में उतार दिया है जहां रूसी सेना की साथ मिलकर इस वक्त भायंकर नरसंगार हो रहा है एक एक इमारत और बंकर को धमाकों से उड़ाया जा रहा है रूस ने योगरेन पर जबावी कार्रवाई किये रूस का दावा है कि योगरेन की फाज की दरब से सीज़ फायर के दोरान एक अत्तीस बार दो खाने से भायंकर हमले किये गये है जब योगरेन नैटो और अमेराई को धायर की फायर को धायर के दोरा जाए रूस पर भायानक हमले कर रहा है तो फिर रूस अब योगरेन में किस तरह से युद्ध कर रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट के मताबिक अब पुतिन ने रूसी तानाशार है स्टालिन की तरह योगरेन के शहरों और गाउं का सफाया शुरू कर दिया है पहला है योगरेन सैनिकों को देखते ही जान से मार दो दूसरा है जो योगरेनी सैनिक रूसी फोज के मकबिर लगे उने तुरंट गोला मार दो तीसरा है हर उस इमारत को पूरी तरह निस्तो नाबूद कर दो जिसका फायदा योगरेन की फोज उठा सकती है इसलिया पोटेन स्टालीन की तरा टार्गेट के लिंग योगरेन में शुरू करती है वेगनर ग्रोप के लड़ाके बड़े पैमाने पर नरसंहार कर रहे है एक अनुमान की मताबिक वेगनर ग्रोप के पचास हजार लड़ाके योगरेन के खिलाफ जंग कर रहे है ये संख्या अपने आप में बहुत बड़ी है अमेरिका की खुफिया रेपोर्ट में खुलासा हुआ पुतिन के स्टालिन मिशन को वेगनर ग्रुप अंजाम दे रहा है हिटलर को अपना हीरो मानने वाले वेगनर गुरुप को बेहद बेरहम हत्यारा माना जाता है जो पुतिन के इशारे पर इस सुवक्त योगरेन के आठ शहरों को कबरिस्तान बनाने में जोते हैं अमेरिका भी वेगनर ग्रुप को लेकर योक्रेन को अलर्ट कर चुका है अमेरिका ने साफ कहा है कि पुतिन ने अपने सैनिकों को रूस में मरने के लिए छोड़ दिया है वाइट हाउस के प्रवक्ता जॉन किर्बे के मताबिक इस वक्त योक्रेन में रूस की फाज मीट ग्राइंडर यानि मांस की चक्की में फस चुकी है जहां बेताहशा रूसी सैनिक मारे जा रहे हैं लेकिन सवाल उडता है कि फिर पोटेन अमेरिका योक्रेन और नैटो को काबू क्यों नहीं कर पा रहे हैं बाखमूत और बुचा में एक एक मोर्चे के लिए खूनी जंग चल रही है रूस आस्मान से मैसाईले बरसा रहा है रूसी तोब खाने और रॉकेट आर्मी योक्रेन पर यमराज बनकर तूट पड़ी है लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि योक्रेन प्रोपेगंड़ा कर रहा है कि रूस की फॉज मीट की चक्की में पैस रही है जबकि हकीकत में योक्रेन की फॉज बुरी तरह से मारी जा रही है आंकडों के मताबिक एक लाग से जादा योक्रेनी सैनिकों को रूसी फॉज में मार डाला है इस वक्त रूसी फॉज का पूरा फोकस कार क्यो और दक्चल केर सोन पर है जहाँ योक्रेन की भीशा हमलों की वज़ा से गूस की फॉज में अपनी रणनीती बदल दी है ये वही हिलागा है जहाँ योक्रेन की फॉज रूसी फॉज पर तावर तोड हमले कर रही है जहाँ पॉज एपनलीवान की बबाया है अमेरिकी हाइमर्स मल्टिबल लॉंच रॉकेट सिस्टम से भले ही योकरेन ने रूसी फौजियों को भारी संख्या में मार डाला हो लेकिन पुतिन ने अब फौज को साफ आदेश दे दिया है कि या तो मरो या फिर जीतो यही वजह है कि योकरेन के सशस्टर बलों के कमांडर जनरल वालेरी जालूजनी ने दावा किया है कि रूस के लिए मांस की चक्की बन चुका योकरेन का बक्मुत इस वक्त खून का मैदान बन चुका है जनरल वालेरी जालूजनी दावा कर रहे हैं कि रूसी फौज जंग करते करते इतनी क्रूर हो चुकी है कि अपने साथी सैनिकों की लाशों को रौनते हुए आगे बढ़ रही है भायानक खून खराबा देखकर जैलन्सकी को अब ये लगने लगा है कि अगर पुतिन की तीन लाख नई फौज पूरी तरह से जंग में उतर गई तो फिर बखमुद जैसा हाल पूरे योकरेन का हो जाएगा पुतिन अपने 10 जनरलों की मौत और 840 से ज़्यादा कैप्टन और सीनियर लेटिनेंट के मारे जाने से वौकला चुके है 16 रूसी अपसरों का जंग में मारा जाना पुतिन को साक्षात यमराज बना चुका है अब देखना होगा कि अखले 48 घंटे में पुतिन का उपरेशन जनरल योकरेन का क्या हाल करता है रूस योकरेन जंग को 11 महीने होने वाले हैं और अब पता चला है कि पुतिन योकरेन पर कबजा करने के लिए इतना भायानक खोन कराबा क्यों कर रहे है अब पता चला है कि पुतिन जंग के 315 दिन बाद क्यों पूरे योकरेन की फौज का सफाया करने पर उतारू है अब इस दावे के बारे में भी पता चल रहा है कि पुतिन कैसे अपने 10 जनरलों की मौत का बदला पूरे योकरेन से लेने जा रहे है दुनिया के कई एक्सपर्ट्स ये क्यूं दावा कर रहे है कि पुतिन रूसी तानाशा स्टालिन की तरह अब पूरे योकरेन में भायानक नरसंगहार करवा रहे है बक्तमुत और बुचा में इस वक्त ऐसा क्या हो रहा है जिसे देखकर जेलन्सकी को लग रहा है कि बहुत जल राजधानी कीव में भायानक खून खराबा होने वाला है क्या रूस जन्वरी से लेकर मार्श तक योकरेन की पंदरा शहरों पर पूरी तरह से कबजा खट लेगा क्या अमेरिका ब्रेटन और जर्मनी से मिले घातक हत्यारों का तोड रूस की फोज को योकरेन में ही मिल क्या है कई एक्सपर्ट्स ये दावाब क्यों करने लगे हैं कि पूतिन के खूनी इरादों को भापने में नैटो और अमेरिका से बहुत बड़ी गलती हो गई है जिसकी कीमत योकरेन की तबाही में देख रही है आखिर अगले 48 गंटे में पुतिन की फोज ऐसा क्या करने जा रही है जिसके बाद योकरेन में रूस को हराना मुश्किल नहीं नामुम्किन हो जाएगा लगता है 70 साल के रूसी राश्रबती पुतिन ने सोना छोड़ दिया है क्योंकि 48 गंटे से पुतिन लगातार अक्टिव है योकरेन पर होने वाला हर मिसाइल और रॉकेट हमले पर पुतिन की नजर बनी होई है इस वक्त योकरेन में जितने भी भायानक हमले हो रहे है उसकी डारेक्ट रिपोर्ट क्रेमलिन में पुतिन के दफ्तर तक पहुच रही है पुतिन क्रेमलिन से ही योकरेन पर कहां और कितने हमले होने है इसका सीधा ओर्डर दे रहे है जानकारों के मताबिक पुतिन ने अच्छी तरह से गुणा भाग कर लिया है कि अगर जन्वरी से लेकर मार्श तक उन्होंने योक्रेन को समलने का मौका नहीं दिया तो जैलन्सकी के योक्रेन को हर हाल में रूस के सामने घुटने टेकने होंगे इसलिए सीज़ फायर की बाद से रूस ने योक्रेन पर टैंक, तोग, रॉकेट आर्मी, अटैक ड्रोन और घातक मिसाइलों से ताबर तोड हमले शुरू कर दिये हैं योक्रेन के दोनेस्क प्रांट के गवर्नर पावलो किरिलैंको की मताबिक रूस की फाज ने इलाके में नौ से ज्यादा मिसाइल हमले किये हैं क्रमा टोरस्क, जैपरेजिया शहर में भायानक धमाकों की आवाजें सुनाई दी हैं हम आपको बता दें कि दोनेस्क प्रांट के मकीयुका में ही योक्रेन ने अमेरिका के हाइमस से शे रॉकेट दाग कर 89 रूसी सैनिक को कुमार डाला था हलाकि योक्रेन दाबा करता है कि इस खूनी हमले में 500 से जादा रूसी सैनिक मारे गए थे लेकिन इस समले में 72 घंटे के बाद जिस तरह से रूस ने योक्रेन में खून खराबा शुरू किया है उससे जैलन्सकी के होश उड़ गए हैं जैलन्सकी अब रूस पर आरोप लगा रहे हैं कि सीज़ फायर के दोरान भी रूस योक्रेन में नरसंगार कर रहा है खास तोर से योक्रेन के बख्मुत का हाल देखकर जैलन्सकी की रूह कांप रही है जैलन्सकी की रहा है जैलनी підсумок в роботі щодо багатьох громадян Росії та пов'язаних з нею осіб, які виправдовують війну, допомагають її вести, чи оспівують державу терорист. सьогодні ये पर्शी तकी संक्शीनी स्पिसक, बुदे नास्तूपनी रिशना पो संक्शिया प्रोटी तकी तकी ओसी उसी, ची जोल जुचित वुनी सुन, जूर का तम कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक रूस की तीन लाख फॉच अगले 48 घंटे में योक्रेन पर धावा बोलने जा रही है ये राजधानी कीव और दक्शनी योक्रेन के उन हिस्सों पर हमला करने जा रहे हैं जहां रूस के खिलाब सबसे जादा नैटो और पश्यमी देशों के हत्यार योक्रेन इस्तेमाल कर रहा है डिफेन्स एक्सपोर्ट्स के मताबिक योक्रेन ने रूस के सैनिकों को जिस बड़े पैमाने पर मारा है उससे पुतिन बुरी तरह से बौखला गए है ओपन सोर्स की रिपोर्ट के मताबिक 24 परवरी 2022 से जब से रूस और योक्रेन के बीच जंग शुरू होई है तब से योक्रेन ने रूस सेना के अधिकारियों की टार्गेट किलिंग की है योक्रेन की इस टार्गेट किलिंग के बाद से रूस को बहुत बड़ी संख्या में अपने अधिकारियों की जान से हाँ धोना पड़ा है योक्रेन के टॉप कमांडर्स की तरफ से यहां तक दावा किया जा रहा है कि योक्रेन पर हमला करने में शामिल रूसी सेना के आधे से जादा कमांडर योक्रेन में मारे जा जोके हैं हम आपको open source के एक आंकड़े को दिखाते हैं जो दावा करता है कि 10 महीने की जंग में रूस की फौज को भयानक टोकसान हुआ है 24 फरवरी 2022 से अब तक जंग में रूस के 10 जनरल मारे गए हैं जबकि युद्ध में अब तक रूस के 840 कैप्टन और सीनियर लेफटिनेंट मारे जा चुके हैं कुल मिलाकर 10 महीने से जादा की जंग में रूस के 1600 अबसरों को योकरिनी सेना ने मार गिराया है जबकि अगर रूस के कुल सैनिकों की मौत की बात करें तो यह आंकडा 110,000 को पार कर गया है इन आकड़ों को देखकर साफ हो जाता है कि लगबक 11 महीने की जंग में रूस को भारी नुकसान हुआ है हथियारों के साथ साथ लाखों की संख्या में मारे गए रूसियों की वज़ा से पुतिन बहुत ज़्यादा खुंखार हो गए है और इसलिए पुतिन ने प्राइवेट आर्मी वैगनर काधिरफ की चेचन सेना को बक्तमुत बुचा जैसे शहरों में उतार दिया है जहां रूसी सेना की साथ मिलकर इस वक्त भायंकर नरसंगार हो रहा है एक-एक इमारत और बंकर को धमाकों से उड़ाया जा रहा है दो दिन के सीजफायर को भी पुतिन ने अपनी जंगी चाल में बदल दिया है रूस योक्रेन पर आरोप लगा रहा है कि उसने सीजफायर के दौरान रूस पर हमला किया जिसकी वज़ा से रूस ने योक्रेन पर जवावी कार्रवाई किये रूस का दावा है कि योक्रेन की फौज की दरब से सीजफायर के दौरान एक-टीस बार दो फखाने से भायंकर हमले किये गये है जब योक्रेन नेटो और एमे drives बारोटा है कि जब योक्रेन नाटो और अंधा। प्रिका के हथियारों से रूस पर भयानक हमले कर रहा है तो फिर रूस अब योक्रेन में किस तरह से युद्ध कर रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट के मताबिक अब पुतिन ने रूसी तानाशार है स्टालिन की तरह योक्रेन के शहरों और गाउं का सफाया शुरू कर दिया है पहला है योक्रेन सेनिकों को देखते ही जान से मार दो दूसरा है जो योक्रेनी सेनिक रूसी फौज के मकबिर लगे उन्हें तुरंत गोला मार दो तीसरा है हर उस इमारत को पूरी तरह निस्तो नाबूद कर दो जिसका फायदा योक्रेन की फौज उठा सकती है इसलिए पोतिन ने स्टालिन की तरह टार्गेट के लेंग योक्रेन में शुरू कर दी है वैगनर ग्रुप के लड़ाके बड़े पैमाने पर नरसंखार कर रहे हैं